आज की इस क्लास में हम लोग भारत की सामान ग्यान से संबंदी थे कुछ आपके मात्पोंड कुश्चन्स देखूंगा और उनकी आंसर बिस्तार में जानेंगे और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के कुश्चन्स आपके सिविल सर्विस हो फिर चाहे स्टेट PCS हो, स्टेट PCS में आप देखें सभी राज जो अपने आप देखते हैं कि स्टेट एक्जाम करवाते हैं ना PCS का उसमें चाहें आपका MPPSC हो, बिहार PCS हो, चत्तीजगर, राजिस्थान, उस्तर पिदेश PCS हो इस तरह कि सभी राज आप ने आप इस्टेट PCS का एक्जाम करवाते हैं और भी राज जो में आप देखते हैं, गवर्मेंट एक्जाम होते रहते हैं जैसे सिक्षा घष्टी होती रहती हैं आप देखते होंगे कि पुलिस, दरोगा, और आप देखते होंगे कि आपके पटवारी, जेल पहरी, इस तरह की तमाम एक्जाम होते हैं और कैंद इस तर पर यानि की सेंटर लेवल पर भी होते रहते हैं, ऐसे सी, बैंक, रेलबे तो इन सभी परिक्षाओं के लिए बहुत ही महत्पूर रहने वाली है किलास और आप लोग देखिएगा, आप लोग जिस भी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम 5-6 साल पुरानी कुश्चन्स पेपर उठा के देखिएगा तो कम से कम आपकी इस किलास से 5-6 कुश्चन्स कम से कम बता रहा हूँ आपको जरूर देखने को मिलेंगे और आप देखिए कि इसमें हम लोग इतने बिस्तार से इनके आंसर देखेंगे कि आप अगर 100 कुश्चन्स देख लीते हैं, उनके आंसर देख लीते हैं तो आप सोचें कि आप लोग 500 के कुश्चन्स के आंसर देने किसी दिन में पहुंच जाएंगे और किलास बड़ी रहेगी, इसमें कोई दोरा नहीं होनी चाहिए क्योंकि आपके आप देखिए कि मुझे लगता है कि 1000 कुश्चन्स के लगबग इस किलास में सामिल किये गए हैं कितने 1000 तो चलिए हम लोग पहला कुश्चन्स देखते हैं और कुछ आपके सवाल हो, और सोजाओ हों तो आप लोग बताते रहिएगा उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे देश में पहली बार राष्टवती सासन किस राज़ में लगा गया था? अब आप देखिए कि कुश्चन्स कई प्रेक्षाओं में पूछा जा चुका है और इसलिए कह रहा हूँ कि ये महत्पोन भी हो जाता है पंजाब, जम्मू कस्मीर, उत्तरपेदेश, बिहार देश में पहली बार राष्टवती सासन किस राज़ में लगा था? तो आप सभी जानते हैं कि ए ओप्सन बिल्कुल सही होगा, पंजाब होगा क्या होगा? इसमें आप लोग पंजाब लगाएंगे पंजाब में लगाए गया था आप पंजाब के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि चंडीगर इसकी राध्धानी है क्या है? चंडीगर इसकी राध्धानी है और 1 नमबर 1966 में से राज बनाय गया था और आप देखेंगे कि आपका यहां 117 सीटे हैं बिधान सभा में राज सभा में 7 सीटे हैं लोग सभा में आपकी लोग सभा में 13 सीटे हैं और आप देखें पाकिस्तान से लगा हुआ राज है किसे? पाकिस्तान से अगर इसकी सीमा आप लोग देखें तो पाकिस्तान से लगती है और राज्यों में देखे तो राजिस्थान, हर्याना, हिमाचल पिदेश और जम्मू कस्मीर चार राज्यों से लगती है वहीं जम्मू कस्मीर की बात करने तो आप सभी जानते हैं कि इसकी सीमा पाकिस्तान से लगती है, स्रीनगर और जम्मू इसकी राजधानी है और ये भी केंदसासित पिदेश है आपने देखा होगा यहां 375 से हटने के वाद जम्मू कस्मीर को दो भागों माट दिया गया एक आपका लद्दाग वो भी आपका केंदसासित पिदेश है जम्मू कस्मीर भी आपका केंदसासित पिदेश है लेकिन जम्मू कस्मीर में दिल्ली की तरह आपकी विधान सभा होगी और आप देखिए अभी तक चुनाव नहीं हुए हैं तो यहां कितनी विधान सभा सीट हैं होगी यह जब यहां चुनाव हो जाएगा उसके बाद भी किलियर हम लोग कहे पाएंगे जो भी आखड़ी आएंगे ठीक है और वहीं उत्तर प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो उत्तर प्रदेश तो आप सभी जानते हैं कि राजनिती की दरिष्टी से काफी मात्पोण है क्योंकि यहां आप देखें कि विधान सभा में 403 सीट हैं लेकने को मिलेगी विधान परिष्ट में 100 सीट हैं राज सभा में 31 सीट हैं लोग सभा में आपकी 80 सीट हैं और विहार की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि विहार की राजधानी क्या है विहार की राजधानी पटना है क्या है? पटना है और यहाँ अगर आप लोग देखें कि इसकी सीमा की बात करें हम लोग तो आपको मालू होना चाहिए कि विहार की सीमा कितने राज्यों से लगती है? और वहीं इसकी अंतरश्टी सीमा की हम लोग बात करें तो नैपाल से लगती है नैपाल देख से इसकी सीमा लगती है तो यह भी याद रहोना चाहिए बिधान सभा में 243 सीटे है बिधान पईशद भी है जिसमें 75 सीटे है राज्य सभा में 16 सीटे है लोग सभा में आपकी 40 सीटे है कितनी 40 सीटे है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा और जब भी किसी राज्य के बारे में आप लोग पढ़ते हैं तो उसके बारे में याद रखिए उसकी सीमा हैं कितने देशों से लगती है वहाँ बिदान सबा सीटें कितनी है, लोग सबा सीटें कितनी है, राज सबा सीटें कितनी है, यह सब भी जान लिया करेगा आजकल आप देख रहे हैं कि इस तरह की वी कुश्चन्स आपकी परिच्छाओं में पूँच लेता है या कर लेता है? कई बार पूँच लेता है तो देश में पहली बार राश्टपती सासन कहा लगा था? पंजाब में लगा था कहा? पंजाब में लगा था यह आप लोग जरूर याद रखेगा इनसे कुश्चन्स पूँचा जा सकता है देखिए जब सासन विवस्था एक तरह से आपने देखा होगा बदहाली की दोर में होती है तो वहाँ लगा दिया जाता है कहां लिए लगा दिया जाता है? और सबसे जानद आप देखें तो उत्तरविदेस में दसवार राश्टपती सासन लग चुगा है पता है आपको और आपने देखा होगा 356 आप लोग ने पढ़ा होगा समीधान का अनुछेद 356 इसमें राश्टपती सासन की बात की गई थी तो यह भी आप लोग याद रखेगा कि याद रखेगा? यह भी आप लोगों को मालू होना चाहिए ठीक है? पंजाब में आप देखेंगे कि 1959 से 1952 की बीच पंजाब में राश्टपती सासन लगा था तो यह भी आप लोग याद रखेगा अंगला कुश्चन हमारे समने दूसरा भारत आने बाला पहला अंग्रेज कौन था? और आप सभी जानते हैं कि अंग्रेजों नहीं हमारे उफ़र एक लंबे समय तक क्या किया है? सासन किया है क्या किया है? सासन किया है तो इसमें आप देखें कि Captain Hawkins, John Bill John Billanton, Rafale, Fish या Mildan Hall कौन था इसमें? बचाई चार ओप्सन आपके समने दिये गए तो इसमें आप देखेंगे कि आपका D ओप्सन होगा Mildan Hall क्या होगा? D ओप्सन भारत पहिचने बाला पहला वेटेस्ट वेक्ती आप देखें आपका Mildan Hall था यह यह भी आप लोग याद रखेगा और वैसे आप लोग अगर देखें तो कई बार आपका Thomas Stevens नाम का एक अंग्रेजी जो सुईट पुर्जारी और मेसेनरी था जो अक्टूबर 1589 में पहुँचा था भारत तो इसके बारे में भी याद रखेगा अप लोग ठीक है तो इसमें आपका D option होगा क्या होगा D option 1589 में में भारत आया था ठीक है इसके बारे में भी याद रखेगा अप लोग भारत में ICC ICC ICI Ibank की स्थापना को हुई थी भारत में जो आप बैंक देखते रहेते हैं अबित्ति एसे वाएं उपलब्द करवाती हैं बैंक के हमें तो इसके स्थापना की बात हो रही है 1921 1594 1913 तो आप सभी जानते होंगे कि कब हुई थी इसके स्थापना हुई थी 1994 में कब 1994 में C option आपका बिल्कु सरी रहेगा इसमें और आपको बता दूँ कि जो I, C, I, C, I bank है इसका अगर headquarter आप से पूँचे इसका बढ़ोधरा में है इसका headquarter क्या है? बढ़ोधरा में है तो यह भी आप लोग याद रखेगा क्या रखेगा? इसके अगर full form भी कई बार bank या exam अगर आप लोग पढ़ रहे होंगे कर रहे होंगे तैयारी तो इसके बारे में भी पूँच लेता है तो इसे हिंदी में आप लोग भारती उद्दोगी एक red और निवेस निगम कहते हैं Industrial Credit and Investment Corporation of India के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं तो इनके बारे में चोटी चोटी जानकारी है मगर याद रखा करिएगा अगला quan question है भारत का पितम राष्डी उद्दियान कौन सा है भारत का पितम राष्डी उद्दियान आपसे पूँच रहे है कौन सा है तो ये आप देखेंगे कि पहला option ये क्या कर रहे ये कर रहा है कि जिम कारवेट राष्टी उद्यान, नंदादेवी राष्टी उद्यान, राजाजी राष्टी उद्यान, पैंच राष्टी उद्यान तो आप सभी जानते हैं कि जो पेंच राश जिम का आर्वेट ये राश्टी उद्यान है ये कहां आपको देखने को मिलेगा उत्तराखंड के नैनी ताल जिले में देखने को मिलेगा आपको उत्तराखंड के बारे में बाता देता हूँ आपको तो इसके बारे में भी कुश्चन्स पूँच लेता है कई बार क्या कहता है कई बार पूँच लेता है आपसे कुश्चन्स तो देहराद उने इसकी रादधानी उत्तराखंड की आप सभी को मालू भी होना चाहिए 9 नवंबर सन 2000 में उत्तरफदेश से अलग करके बनाये गया था और आप देखें कि बिधान सभा में 70 सीटे हैं राज सभा में 3 सीटे हैं लोक सभा में आपकी 5 सीटे हैं और इसके सीमा की बात करें तो इसकी उत्तराखंड की सीमा आप देखें आपकी चीन से चाइना से भी लगती है और नेपाल से भी लगती है तो इसके बारे में भी याद रखेगा आप लोग या करना है याद रखना है आप लोगों को जरोरी क्योंकि questions पूंचा जाता है तो 1936 में आप देखेंगे इस case था आपना हुई थी ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखेगा इनसे questions पूंच लेता है छोटे-छोटे questions आ जाते हैं और नंदा देवी राष्टी उद्यान ये भी आप देखेंगे कहां आपको देखने को मिलेगा उत्राकंड में ही देखने को मिलेगा राजाजी राष्टी उद्यान कहां देखने को मिलेगा राजाजी राष्टी उत्राकंड में ही देखने को मिलेगा ये भी इस सभी आपके वहीं के हैं ठीक है और पैंच राश्टी उद्यान ये आपको कहां देखने को मिलेगा ये मद्ध पिदेश में देखने को मिलेगा नेजनल पार्क है आप सभी जानते होंगे इसे मदविदेश की राजधानी भोपाल है आप सभी जानते हैं कि 5 राज़ों से इसकी सीमा लगती है इसे हिदय पिदेश, सुवया पिदेश, नदियों का मायका, टाइगर पिदेश कहते है भोपाल इसकी राजधानी महराष्ट हो, 36 गड़ हो, उत्तरपिदेश हो, राज़स्थान हो, गुजरात हो, इन सभी से इसकी सीमा लगती है बिदेश सभा में 230 सीट हैं, राज़सभा में 11 सीट हैं, लोगसभा में आपकी 19 सीट हैं, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा भारत में सरुक पिथम, सांकेतिक मुद्रा का पिचलन किसने किया था? बहलो लोदी अलाउद्दीन के लिए जहागीर या मुहमद बिन तोगलग तो इसमें आप लोगों बताईना है, तो मुहमद बिन तोगलग ने किया था किसने किया था? मुहमद बिन तोगलग ने और आप सभी जानते हैं कि दिल्ली सल्तनम में तोगलग बंस का सासक था है और आप देखेंगे 1290 में इसका जनम हुआ था और 20 मार्च और 1300 इंक्याबन में इसकी डेथ हो गई थी क्या हो गई थी? डेथ हो गई थी तो एक लंबे समय तक ये भी सासक रहा ठीक है? तो इसके बारे में भी याद रखेगा अंगला कुश्या ने भारत की पिता मुसलिम राष्टपती कौन थे? एपी जी अब्दुलकलाम, मुहमद, हिदायत उल्ला, फकरुद्दीन, अली अहमद, जाकिर हुसेन मुसलिम किस की बात हो रही है? राष्टपती की बात हो रही है तो आप सभी जानती है कि जाकिर हुसेन थे काउन थे? जाकिर हुसेन थे तो इनके बारे में आप लोग याद रखेगा तीसरे राष्टपती थे सुतंद भारत के इनका अगर हम लोग जानम की बात करें तो आपको माल होना चाहिए 8 फर्परी 1897 में इनका जनम हुआ था समझ रहे हैं आप लोग तो ये भी इनके बारे में याद रखेगा आप लोग क्या रखेगा? याद रखेगा चली आगे चलते हैं हम लोग अंगला कुश्ण है भारत में चालू की गई पहली ट्रेन का नाम क्या था? थेरी क्वीन, डेक्कन क्वीन, सतापदी एक्सपरेश बेवेक एक्सपरेश क्या? बेवेक एक्सपरेश तो इसमें आप लोग सभी को मल Alles होगा कि भारत में थेरी क्वीन थिये, क्या थी, Fairy Queen एह option बिलकुल सही है आपका, क्या है एह option बिलकुल सही है यह आप देखेंगे जिसे East Indian Railway NRI के नाम से भी जाना जाता है Fairy Queen को तो इसके बारे में भी याद रखेगा ट्रिक है इसे questions क्या रेता है क्मुछ लेता है, कई बार चली अंगले question की तरफ चलते हैं केंद्रिये गन्ना अनुसंधान संस्थान कहां इस्ते थे केंद्रिये गन्ना अनुसंधान संस्थान कहां इस्ते थे कटक में, असम में, कुएंबटूर में, लखनौ में तो यह आपको मालू होना चाहिए कि कब इस करिस्था आपना हुई थी 1952 में और आपको देखने को मिलेगा कहा है कहा है गन्ना लखनव में सित्थे भारती गन्ना अनुसंधान लखनव में सित्थ उच्छे सिछा का एक स्वायत सासी संस्था है गन्ना के विस्थे में उन्नत अनुसंधान करने के लिभारती किसी अनुसंधान पुष्छत के तत्वाधान में किसी मंत्यालाय द्वार की गीती इसका इस्तापना उन्डी सब बावन में तो यह भी आप तो याद रखिएगा अंगला कुश्चिन है मारे सामने भारत में पहला पार्थियन सासक कौन था माउस फिर आप देखेंगे सैलुकस, सुरेन, सिकंदर तो यह आप देखेंगे कौन था माउस यह वो माउस नहीं है याद रखिएगा फिर आप सोचें कि कम्प्यूटर बाला माउस है चल यह अंगला कुक्षिन है हमारे समने पिलाजमा, सोथ, अनुसंधान, संस्थान कहा है पिलाजमा विलेड को आप लोग पढ़ते हैं न होगे न तो उसमें आप लोग पिलाजमा के बारे में भी जानते हैं नई दिल्ली, गांदी नगर, देरादून और यह है कि आपका राची पिलाजमा, अनुसंधान, सोथ, संस्थान की बात हो रही है तो यह आप देखें कि कहा है गुजरात में कहां गुजरात में गांदी नगर में बी ओप्सन आपका बिल्कुल सही है 1986 में इसकी इसापना हुई थी कब? 1986 में गुजरात की बात हुई तो गुजरात के बारे में बता देता हूँ क्योंकि आप सभी जानते हैं कि गुजरात भी काफी एक अच्छा राज्य है और पाकिस्तान से इसकी सिमा लगती है गांदी नगर इसकी राजधानी है और बेधान सभा में है आप देखेंगे कितनी सीटे हैं आपको देखने कुम लेगी 180 सीटे हैं राजसभा में 11 सीटे हैं आपकी लोगसभा में आपकी 26 सीटे है ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा अंगला गूशे हैं हमारे सामने भारत की पहले उप्पधार मंत्री कौन थे मातमा गांदी, डॉक्टर राजन पिसाद, डॉक्टर भीम राम विटकर सरदार बल्लब भाई पटेल तो आप सभी जानते हैं कि हमारे सरदार बल्लब भाई पटेल थे और भारत की एकता को जो आप देख रहे हैं ना इस अंदर था इसमें सबसे बड़ा युगदान किसका रहा है? सरदार बल्लब भाई पटेल का इनका जनम आप देखते हैं कि 31 सक्टूबर 1875 में हुआ था इनकी डेथ 15 दिसंबर 1950 में हुई थी और आप सभी को मालू है कि भारत रतन भी इन्हें दिया गया था और इन्हें Iron Man of India, Bismark of India, सरदाल, Strong Man के नाम से आप लोग जानते हैं और देश के पहले ग्रह मंत्री भी थे क्या थे? ग्रह मंत्री थे कौन सा भारतिय रज एसिया की अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है? जम्मू कस्मीर आंद्पिदेश पच्चे मंगाल इनमें से कोई नहीं तो आप सभी जानते होंगे कि इस में से कौन जाना जाता है? अंडे की टोकरी के नाम से तो आंद पिदेश है क्या है? आंद पिदेश है आंद पिदेश की अगर राजधानी की बात करें तो अमरावतीस की राजधानी है क्या है? अमरावतीस की राजधानी है तो यह भी याद रखेगा यहां बिधान सबा में आप देखेंगे आपकी 175 सीटे हैं, बिधान परिशत में 58 सीटे हैं, राखसवा में 11 सीटे हैं, लोखसवा में 25 सीटे हैं और आपको एक और माल होगा, भासाई या अधर पर गटित होने वाला पहला राज यह था आपका अंध्पदेश तो इसमें आप लोग आंध्पदेश लगाएंगे, ठीक है? अंगला कुश्य ने भारत का सबसे बड़ा मत्स उत्पादक राज कौन है? गुजराद, मत्स उत्पादक राज, मिलाडू या आंध्पदेश या पश्चे मंगाल तो आपको बता दूँ कि यह पश्चे मंगाल है, क्या है? पश्चे मंगाल, वेश्ट वंगाल की बात हो रही है किसकी बात हो रही है? पश्चे मंगाल, वेश्ट वंगाल की बात हो रही है और यह आप देखें कि इसकी अगर सीमा भी आप देखेंगे तो इसकी राजधानी कोलकाता है और आप लोग अगर देखें वेश्ट बंगाल को तो इसकी सीमा पाँच राजजों से लगती है इसमें आपका उडिशा सामिल है, जहरकंट सामिल है, विहार, सिक्किम, असम सामिल है इसकी सीमा तीन देखों से लगती है नैपाल, भूटान और बंगलादेश तो यह भी याद रखेएगा इसके बारे में यह भी याद रखना होगा आपको बिधान सबा सीटों की बात करें तो 294 हैं, लोक सबा में 40 सीटे हैं, राज सबा में 16 सीटे हैं हाँ तो यह चोटी-चोटी बाते हैं यह भी याद रखिएगा भारत में सबसे प्राचीन परवसिंखला कौन सी है, बिंद, अरावली, हिमाले, सत्थोडा तो यह तो आपको मल होगे, कि अरावली है, हिमाले नया है अभी, भी ओप्सन सही होगा भारत में सबसे जान्दा दूद किस राज्य में उत्पादित होता है, पंजाब, हरियाना, गुजराथ, उत्तरपदेश तो सबसे जान्दा पसुँआ आपको उत्तरपदेश में ही देखने को मलेगे, तो इसमें D होगा उत्तरपदेश भारत में सहित के उलिये सामन तक किस मधुमक्खी को पाला जाता है, मुंगा, छोटी, बुनगा, मेली, पोना, खेरा तो इसमें खेरा को पाला जाता है, किसे? खेरा को, D option बिलकुल सही है, नावाड किस था आपना कब हुई? नावाड इससे questions जरू पूँचा जाता है, कई बार पूँच लिया है तो आपके सामने डेट दही गई, क्या, साथ जून 1991, 12 जुलाई 1982, 12 एगस्त 1984, 24 जनवरी 1999, तो आप सभी को मालो होगा कि 12 जुलाई 1982 को, भी option बिलकुल सही होगा National Bank for Agriculture and Rural, Rural Development इसका पूरा नाम है, तीक है, राष्टी किर्सी और ग्रामीट विकास बैंक, इसका हेड़कौर्टर आपको मुंबई में देखने को मुलेगा, तो इसमें आपका B option ISI प्रमाणन किस बार से जारी किये गई थी, 7 अपरेल 2003, 8 अपरेल 2003, 9 अपरेल 2003 और यहाँ आपका 10 अपरेल 2003 ISI प्रमाणन, तो यह आप देखेंगे एक भारती प्रमाणी कंचिन है, तो इसमें आप देखेंगे कि यह आपका 7 अपरेल 2003 होगा, क्या होगा, 7 अपरेल 2003, तो इसके बारे में भी याद रखेगा आप लो अंगले कुश्यन की तरफ पढ़ते हैं हम दो भारत की सबसे बड़ी किंतिम जील कौन सी है, सांबर, भूलर, गोबिन सागर, चिलका, तो यह गोबिन सागर है C option आपका विल्गु सही है, किंतिम जील यानि की बनाई हुई जील, ठीक है, अपने आप नहीं बनी, C option होगा निम्ड में से पूर्व का स्कॉर्ट लेंड किसी कहा जाता है, सिक्किम, एमाचल फिरेश, मेगा लाय उत्रा करने तो आप सभी जानते हैं कि मेगा लाय को कहा जाता है, किसी कहा जाता है, मेगा लाय को कहा जाता है मेगा लाय की राजधानी सिलोंग है, इसकी सीमा आप देखेंगा समसे लगती है केबल इसकी अंतराश्नी सीमा किस से लगती है, बंगलादेश से और बंगलादेश आप सभी जानते ही कि 1971 तक किसका हिस्सा था आपका पाकिस्तान का हिस्दा था 1971 में भारत पाकिस्तान के वीचे उद्ध हुआ था और आपने देखा होगा और एक तरह से भारत आप बंगलादेश आजाद हुआ था और यहां कि अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि यहां बिधान सावा में 60 सीटे हैं, राज सावा में 1 सीट है, लोग सावा में 2 सीट है, मेगाले में, ठीक है, C option ठीक रहेगा इनवे से कौन भारत की सबसे प्राचीन फोटवाल पितियोगता है, भारत की सबसे प्राचीन फोटवाल पितियोगता, डूरंड कप या DCM Toffee, IEF, A.C.L. Roberts कप, तो आप सभी जानते हैं कि डूरंड कप है, क्या है, डूरंड कप है तो इसके बारे में याद रखेगा, फोटवाल पितियोगता है, डूरंड कप चली, आगे चलते हैं हम लोग आप लोग जो संसत भवन देखते हैं, इसका उदगाटन किस ने किया था? लौड विलियम बेंटिक, लौड लिन लेथगो, लौड मेकाली, लौड इर्विन, तो लौड इर्विन है, संसत भवन, अब तो आप देख रहे हैं कि नया भी बन रहा है, उसमें सिप्ट हो जाएगा अंगला कुश्यन है, मुईनूल, हक इस्टेडियम कहा है, पटना, दिली, अहगरा, या फिर आप देखें कि आपका चेंड़ी, तो यह आप सभी जानते हैं कि पटना में है, बिहार के पटना में है, ठीक है? तो इसमें आपका ए उप्शन, कुश्यन है, अब आपके सामने अंगला, लश्रीब समू का सबसे चोटा दूइब कौन सा है, बीटा, मिनिकवाय, राती, अन, ड्रॉट, तो यह आप देखें, बीटरा है, ठीक है, ए उप्शन विलकुट ठीक है, इसमें, अंगला कुश्यन है, हमारे समने, निमलिकित में सी भारती समिधान के किस किया गया है अभी तक, राष्टी है, जो बित्ती है, अपालतकाल होता है, वो अभी तक हमारे देश में नहीं लगा है, और ना ही कभी लगे तो अच्छी बात है, और राष्टी अपालतकाल 352, और आप देखते हैं कि राष्टपती सासन 356, ठीक है, तो यह भी आप लोग हैं कि राष्टपती से, तो यह बेटेन की सम्मराट से, और आपको बता दो थे खिए, नाममात की सक्ती होती है हमारे यहां राष्टपती के पास, और वास्तविक सक्तिया आप देखते हैं, पिधान मंतरी साहब के पास होती है, भाछती समिधान के अंसार देश का पिथम राष्ट पती saab कौन होता है?, मंत्री बसर लोकसवाध्यक्त, बिधान मंत्री या राष्टपती कि तो यह आप देखें कि राष्टपती साहथ होते हैं कौन होते है? राष्टपती साहथ D, Option बिल्गुस सः neighborhoods हैrich क्या option ठीक रहेगा D, Option राष्टपती राश्टपती साव होते हैं, लेकिन होते हैं लेकिन आप सभी जानते हैं कि सक्तियान के पास कम ही रहती हैं, क्या रहती हैं, कम ही रहती हैं राश्टपती के पास, तो यह भी याद रखिएगा आप लो, पहले राश्टपती हमारे डॉक्टर राजन पर साथ थे, पहली महला अराश्ट्वती कौन थी? आप लोग बताईए, आँगे हम लोग उसके बारे में बात करेंगे कौन थी? अंगला भारत की संसदिय विवस्था किस देश की विवस्था से अधिक समानता रखती है? आइलेंड, अमेरिका, ओस्टिलिया, कनाडा तो कनाडा से रखती है किसी? भारत की संगिय विवस्ता, कनाडा देश की संगिय विवस्ता से अधिक समनता रखती है किस देश में सबसे अधिक पसुओं की आबादी पाई जाती है? USA, भारत, चीन, डैनवार तो भारत में ही पाई जाती है आप जानते हैं अंगला कुशन है भारत में सरवादिक पसूधन किस राज्ज में है एतना common sense कुछ लगाली किया करिएगा बिहार, उत्तर पदेश, मद्देश, राजिस्तान तो उत्तर पदेश में है तो ये भी याद रखिएगा किस देश में बकिरियों की संक्या सबसे जादी है पाकिस्तान, भारत, कांगो, इजराइल तो उत्तर पदेश में ही किस देश में पूँच रहा है माप करिए, किस देश में बकिरियों की संक्या सबसे जाना है भारत में ही देखने को मलेगा मास के हम लोग बड़े नरयातक है मतलब वेचते हैं दूसरे देंसों को वेचते हैं भारत में सबसे जानदा भारत में सबसे जानदा बकिरियां किस राज़ में होती हैं पाई जाती हैं बिहार, राजिस्तान, गुजरात, उत्तरप देश में D option होगा इसमें भारत में पिथम खुला विस्ता विद्याले कब प्यारम हुआ भारत में पिथम खुला विस्ता विद्याले 1980, 1982, 1984, 85 तो 82 में हुआ था तो यह आप लो याद रखेगा भीम राओ मेटकर ओपन यूनिवसिटी हैदराबाद थी है तो यह भी आपनों याद रखेगा 1985 में आप देखें भारत की संसर द्वारा राष्टी इस्तर पर इंद्रा गांधी नेटनल ओपन यूनिवसिटी के स्ताफना हुई थी भारत में परमाडू उर्जा की विकास में सबसे युगदान किया था जगदिश चंद बसू हौमी भाबा ने सीवी रमन ने मेगनार साह ने बताईए इन में कौन होगा तो आप देखें हौमी भाबा ने किसने हौमी भाबा ने हौमी भाबा की बात करें तो हौमी जहांगीर भाबा की नाम सी बही आप लोग जानते थे इनका जनम 30 अक्टूबर 1909 में हुगा था इनकी डेथ 24 जनबरी 1966 में हुई थी तो ये भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कुश्यन है भारत का पिथम परमाडू विली घर निमलेक से कौन सा है राणा प्रिताप सागर तारापूर नरोहा नरोरा और कलपक्कम तो ये आप सभी जानते हैं कि तारापूर बी आपसन आपका बिल्कुल सही है क्या है बी आपसन बिल्कुल सही है भारत में समधाएक विकास कारिकरम प्यारम किया गया या 1958 में, 1952 में, 1962 में तो 1952 में प्यारम किया गया था सी आपसन बिल्कुल सही होगा इसमें भारत में किरसी अनुसंधान संस्थान पूसा बिहार में किस बर से स्थापित हुआ था 1905 में 1948 में 1965 में या 1980 में बताएए कब हुगा था ये 1905 में हुगा था ये आप लोग जरूर याद रखेगा ये option आपका बिलकुल सही है ये questions भी कई बार मुच लेता है आपका ठीक है और अंगला question हमारे सामने भार्ती खाद निगम का इसकी स्थापना कब हुई थी? 1960, 1965, 1970, 1960 बताएए तो निव दिल्ली में इसका headquarter आपको देखने को मिलेगा और इसकी स्थापना कब हुई थी? 14 जन्वरी 1965 में तो 1965 होगा इसमें वी option आपका बिलकुल सही है भार्ती राष्टी फिल्म पुरुसकार से समदित कौन सा फूल है? कमल, सूर मुखी, गुलाब या भार्ती राष्टी फिल्म पुरुसकार से समदित कौन सा फूल है? एक कमल, सूर मुखी, गुलाब, गैंदा तो आप सभी जानते हैं कि कमल है? क्या है? कमल है एक राजनितिक पार्टी का चुनाल चिन्न है किसका है आप लोग बताईएगा उस राजनितिक पार्टी की स्थाफना कभ भी थी अंगला कुशन है भारत में सबसे जान्द कौन से मिट्टी पाई जाती है लाल मिट्टी या फ्रकाली मिट्टी लैटिडाइड मिट्टी ल एल वी बियल मिट्टी तो आपको बता दूँ कि ल यू बियल मिट्टी पाई जाती है भारत में सबसे जान्द आप ठीक है भारत में बिसालतम लेगून निम्ने मैं से कौन सा है कोलेरू या चिलका या बमनाथ लेगून पॉलीकट तो आपको बता दूँ कोलेरू लेगून ये आंधपिदेश के किष्णा जिले में आपको देखने को मिलेगी मीठे पानी की जील है तो ए ओप्सन आपका बिलकुट ठीक रहेगा भारत में खाने पानी की सबसे बड़ी तटीय जील कौन सी है सबसे बड़ी तटीय जील भारत में खाने पानी की सबसे बड़ी तटीय जील इसमें ए ओप्सन कहा रहा है सांबर जील बी कह रहा है कोडाईक नाल जील, थोल जील, चिलका जील तो इस चिलका जील होगी, D option होगा और यह सभी आप जानते हैं कि कुडिशा राज में देखने को मिलेगी इसे आप चिलका जील भी कहते हैं, ठीक है चिलका अंगला क्वेशन है हमारे सामने बूलर जील भारत के किस राज में है हेमाचल पिदेश, जम्मू कस्मीर, आंध्र पिदेश, उत्राकड कौन सी? बूलर जील तो यह आप सभी जानते हैं कि जम्मू कस्मीर में है कहा है? जम्मू कस्मीर में भी ओप्सन सही है अंगला कुश्यन है भारती समिधान में कौन सा अनुचेत भारत की विदेशनीती से संबंदित है अनुचेत 381, 59, 60 और आप देखेंगे 312 तो भारती समिधान का अनुचेत जो 59 है ये आपका विदेशनीती से संबंदित है किसी विदेश नीती से तो ये भी याद रखेगा अंगला कुषिन है हमारे सामने भारत में उर्जा उत्पादर में सबसे अधिक हिस्सा किस पिकार की उर्जा का है पनविजली, नाफिये, ताफिये और सौर तो याद रखे ताफिये है क्या है, साफिये, सी ओप्सन विल्कुँ सही रहेगा क्या है, सी ओप्सन निमलिकित में से कौन सा राज को भारत का बाग राजी के नाम से जानते है हिमाचल पिदेश, गुजराद, मद्विदेश और चोत्राय असम तो आप सभी जानते हैं किसे कहते हैं मद्विदेश को कहते हैं मद्विदेश को आप लो टाइगर पिदेश के नाम से जानते हैं बाग राजी से, सबसे जबने आपको बागी हैं देखने को लेगा, तीक है निमलिकित में से किसे भारत का मांचेस्टर कहा जाता है यह आप देखेंगे किसे कहा जाता है, एहमदाबाद, एहमदाबाद, कानपुर, मुंबई, भारत का मैंचेस्टर, मांचेस्टर, एहमदाबाद को कहा जाता है, किसे, एहमदाबाद को कहा जाता है, ठीक है, गुजराद राजी की एहमदाबाद, सहर को भारत का मैंचेस्टर कहा जाता है, क्योंक नेंढ लगकित में से कौन सा अइस्थान भारत में सरबादिक बुर्षा के लिए फिसिद है विकाने है नियुकुल मॉसिन доб dimension राम आपका टrift पटन भारत के किस राज्य में इस्तित है एलाईची की परवस सिंखला भारत के किस राज्य में इस्तित है धोर दच्छेण धोर पश्चिम धोर उत्तर धोर फूरो तो ये धोर दच्छेण में है ए ओप्सन बिल्कुल सही है ए ओप्सन बिल्कुल सही है भारत में हीरे की खाने इस् हुगा अंगला कुश्ण है हमारे समने भारत में अटौनी जणररल की नियुक्ती करता है सर भारत का परदाटर मंत्री और भारत का राष्टपती संगलोग सिवायूग का संगलोग सिवायूग तो इसमें आप लोग लगाएंगे अटॉनी जनरल की नियुक्ति कौन करता है भारत के राष्टपती साहब करते हैं कौन करते हैं भारत की राष्टपती साहब करते हैं तो इनके बारे में भी याद रखा करिएग भारत की राष्टपती साहब के बारे में, क्योंकि इनसे भी कुश्चन साचकल पूछ लेता है और अटॉनी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? भारत की राष्टपती साहब यह आप लोग जरूर यह याद रखिएगा भारत का नियावादी भी इसे आप लोग कहते हैं अटॉनी जनरल या नियावादी एजी भी कहते हैं आप लोग इने समिधान के निचे 76 को आप लोग पढ़ेंगे ना तो भारत के माहा नियावादी के बत का प्रावधान किया गया है तो आप लोग याद रक्सिएगा भारती समिधान की पिस्तावना किनुसाद सासन की सर्वोच सत्ता किसमे नहित होती मद्दाता जनता राष्टपती या फिर आप देखें कि संसद किसमे नहित होती है तो आप सभी जानते हैं कि किसमे दीए गई होगी इते कॉमन सेंस है जनता में ही जनता ही भागवान होती है लेकिन बोट देने के पहले तक भारती समिधान द्वारा कितनी भासाओं को मानता पिदान की गई है आपने आठवी अनसूची पड़ी है समिधान की उसमें 22 भासाओं को मानता दी गई है 15, 22, 13, 25 तो 22 को दी गई है इसमें अगर आप लोगों से कहें हम बाताएं तो आपकी कितनी 20 भासाओं है इसमें आपकी कस्मीरी सामिल है और सिंधी भासा सामिल है आपकी क्या है? सिंधी भासा सामिल है और पंजाबी, हिंदी, बंगाली, अहसमिया, ओडिया, और गुजराती, मराथी, कन्नर, तेलगू, तमिल, मले आलम, उर्दो, संस्कित, नेपाली, मनीपुरी, कॉंकडी, संताली, बोडो, डौंग्री, मैतली यह सभी दी गई है तो याद रखें, यह कुश्चन से जरूर पूचता है, सिंधी भासा को आप देखेंगे 21-वे समिधान संसोधन द्वारा जोड़ा गया था, 1967 में कॉंकडी भासा, मनीपुरी भासा और नेपाली भासा को 71-वे समिधान संसोधन द्वारा, 1992 में जोड़ा गया था तो इस तरह से आप देखेंगे, टोटल 22 हैं अभी, कितनी 22 हैं, तो इनके बारे में याद रखेंगा, आठवी अनसोची में सोतंद भारत का पहला नियोजित हिल सिटी, लवासा कहां पर निर्माड द्धीन है आप देखेंगे कि कहां, उत्राकन, करनाटक, महराष्ट, हिल सिटी, तो ये महराष्ट में देखने को मुलेगा, कहां? महराष्ट में और आपको बता दूँ कि देखें महराष्ट भी काफी चर्चित रहता है तो महराष्ट के बारे में बता देता हूँ मुंबईस की राधधानी है और आप देखेंगे एक माई 1960 में से राज बनाए गया था और यहाँ बिधान सवा में 288 सीटे हैं बिधान पईशत में आपकी 78 सीटे हैं राज सवा में 19 सीटे हैं लोग सवा में 48 सीटे हैं अवंती नरेथ चंडप्रगोद का किसका समकालीन था महतमावध सिकंदर समुद्गुप्त असोग बताईए और आपको बता दूँ कि यह सब असोग की बात करें चाहे महतमावध की बात करें तो यह महानसास एक तरह से महतमावध बहुत देत वाद्दी की धरम पिचार करें और बहुत धरम का इनोंने पिचलन किया था और 563 सापूर में इनका जनम हुआ था 413 सापूर में इनकी डेथ हो गई थी लुम्बिनी में इनका जनम हुआ था तो इनके बारे में भी याद रखेगा और A option होगा इसमें क्या होगा A option लुम्बिनी नेपाल में हैं और डेथ होई थी कुसी नगर में ठीक है किसे आदी महाकाब कहा जाता है किसे आदी महाकाब कहा जाता है पूरा नहीं आदी तो किसे महाभारत महाभारत रामाएड मेगदूत रगूबंस तो यह याद रखे रामाएड को क्या कहते हैं आप लोग आदी महाकाब कहते है बालमी की द्वारा यह रामाएड लिखी गई है ठीक है तो यह भी याद रखिएगा भारत में राष्टी पक्षी का विज्ञानिक नाम क्या है भारत में जो राष्टी पक्षी है इसका विज्ञानिक नाम क्या है और सबसे पहले तो यही बताईए कि आप लोग राष्टी पक्षी है क्या तो आप सभी जानते हैं कि मोर है क बारत में पंचयाजी राज पैढाली समिधान के किस अनुछेद अनुछेद के निर्देश के अंतरगत शुरू की गई थी 32, 40, 45, 59 तो आप सभी जानते हैं कि 40 के अंतरगत तो एक कुश्चन सभी कई बार पूँच लिया है पंचयायती राजववस्ता आपके कहां? 40 वे समिधान संसोधन 40 वे अनुछेद के अंतरगत संसोधन कहां से आ रहा है? और आप देखें कि 3 स्तर ये पंचयायत ववस्ता और पंचयायत आप देखते हैं जो आपका क्या? अनुछेद 40 है ना ये पंचयायती राजववस्ता की बात करता है 73 वा समिधान संसोधन इसी से सम्मंदी था चली अंगली कुक्षिन की तरफ बढ़ते हैं दच्छन भारत की अलवार थे योद्धा, संत, व्यापारी मूर्तियों के सिल्फकार और चितकार तो ये आप सभी जानते हैं कि संत, अलवार, संत होते थे भी ओप्सन बिलकुल सही है भी ओप्सन भारत में भारत में खरोश्टी लिपी को किसने इस्थाबित किया इरानियों ने इरानियों ने यूनानियों ने चिनियों ने, इरानियों ने और कुसानों ने तो इरानियों ने किया था किसने यह उना नहीं होने भारतियों के लिए महान सिल्क मारकिस्क ने आरम किया था कनिस्क फैयान असोक हर्ज तो यह किसने कनिस्क ने सासक उगा करता था ठीक है भारत पर आकमण करने वाला पहला मुसल्मान था बावर मुहमद बिन कासिम, मुहमद गौरी इनमें से कोई नए तो आप सभी जानते हैं कि मुहमद बिन कासिम था और मुगर सासक था बावर तो और आप सभी जानते हैं कि 712 के आसफास मुहमद बिन कासिम ने किया था कि ने milliards म이면 किस राज्य में चंदन के घने जंगल हैं किस के मैं तो कि अंध्र विरेष के रंद्र करना Nick तो यह आप देखेंगे चंदन के घने जंगल आपको करना तक में कुमने तहां करणा ठक में अगर यहाँ तो एक नवूंबर 1956 में से राज बनाए गया था किसे करना टको बैंगलो इसकी राजधानी है बिधान सवा में हाँ 225 सीट हैं बिधान परिशाथ में 75 सीट हैं बारह राज सवा में सीट हैं लोग सवा में 28 सीट हैं तो ये भी याद रखेगा गिलोब पर करकरिखा भारत के कितने राजजों से होकर जाती है करकरिखा भारत के कितने राजजों से होकर जाती है ये पूँच रहा है बताईए इनमें 6, 8, 10 बार है तो आप सभी जानते हैं कि 8 से जाके इसमें आप लोग क्या है आपका मिजूरम सामल है या फिर आप लोग गुजराद की दरफ से पढ़िए गुजराद आईए फिर राजिस्थान आईए फिर मद्धपिदेश जाईए चाथिए जारकंड जारकंड पश्रमंगाल तिपुरा उम्मेजुराम ठीक है तो आठ राज्ज है लाल भादो सास्त्री हवाई अड़ा भारत के किसे राज़ में अवस्थेत है लाल भादो सास्त्री हवाई ड़े की बात हो गई है या आपका उत्तर पिदेश में सामल है उत्तर पिदेश में या आपका विहार में या महराष्ट में या आप देखें आंध पिदेश में तो डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर डॉक्टर बाबाबसाथ साहब अम्बेडकर अंतराष्टी यह वाईड़ा कहा है यह आप देखेंगे लकनोग हैदराबाद गुहाटी और नांगपूर आप सभी जानते कि नांगपूर में और आपको एक और बता देता हैं बाबासाथ अम्बेडकर हमारे पहले कानून मंतरी थे और सबसे पड़े लेके बैखती थे 14 फ्रेल 1891 में उनकी उनका जनम हुआ था 6 देसंबर 1956 में उनकी डेथ हो गई थी तो उनके बारे में इसा मिधान का पिता भी आप लोग कहते हैं उनके बारत का हुआ है बंदरगा कौन सा है जो जापान को कच्चा लुहा निर्याद करता है निव मंगलोर, कोलकाथा या पारदीफ, चैनरी तो ये पारदीफ है क्या है पारदीफ है पारदीफ, उरीसा राजिके में देखने को मिलेगा आपको ठीक है अंगला कुशन है निमने में से किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी रेखा लगती है चेन, नेपाल, बंगला देश या पाकिस्तान इस तभी आपके पड़ोसी है और तो आप सभी को मालू होगा कि किस से लगती है पाकिस्तान से किसे पाकिस्तान से कि बंगला देश से तो आप सभी को मालू है किसे बंगला देश से किसे बंगला देश से तो यह भी याद रखिएगा यह कुश्चन्स भी कई बार पूच लेता है कई बार कुश्चन्स पूच लेता है तो इनके बारे में चो तो इसमें आप लोग C option लगाएंगे, ठीक है? चलका जील भारत के किस राज़ मस्ते थे? जम्मु कस्मीर उडिसा आंपिदेश महाराष्ट चिलका जील की बात हो रही है तो यह आप सभी जानते कि कहा है चिलका जील यह आपको कहां देखने को मिलेगा उडिसा राज में देखने को मिलेगी चिलका कहां उडिसा में ठीक है तो ये भी याद रखिएगा आप लोग अंगला कुशन है हमारे सामने गंग नहर जो सबसे पुरानी नहरों में से एक का निर्माट गंग सिंग जी ने करवाया था ये कब करवाया था? 1930, 1927, 1944 या 1932 तो 1927 में करवाया था कब करवाया था? 1927 में करवाया था तो इसके बारे में याद रखिएगा आप लोग और गंग नहर ये आप देखेंगे बीका नहर के राजा थे महराजा गंग सिंग चली आप लोग आंगे चलते हम लोग अंगली कुछिन है बान गंगा नदी का उदगम इसकल का है यह आपको मालू हना चाहिए अराबली परवत बैराठ की बाहडियाँ खबनोर पहाडियाँ बिंध्यांचल परवत तो यह आप देखें बैराठ की पहाडियाँ यह आपको सोर्स अरब इसके बारे में बताइए कुछ आप लोग, बार गंगा नदी इनसे questions पूँच लेता है कई बार क्या पूँच लेता है? बेराट की पहड़ियों से निकलती है, ठीक है? ओधैपुर जिले की बेराट की पहड़ियों से चलिए आँगे चलते हैं हम लोग अवन्ती किसे धरम का पिसेद्ध कैंद था? अवन्ती इसमें बहुत धरम, यहूदी धरम, इसलाम धरम, उप्युक्त में से कोई नहीं तो आप सभी जानते हैं कि बहुत धरम से संबंदी था अवन्ती तो ये option आपका बिलकुल सही है इसमें ये option बिलकुल सही है भारती राष्टी ये Congress की पिथम अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरो जी क्या? दादा भाई नौरो जी और ये फिर आप देखेंगे वेवमेश चंद बनर जी, सुरेंद नाद बनर जी, एम जी रनाडे तो भारती राष्टी Congress की स्थापना कब हुई थी? बताई ये सी के बारे में बता दीजे आप लो ये आप सब जानते की अठारे सो पचासी में हुई थी कब? अठारे सो पचासी में तो ये इसके बारे में 28 December ये भी आप लोग याद रखेगा इसके संसाफ़क थे? कौन थे इसके संसाफ़क? एलन ओक्ट बीएन हिूम ये ओ हिूम भी कह देते हैं आप लो ठीक है इसके व्यमेश चंद बनर जी पहले अध्यक्ष थे तो ये भी आप लोग याद रखेगा अंगला कुश्चन है मारे सामने भारत का नेपुलियन किसी कहा जाता है चंद गुप्त मौर समुद्ध गुप्त या फिर आप देखी कनिस कमपुस्त मिद्ध को तो आप सभी को मालू होगा कि किसी कहा जाता है समुद्ध गुप्त को ये गुप्त सा सकता क्या था? गुप्त सा सकता राचीन भारत आप लोग पढ़े होंगे तो आपको मालू भी होगा क्या होगा मालू भी होगा ठीक है तो ये भी मालू होने चीज़ आपको अंगला कुश्यन है मौली करतबों को किस देख से लिया गया है गरहन किया गया है मौली करतबों को मौलिक अधिकार आप लोग समिधान के भाग तीन में पड़ते हैं ना उसी तरह आप लोग मौलिक करतब भी भी हैं आपके क्या है मौलिक करतब भी है तो उनके बारे में भी याद रखा करिएगा क्या रखा करिएगा याद रखा करिएगा जोड दिया था जोड दिया था और ग्यारवे मौलिक करतब को 2002 में 86 भी समीधान सोधन के जरिये जुड़ा था और भारती समीधान में मौलिक करतबों की यवधारना उस समय की EUSSR हुआ करता था ना उसी से लिया गया था पेरे थे एक तरह से तो इसमें आप देखेंगे D option है आपको बता देता हूँ कुछ मौलिक करतबों के बारे में एक-एक आप लोग याद रखेंगे और मुझे लगता है देखिए answer writing में अगर आप लोग लिख रहे हैं मौलिक करतबों के बारे में अगर आपको क्रम याद नहीं है तो आप लोग 10 लगा के लिखा करिएगा आप एक-दो-तीन मत लिखा करिएगा समीधाल का पालन करना उस्ती आदरसों, संस्थाओं और राष्टोज एवन राष्टगान का आदर करना पहला मौलिक करतब कहता है सोतनता के लिए हमारे राष्टिय संघर्ष को पेरिद करने वाले महान आदरसों का पालन करना एदूसरा मौलिक करतब है तीसरा मौलिक करतब कहता है कि भारत की संप्रभूता, एकता और रखंडता को बनाए रखना, उसकी रक्चा करना चौतरा मौलिक करतब कहता है कि देश की रक्चा करना और आहान किये जाने पर वराष्ट की सिवा करना पाँचबा कहता है कि भारत की लोगों में सम्रस्ता और समान भात्ति की भावना का निर्मार करना जो धरम भासा उपसे देश बाबर्ग या बर्ग आधारी सभी पकार की विद्भाव से परे हो साथ ही ऐसी पिथाओं का तया करना जो इस्तिरियों के सम्मान के दिरुद्ध हो चाटबा कहता है कि हमारी समग संस्किती की सम्मृध दिरासत खुम्हत्य देना और संचिप्त करना साथ भा कहता है कि बनो जीलो नदियो और वन जीब जीवन सहत प्राक्टिक पर्यावन की रक्षा और एवं सुधार करना और प्राणी मात के लिए दयापाओ रखना आठवा कहता है कि मानवता और विज्ञानिक दिरिष्टी कौन तथा ग्यान फर्ज, ग्यानर्जन एवं सुधार की भावना का विकास करना नौबा कहता है सारविनिक संपत्थी की सुरप्चा करना इंसा से दूर रहना दसपा कहता है कि ब्यक्तिगतों सामवी गतिविदियों के सभी छित्रों में उत्यक्रिष्टता के लिए प्रयास करना ताकि राष्ट लगातार उसे सरकी उपलब्दी हासिल करे और ग्यारा कहता है कि 6-14 वर्ष तक के आयू के बच्चों को सिक्षा का उसर उपलब्द कराना और सबसे लाष्ट में आप सभी जानते हैं कि 86 वे संभीधान संसुधन के द्वारा इसे जोड़ा गया था और एक आपकी महत्मूर है और आप देखिए मौली का अधिकार दिये गए एक तरह से आप सबज़िए कि आपको कुछ आपको अधिकार है तो आपको कुछ करतब भी तो होने चाहिए न तो उसी की बात हो रही है अंगला कुछन क्या कहरा है आपसे भारती अंतरिक्च अनुसंधान संस्थान का मुख्याले कहा है तिरुवनस्मोरम बैंगलोर हैदराबाद और बी कहरा है एहमदाबाद क्या होगा इंडियन स्पेस रिसर्च और्गिनाईजेशन की बात हो रही है और आप सभी जानती कि 15 गश्क उनी सो नत्र में इसकी इस्थापना हुई थी फाउंडर इसके बिक्रम सारा भाई थे और यह आपको बेंगलोरण में देखने को में लेगा इसका है एड़क्वाटर बी ओप्सन बिलको सही है इसमें ठीक है अंगला कुछन है हमारे सामने भारतिये भारतिये मरुस्थल की एक महत्पूर नदी है लूनी व्यास किष्णा नर्वधा कौन है तो इसमें लूनी है कौन है लूनी है तो यह भी याद रखिएगा लूनी नदी के बारे में जिसका प्राची नाम लवनवती है भारत की राजिस्थान गुजरात राज्य में बहने वाली एक नदी है तो ए उप्सन इसमें ठीक रहेगा आपको क्या ए भारत की किस नदी को विद्ध गंगा के नाम से आप लोग जानते हैं किष्णा नर्बदा कावेई गोदावरी बूडी एक तरह से आप कहे लिए गोदावरी को नाम से जानते है विद्ध गंगा के नाम से किसे जानते है गोदावरी को और गोदावरी फिराइदीफी भारत की सबसे बड़ी नदी है और इसलिए इसे वर्द गंगा के नाम से आप लोग जानते है और गोदावरी दच्छन भारत की एक प्रमुक नदी है ठीक है तो यह भी याद रखेगा 1465 इसकी लंबाई है 1465 तो इसके बारे में याद रखा क करिएगा इसका ब्रह्मगरी पहाडी तरंबे के सोर नासिक महराष्ट से निकलती है ठीक है चली अंगल तो इसमें क्या गोदावरी लगाओगे डी ओप्सन आपका बिलकु सही है भारत की किस नदी को ब्रद गंगा कहा जाता है गोदावरी हो भारत का सबसे लंबा राष् इसे आप लोगों को एक और बात बता देता हूं एनेच सेवन के नाम से भी आप लोग जानते राष्टीन मार्क को ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा या रखेगा याद रखेगा इसका राष्टी राजमार्ग साथ का नाम बदल कर राष्टी राजमार्ग सेवन चवालिस याद रखेगे आप लोगों को मालू होना चाहिए 3745 किलोमीटर है एनेच सेवन के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं ठीक है लौनार जील भारत के किस राजमें है? मडीपोर महराष्ट करनाटक केरल लौनार जील ये कहां देखने को मलेगी? बताए महराष्ट में आपको देखने को मलेगी बोल्डाना जिले में देखने को मलेगी है? ठीक है? महराष्ट के नंदा देवी परवस चोटी भारत के किस राज्य में अवस्तेत है सिक्किम जम्मुकस में उत्राकंड और आप देखेंगे अवणा चलपे देश तो आप सभी जानते हैं कि उत्राकंड में हैं नंदा देवी कहां उत्राकंड में ठीक है नंदा देवी परवस चोटी 7,816 मीटर इसकी उचाए है अंगला कुशन है हमारे सामने एक कंचन जंगा प्रवत चोटी कहाँ वस्ते थे नेपाल भारत नेपाल तिपन नेपाल भारत तो यह आप सभी जानते हैं कि कंचन जंगा चोटी भारत में ही देखने को मिलेगी कहां भारत में ही देखने को मिलेगी 8586 मीटर है इसकी उचाए ठीक है तीसरी बिस की तीसरी सबसे उची प्रवत चोटी है चलिए भारत का सबसे बड़ा बंदरगा कौन सा है विसा का बड़ना मुंबई पारदीप कांडला तो यह आप देखेंगे कौन सा है भारत का सबसे बड़ा बंदरगा कांडला डी ओप्सन बिलकुँ सही है चलिए आगे चलते है भारत में उकाई सिचाई परियोजना किस राज्य में इस्तित है उकाई सिचाई परियोजना तो यह आप सभी को मालू होगा कि कहा है तापती नदी पर है क्या है तापती नदी पर है गुजरात में ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा इसमें भी ओप्सन आपका बिल्कुल सही है भारती अंत्रिक्षन उसंधान संगठन की स्थापना कभी थी तो यह आप सभी को बता चुका हूँ 69 में चली अंगला कुशन देख लेते हैं किस भारती यह राज्य को मसाला मसालों का राज्य कहा जाता है तमिलानो केरल गुजरात करना टक तो आप सभी जानते हैं कि केरल को कहा जाता है किस राज्य को मसालों का बगीचा कहा जाता है केरल को केरल आपने देखा होगा कोई भी सुचकान के रेपोर्ट आती है तो उसमें टॉप पर रहता है केरल केरल टॉप पर रहता है इसकी तिरुव अनंद पुरमिश्स की राधधानी है सिख्छा के मामले में देख लीजे स्वास के मामले देख लीजे बाहत बहतर इस्तेती में है और साप्छल्ता के मामले में लिंगनपाद के मामले में देखिए आप लोग तो 1 नमुबर 1956 में से राज बनाए गया था, विधान सभा की सीटें 141 हैं, राज सभा में 9 सीटें हैं लोग सभा में आपकी 20 सीटें हैं तो यह चोटी-चोटी बाते हैं, याद रखिएगा थरोज साहे कोटला क्रिकेट, इस्टेडियम कहाँ पर बना हुआ है यह आपको देखने को मिलेगा कहाँ, नई दिल्ली में थरोज साहे कोटला इस्टेडियम, कहाँ है नई दिल्ली में भी ऑप्सन बिल्कुछ सही है, अरोज जेटली के नाम से अब आप लोग जानने लगे हैं, इसका पूरूब नाम था थरोज साहे कोटला इस्टेडियम तो यह भी याद रखिये अब रहूड जेटली के नाम से लेकिन अगर नाम आता है इसका तो जरूर आप लोग याद रखिये मुहमद गौरी ने जैचंद को किस्त योद में पराजित किया था मुहमद गौरी ने मुहमद गौरी और जैचंद के बीच हुआ था इसे इन्हें इतियास का एक तरशियाब्दी की गद्दार भी कहा जाता है किसे जैचंद को अंगला कुश्यन भारत में लोगसभा का विक्टन कौन सक कर सकता है मंत्री पर राष्टपती प्यदार मंत्री लोगसभा इसी कर तो राष्टपती कह सकते हैं लोगसभा आप सभी जानते हैं कि हमारी क्या है सदन है लोगसभा संसत का अबर आप सभी को मालग होगा कि यहा तो आपकी five four thousand and yeah splendid total बीदान सभा सीटे है अब ही ठीक है पिदार मंदरी आपके पंडित जवाल लाल नहिरू थे आप सभी जानते हैं निमलिखित अरब सागर की रानी कहा जाता है अरब सागर की रानी लक्षिदीप को वेनिस को कोचीन को सूरत को तो आप सभी को मालू है कि कोचीन को कहा जाता है किसे कोचीन को कहा जाता है कोचीन क और अप सागर की रानी है भारत के किस राज में सर्दी के मौसम में बारसा होती है केरल भारत के किस राज में सर्दी के मौसम में बारसा होती है तमिलाडू, उडीसा बश्चे मंगाद तो यह आपको बता दूँ उडीसा में होती है उडीसा में उडिसा के बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि उडिसा भी काफी चर्चा में बना रहता है रज उडिसा भी कई बार चर्चा में बना रहता है यहां के CM साहब की काफी तारीब भी होती है नवीन पतनायक साहब की और आपको बता दूँ कि यहां बिदान सभा में 147 सीटे हैं, राज सभा में 10 सीटे हैं, लोग सभा में 20 सीटे हैं तो यह भी याद रखिएगा भारत में तमाकू का सरबादी को उत्पादन करने वाला राज कौन सा है? आंध पिदेश, असम, वजराद, उत्तर पिदेश तो आप सभी जानते हैं कि आंध पिदेश है, तमाकू का उत्पादन करने वाला राज अंगला कुशे ने भारत में डांग पिथा का पिछलन किस सासक ने किया था? सेसाय सूरी, कुत्व बुद्धी नेवद या अकबर जहांगीर तो यह आप सभी को मालू होगा किसने? सेसाय सूरी ने और आप देखी थोटी छोटी काल-काल राय इसका एक लंबे समय तक राज रहता है तो आप देखी अलग ही इतिहास होता इसका जनम 1486 में हुआ था सासारम में और इसका 1545 में डेध हो गई थी और आपको बता दूं सासारम बिहार में इसका आपको क्या देखने को मिलेगा? मकवरा देखने को मिलेगा? यह कुश्चन सभी कई बाग कुच लेता है अंगला कुश्चन है हमारे समने भारत की राधानी कब कोलकाता से दिल्ली की गई थी 1857, 1911, 1905, 1947 तो 1911 में घोशना हुई थी, 1912 में ये दिल्ली आई थी ठीक, 1911 लगाओंगे आप अंगला कुशन है भारत में किसके द्वारा अंगेजी जी सिक्चा लागू की गई थी लौड बिलियम बेंटिक, लौड डल होजी, लौड डफरेन इन्हें से कोई नहीं तो लौड बिलियम बेंटिक ये ओप्सन विल्कुल सही है ठीक है? ये ओप्सन विल्कुल सही है भारत के पहले उफगराय का नाम क्या है? आर भट है, क्या है? आर भट है 1975 को कॉस्मोस 3M पिच्चे पर बहां द्वारा कास्पुतिन कास्पुतिन यार से पिच्चे पेद किया गया था ये ठीक है? भारती ये, महान भारती ये खागोल सास्ती जी थी थी ना भट उन्हें के नाम पर इसका नाम रख दिया गया था 19 अपरेल सोवीय संग द्वारा, ठीक है? 19 अपरेल 1975 को आपको बता दूँ जो रोस है ना पहले से सोवीय संग के नाम से आप लोग जानते थे इसमें और आपके देश सामिल थे 1991 में इसका विक्तन हो गया था और इससे बड़े अच्छे संबंद रहे हैं भारत के भारत की पहली मिस इंडिया कौन थी? भारत की पहली मिस इंडिया कौन थी? प्रेमिला, लारादत, रोही सिंग, सुसिमिता बताए तो आप सभी जानते हैं कि कौन थी? भारत की पहली मिस इंडिया के बारे में आपको बताना है आपको दादू, रीता फरिया ने सबसे पहली मिस बॉम्बी क्राउन जीता था इसके बाद उन्होंने फेमिला मिस इंडिया कौन थी? लेकिन यासमीन दाजी के सिरचरा था 1964 में रीता ने मिस वर्ल में भाग लिया था और जीत भी गई थी रीता सौंदर के अंतरश्टी मंच पर अपना नाम दर्च करने वाली पहली भाड़ती थी तो यह आप लोग याद रखें, रीता तो इसमें हैं भी नहीं है क्या है? रीता तो यह जरूर याद रखेंगा मिस इंडिया तो यह रीता फरिया और अगर आप देखें कि अगर इसमें क्या? प्रेमिला अगर आता है तो प्रेमिला भी अगर रीता फरिया नहीं आता है तो प्रेमिला भी लगा सकते हैं आप ठीक है? तो इनके बारे में भी याद रखेंगा क्योंकि कई जगे मैंने सर्च करके देखा है तो प्रेमिला आ रहा है ठीक है तो ये भी आप लोग चलिए याद रखेगा भारत में राष्टी मद्दाता दिवस कब मनाय जाता है मद्दाताओं को जागरूप करने के लिए अगर आपकी उम्मर 18 साल हो चुकी होगी तो आपका भी मद्दाता सूची में नाम जुड़ चका होगा आप लोगों से भी कहा जाता होगा कि आप लोग भी बोट डालने जाये करिएगा 29 जन्वरी 29 जन्वरी 31 जन्वरी 25 जन्वरी तो 25 जन्वरी को आप देखेंगे आपका भारती राष्टी मद्दाता दिवस मनाय जाता है चुनाओ आयोग के स्थापना दिवस पर 2011 से हर साल आप देखेंगे 25 जन्वरी को पूरे देश में राष्टी मद्दाता दिवस मनाय जाता है Election Commission of India के बात हो रही है तो इसके बारे में भी याद रखा करिएगा Election Commission 25 जन्वरी 1950 में इसके स्थापना हुई थी कि जो विधान सबा, लोकसबा, राजसबा और अब देखते हैं कि लोकसबा, राजसबा विधान सबा, विधान परिशाथ, राष्टपती, उपर राष्टपती इनका चुनाओ की देखभाल पूरा कौन करता है आपका भारती निरवाचन आयोग Election Commission of India और जो आपकी राजस में इस्थानिय चुनाओ होते हैं जो आपकी इस्थानिय चुनाओ जिन में आप देखिए सरपंचिपेधान, आपका जनपद, जिलाद धेक्ष, नगरपालका, नगर निगम, नगरपंचायत इनके लिए हर राज में अपना चुनाओ आयोग होता है जैसे उत्तरपदेश का देखिए उत्तरपदेश निरवाचन आयोग करवाता है तो इसमें 25 जनपड़ी होगा, D option होगा पहली बार राष्टपती सासन कब लाग किया गया था तो यह आप देखिए कि 24 जुलाई 1967, 20 जून 1969, 20 जून 1962 तो यह आप देखिए कि राष्टपती सासन तो 20 जुलाई 1959, पंजाब की बात हो रही है और राष्टपती सासन आप सभी जानती है 356 की बात हो रही है अनुचित ठीक है अंगला कुश्यन है हमारे सामने भारत में सबसे उच्छा जल्पिपात कौन सा है सिमला जूग प्रफात, कोटलम प्रफात इन में से होगे नकल जल्पिपात तो यह आपको बता दूँ कि देखिए इसमें आपका जूग जल्पिपात होगा इन में से पूँच रहा है अगर तो जूग जल्पिपात एक करनाटक में देखने को मिलेगा सरावती नदी पर है ठीक है इसकी तेन सो, दो सो त्रेपन मीटर है आठ सो, उन्तीस फूट उचा ठीक है भारत का पिताम मुख चुनाव आयक्ष कौन थे जीवी मावलंकर सुकुमार सेन केवी के सुंद्रम ती स्वामी नातन तो यह आप सभी को मालू है कि आपके सुकुमार सेन थे यह बी ओप्सन आपका बिल्कु सही है अंगला कुशन है भारत का पिताम भारतीय प्रायोगिक अंतरिच अनुसंधान उपगरेक था एपल रोहिनी भासकर आरवट तो भारत का पिताम प्रायोगिक अंतरिच चानुसंधान उपगरे बताई इसमें से कौन था एपल रोहिनी भासकर यह अब देखेंगे कि रोहिनी भासकर आरवट तो आपको बता दूँँ भारती अंत्रिक चनुसंधान संगठन की स्ताथना 15 अगर स्तों 1989 में की गई थी तब इसका नाम अंत्रिक चनुसंधान के लिए भारती राष्टी सम्ती था भारत का पहला उगरे आप देखेंगे कि आरभट आरभट था जो 19 अपरेल 1975 को सोविय संग दवारा छोड़ा गया था इसका नाम महान गड़ तक आरभट की नाम पर रखा गया था और भारत का पहला संचार उगरे एफपल था तो इसके बारे में भी याद रखीएगा तो इसमें ए उप्षन आपका विल्कुट ठीक रहेगा चलिए आंगे चलते हैं भारती भूमी से छोड़ा जाने वाला पिथम उपगरे कौन सा था भारती भूमी से छोड़ा जाने वाला पिथम उपगरे आपको बताना है इसमें आपका A option कह रहा है रोहिनी एफ़ल भासकर आरवट तो आप सभी को मालू होना चाहिए ए था कौन? रोहिनी ठीक है? तो इसके बारे में A option बिल्कुल सही है आपका रोहिनी फ़र्थ चलिए आगे चलते हैं हम लोग पाकिस्तान से भारत पाकिस्तान से भारत में गरतन दिवस के परेड के मुख़ तीती की रूप में आमंतित किये गए पहली बैक्ती का नाम आपको बताना है पाकिस्तान से भारत में गरतन दिवस पर परेड के मुख़ तीती की रूप में आबंतित किये गए पहले बैक्ति कौन थे मुहमद जाहिर साह राना अब्दुल हमीद मलिक गुलाम मुहमद और यह आपके उप्युक्त में से को ही नहीं तो यह थे आपके देखें मलिक गुलाम मुहमद C option आपका बिल्कु सही रहेगा C option बिल्कु सही रहेगा 1950 में भारत की पहली गर्तन दिबस परेड में पिथम मुख अतीती कौन थे गर्तन दिबस आप सभी जानते कि 26 जन्वरी को गनाय जाता है 1950 में भारत की पहली गर्तन दिबस परेड में मुख पिथम मुख अतीती कौन थे तो आप सभी जान दे कि राष्टपती सुकर्णो थे तो इनके बारे में भी याद रखेएगा इंडोनेसिया के पहले राष्टपती थे चलिए आँगे चलते हैं अंगला कोशन है केंद्रिय सुचना आयो किस्था अपना कप की गई थी केंद्रिय सुचना आयो किस्था अपना कप की गई थी 1991-2001-2005-2010 Central Information Commission की बात हो रही है तो 12 October 2005 को इसकी इस्था अपना की गई थी कब C option बिल्कुल सही होगा ठीक है तो यह भी RTI के बारे में सुने Right to Information के बारे में अंगला question है केंद्रिय सुचना आयोग में कितने सदस मुख सुचना आयोग हो सकते हैं 9-10 बारे यह पर आप देखे 15 तो यह आप देखे 10 हो सकते हैं इसमें B option बिल्कुल सही है आपका केंद्रिय सुचना आयोग किस मंत्रा ले के इंतरगत आता है तो यह आप सब भी जानते हैं कि कौन मंत्रा ले के कार्मिक मंत्रा ले के ठीक है B option बिल्कुल सही है आपका चली अंगला question है भारत में तीसरा सबसे बड़ा पदम फुरुशकार कौन सा है पदम सिरी भारत में सबसे तीसरा सबसे बड़ा पदम पुरुशकार पदम सिरी भारत रतन पदम विभूसन पदम भूसन तो आप सब भी जानते हैं कि पदम सिरी है क्या है पदम सिरी है सबसे बड़ा पुरुशकार इनके बारे में जान लेजे कई बार questions पूँच लेता है क्या पूँच लेता है questions पूँच लेता है भारत अत्रतन फिर आप देखेंगे पदम भी भूसन उन्ने सो चमगन से दीगे जा रहे हैं पदम भूसन पदम स्री यह आप देखें ठीक है तो यह भी आप लोगे याद रखेगा परम बेज चकर फिर अर्जुन पुरुषकार दादा साहब फाल के पुरुषकार फिरा अंतराष्टी गांधी सांती पुरुषकार तो यह सभी आप लोगे याद रखेगा ठीक है कि यार याद रखेगा याद रखना अच्छे ही है मुझे लगता है चलिए आगे चलते है अभी तक आप देखे कि यह 1994 में पहली बार दिया गया था कौन आपका भारत रतन खेल बिज्ञान साहित सामाजिक सेवाओं के लिए दिया जाता है पहली बार डॉक्टर अच्रापली, राधा टिसन, चकवरती, राजगोपालाचारी, डॉक्टर चंद सेकर, बेंकर फरमन को दिया गया था तो यह चोटी चोटी बात है याद रखा करिएगा क्या रखा करिएगा याद रखा करिएगा पदम स्री की बात हो रही है तो इसमें आपका पदम स्री होगा भारत का सबसे बड़ा मरूस्थली ये राज कौन सा है भारत का सबसे बड़ा मरूस्थली राज गुजराथ, पंजाब, महरत, राजस्थान तो आप सभी जानते हैं कौन है कौन राज है राजिस्थान और राजिस्थान की एगर हम लोग बात करें तो छेटपल में सबसे बड़ा राज्ज है राजिस्थान इसकी एगर सीमा देखें आप लोग तो पाकिस्तान से लगती है इसकी सीमा पता है आपको और राज्यों में गुजरास जी, मद्बदे से, उस्तरपदे सी, हरयाना से पंजाब से लगती है अर जैपुर इसकी राधानी है और विधान सभा में यहां 200 सीट है राजशमा में 10 सीट है लोग सभा में आपकि澐 25 सीट है 25 सीट है तो यह भी याद रखिएगा छोटी बातें होगी ठीक है तो राजस्तान लगाओगे छेतफल में सबसे बड़ा राज्य है भारत देश का सबसे बड़ा बंदरगा कौन सा है पिसा का पुटना मुंबई पारादीप कांडला यह भारत देश का सबसे बड़ा कांडला है भारत देश का सबसे बड़ा बंदरगा ठीक है देश का अंगला कुशन है इसमें याद रखिए D option देश का सबसे प्राक्टिक बंदरगा मुंबई मारमा गुआ और आपका चेननाई विशा का पुटनाब तो यह आप देखें का सरफसेष्ट प्राक्टिक बंदरगा की बात हो रही है देश का सरफसेष्ट प्राक्टिक बंदरगा आपका बिसाका पुटनाब है या देश का सबसे गहरा बंदरगा है और या पूर्ण रूफ से प्राक्टिक है इस बंदरगार में डॉल्फिन नोज नमक पहाड़ी भाग होने के कारएं यह मानसुनी पनों की जोंकों से सुरक्षित रहता है यह बंदरगा आंध्रिस में कोरोमंडल तरफर आपको देखने को मिलेगा तो इसमें आपका D option होगा सबसे बड़ा नदी दूइब मांजूली भारत किस राजय में उस्ते थे यह आप देखे कहां मांजूली दूइब यह आपको देखने को मिलेगा कहां देखने को मिलेगा असम में देखने को मिलेगा माजूली या माजूली कहते हैं असम में ब्रम्पत नदी के मदब बसा एक बड़ा नदी दुलिव है कहां में असम या असम भी इसे कहते हैं असम भी कह देते हैं तेकर यह आप लोग ज़रूर याद रखेगा असम के बारे में बता देता हूं कुछ आपको असम आप सभी जानते हैं कि इसकी राध्धानी क् दिस्पूर इसकी राध्दानी इसकी सीमा पश्चिमंगाल से लगती है मेगालय से लगती है तिपुरा से लगती है मडीपूर से नागालेंड से अरुडा चलते देश से लगती है इसकी अंतराश्टी सीमा भूटान बंगला देश से लगती है तो यह भी आप लोग याद र बदलने वाली नदी कों से है नरवदा, यमना, गंगा, कोसी तो आप सभी जानते है कि कोसी है क्या है कोसी है और कोसी नदी नेपाल से हिमाले से निकलती है बिहार में काफी आप देखते धूमधाम मचाती है भार मार आती रहे टीयस में चलिए तो डी ओप्सन होगा इसमें भारतिय समिधान का जनक किसी कहा जाता है, डॉक्तर राजिन से साथ डॉक्तर भीमराओं अम्बेडकर साथ को कहा जाता है, डॉक्तर भीमराओं अम्बेडकर को, समिधान का जनक या पेता, ठीक है, अंगला कुछन है भारतिय समिधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ, तो आपको बता दूँ कुछ राउधानों के साथ 26 नवंबर 1949 को लागू हो चुका था, लेकिन पूरी तरह से 26 जनवर 1950 को लागू हुआ था, ए ओप्सन बिल्कुल सही है. अंगला कुछ ने भारत की आत्मा गाउं में निवास करती है, एक अतन किसका था, भारत की आत्मा गाउं में निवास करती है, एक किसने कहा था, जैपिकास नारायन, बिनोबा भागी गांदी जी नहरू, तो गांदी जी ने एक कहा था, कि भारत की आत्मा गाउं में निवास तो मुंबई तो ये हैदरावाद को माना जाता है बुलंदरवाजा नेमलिकित में से किस से सम्बंदी थे बावर से हिसा जहांगी अकवर तो ये आप सभी जानते हैं बुलंदरवाजा अकवर से सम्बंदी थे मुगल सा सकता है अकवर और आप देखेंगे 15 एक्टूबर 1542 मिस का जनम हुआ था 27 एक्टूबर 1605 मिस की डेथ होवे थी बड़ा एक अच्छा सा सकता क्या सा? अच्छा सा सकता हिंदू-मुसलिम बराबर्स के लिए रहा करते थे तो D option है किस मुगल समराट के सासनकाल में सासनकाल को साड़े मेव कहा जाता है अकबर साज़जहा और अंच्छेप जहागी किस मुगल समराट के साज़जहा को साज़े मेव यह आप देखें कि साज़जहा की जिसके साज़जहा की यह option बί Aud latency है यह आप देखें रिघ्बेद में पुरानों में अपनिसन में अथर विवेट में तो यह आप सिको मुल्य होने चे रिघ्बेद में मिलता है जिसी में रिघ्बेद में मुगल समराढ호 की कबर कहा है यह आप देखेंगे ए ओप्सण इसमें आपका क्या है रहा है आगरा, दिल्ली, लाहोर और स्रीनगर तो आपको बता दूँ कि देखिए मुगल सा सक्ता, जहांगीर अकबर के कब जिस्क फोते था तो इसकी कबर कहां है? लाहोर में इसका जनम आप देखेंगे 13 अगस्त आपका 1569 में हुआ था 28 अक्तुवर इस 1627 में इसकी डैथ हो गई थी दीगे, दो इभी याद रखिया चलिए आगे चलते हैं अंगला कुशन क्या कह रहा है? भारत में खरोष्टी लिपी को किसने इस्ताबित किया? कोसानों ने, एरानियों ने, चीनियों ने, युणानियों ने युणानियों ने, खरोष्टी लिपी को किनों ने? इरानियों ने और चीनी परमपरा की नसार हम इनकी बात माने तो रिसी खरोष्ट ने इसका एक तरह से अविस्कार किया था वह है पहला किला बताना है जो सिवाजी ने जीता था तोरन का साथ सिवने का था या जावली का था या रायगर का था वह है पहला किला जो सिवाजी ने जीता जीता उसका नम था, क्या था? तोरन इस सिवाजी आप सभी जानते हैं, महान सा सकते क्या थे? महान सा सकते चोहत्तरवा समिधान संसोदन किस से संबंदी थे? पंच्यायती राज दल ये दल हाँ सही लिखाया लगवव नेताओं के लिए इस सब्दे सही है बरना दल बदल की बात होते है मूलादिकार नगर इपालिका तो इसमें आप लोगों को मालू होना चाहिए चोहत्तरवा समिधान संसोदन किस से संबंदी था? नगर इपालिकाओं से संबंदी तेहत्तरवा आपका पंच्यायती राज से संबंदी था तो ये भी याद रखेगा बंदी मातरम को राष्टगीत की रूम में किस्तिती को सुईकार किया गया था? बंदी मातरम को राष्टगीत की रूम में ऐबाइचे उन 1966 फच्शी स जन्वरी उनने सव और तालिस पंद्र्य अगस उनुस उसरिश चबीस जन्वरी Рूमन तो ये आप देखेंगे 26 जनवरी 1950 बंदे मात्रम को ठीक है और काफी अद तक आप देखेंगे 26 जनवरी 1950 को कई सांस्ताओं की साफना हुई और गरतंत की रूम में आप देखेंगे आचुगा था बाकिम चंद चटर जी ने इसे लिखा था ठीक है बताईए इसमें से कौन लगा हुई तो स्याम लाल गुपत थी ए ओफ्सन भी लिकुछ सही है निमले किस संग राजी छेत का अपना उच्छ ने आले है दिल्ली अंडवानी कुबार लक्ष दीट चंडीगर निमले किस संग राजी का अपना क्या है उच्छ ने आले है तो राजपती सर्वच ने आले का मुख नियदी स मुख मंत्री राजपाल तो राजपाल अब देखते है इसमें दिलाता है उच्छ ने आले के नियदी सोंगा South जो में देखते हैं न आप लोग। राज जी सरकार की बात्विकार फाली का सक्ती किसमे नहीत होती है राष्टपती, राजपाल, मुखमंत्री या विधान सबाद्धेक्ष तो आप सभी जानते हैं कि मुखमंत्री में होती है और जिस तरह राष्टपती है उसी तरह लगबग आप देखें राजपाल है अंगला कुशन है हमारे सामने भारती संसत ब्योस्ता में संसत के कितने संसत होते हैं एक, दो, तीन, चार तो आप सभी जानते हैं कितीन होते हैं कितने संसत के संसत कितने होते हैं तीन होते हैं तो यह भी आप लोग याद रखिएगा चलिए अंगला गोश्यान देख लेते हैं भारत के मुखनेयादिस की निवक्ति किसके द्वारा की जाती है राष्टपती संसाद उपराष्टपती पेदान मंतरी बताईए इसमें तो आप सभी जानते हैं कि राष्टपती के द्वारा की जाती है किस के द्वारा राश्पती के द्वारा की जाती है सुप्रिंग कोट हमारी सर्वुच दालत है और आप जानते हैं कि इसकी इस्थाफना कप की गई थी इसकी इस्थाफना की अगर बात करें तो 28 जनमर 1950 में अनुशेद 124 आप पढ़ेंगे तो यह सुप्रिंग कोट से संबंदित है सर्वुचने आले से ठीक है तो इसमें आपनों ए ओप्सन लगाएंगे क्या लगाएंगे ए ओप्सन भारत पाकिस्तान में इस्थित मरुष्चल है नाविव एगोवी काराकूं थार तो यह आप देखेंगे थार है क्या है थार है भारत पाकिस्तान दोनों में भारत का मानक समय ग्रीन बिच रेखा से कितने घंटे आँगे है 4 घंटे, 5.5 गंटे और 5 गंटे या 5 गंटे 30 मिनिट या 5 गंटे तो आप सभी जान दें कि 5.5 गंटे है ठीक है, 5 गंटे 30 मिनिट भारत में डाक सूचकांक में कुल कितनी संख्या होती है 7 होती है, कितनी होती है बताईए गिनके देखिएगा फिर बताईएगा 7 होती है कि 6 होती है कि 4 होती है या 8 तो आप सभी जानते हीं कि 6 होती है ठीक है, तो B option होगा इसमें अंगला question हमसे पूछ रहा है कि संपूर्ण विस में संचार का सबसे तेज और सस्ता साधन कौन सा है और मुझे लगता है कि आप मेंसे अधिकता लोग इसका उपयोग भी करते होंगे जब आपको document भेजने होते है ना एक जगह से दूसरी जगह तो आप इसी का उपयोग करते है fax, couriers, couriers से बाद, snell, mail या email तो आप सुभी जानते हैं कि email की बात हो रही है जिसकी बात हो रही है? email की बात हो रही है और आपको मालू होगा? क्या मालू होगा? कि रे टॉम लिंसन ने पहला email संदेश भी जाता रे टॉम लिंसन ने सरक्तम एड़दा रेट चैन किया था और इनी को email का अभिसकारक भी माना जाता है क्या माना जाता है? अभिसकारक माना जाता है तो इसके बारे में एक समन जानकारी आप लो याद रखिएगा इससे कुशनस पूचे जाते हैं क्या पूचे जाते हैं? पूचे जाते हैं कुशनस भारती नेपूलियन की उपादी से किसे दी गई? इसमें आप देखिए चंदगुप्तम और हर्सबादन समुद्ध गुप्त है तो आप सभी जानते कि समुद्ध गुप्त को भारती नेपुलियन की उपाधी दे गई और आप लोगों को ये भी मालू होगा कि ये गुप्त सासक्ता क्या था गुप्त सासक्ता ठीक है अंगला कुशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अंगला कुशन है इलावाद कि इस्तम्ब में किस की उपलब्दिया उत्कीन है बताईए तो इसमें चंद गुप्त हम और है इसकंद गुप्त, विक्रमादित या समुद्ध गुप्त तो आप सभी जानते हैं कि समुद्ध गुप्त की है डी ओप्सन आपका बिल्कुँ सही रहेगा क्या डी ओप्सन कभी कालिदास किसके राज कभी थे कभी कालिदास किसके राज कभी थे समुद्ध गुप्त की या आप देखें चंद गुप्त की या कुमार गुप्त की या चंद गुप्त मौर के तो आप सभी जानती है कि जो चंद गुप्त था गुप्त चासक इसके क्या थे कभी थे कालीदास तो इनके बारे में कालीदास साहब के बारे में याद रखेगा और आप सभी कुमाल हुगा कि संस्कित के बिद्ध्वान भी थे कौन? कालिदास और इनकी कई आप देखते हैं रचनाओं के बारे में पढ़ते रहते हैं आप लोग जैसे काब बर हो गया, रिस्तु संगार कुमार संभाव मेग दूत, रगुबंसम नाटक में देखेंगे कालिदास की तीन नाटक पर से दें मालवी कागनी मित्रम, बिक्रम बिक्रमो वर्सिये और अभिज्ञान सकुन्तलम तो इनके बारे में छोटी-छोटी हैं पॉइंट इने भी याद रखेगा, ठीक है? अंगला कुशन है हमारे सामने किस चेनी यात्री चेनी यात्री फायान किस गुप्त सासके सासनकाल के द्वारान भारत आये था? चंद गुप्त के था? उमारे गुप्त, चंद गुप्त और समुद गुप्त तो किस के समया आये था? तो ये चंद गुप्त के समया आये था? किसके चंद गुप्त के C option सही है अंगला कुशन है आरे भट और वारा है मिहरे के सुवख्याद नाम किसके योग के साथ संबन दिते हैं कोसाड, गुप्त या फिर आप देखे कि पालवंस या मौरवंस तो आप सभी जानते हैं कि गुप्त बंस से जुड़े हुए है यानि कि V option आपका विल्कुँ सही है अंगले कुशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अंगला कुशन हम से गहरा है राष्ट कूट बंस की स्थापना किसने की थी इन दुती है धन्ती दरुग किसने पे थम इन में से कोई नहीं तो आप सभी जानते हैं कि धन्ती दरुग ने की थी किसने धन्ती दरुग ने की थी एक कुशन साफ लोग जरूर याद रखेएगा चलिए अंगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग क्या कह रहा है अंगला कुशन से अंगला कुशन हमसे कह रहा है कि करक रेखा पर भारत का कौन सा सहर अवस्तित है बताईए आठ राज्यों से गुजरता है बीचे बता चुकाओं और राची कोलकाता पठना धिल्ली तो आप सभी जानते है यह राची है क्या है राची और यह जार गंड की राध्दान यह 73 वा समिधान संसोदन किस से संबंदित है नगरपाली का पंचायती राज दल वदल और तो आप सभी जानते हैं पंचायती राज से संबंदित है किस से पंचायती राज से भी ऑप्शन फिल्कुल सही रहेगा समें भारत में अपना यह जाने वाली पंचायती राज ववस्त अगला को किस्टन है हमारे समने भारत में सरपेथम पंचेयती राज्य वैस्टा किस राज्य में लागू हुई थी मद्ध्यदेश या राजिस्थान गुजरात पस्टे मंगाल तो राज्यस्थान में हुई थी अब देखें कि राज्यस्थान में और 2 अक्टूबर 1969 में मैं सदसों की निर्वाचन ये तू नियूंतम आयू की सीमा क्या रखी गई है तो आप सभी को मालू होगा कि बिधाय का आपको बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होने चाहिए लोग सबा सदस बनना है तब भी आपकी उम्र कम से कम 25 साल होने चाहिए अगर राजसभा सदस बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए अगर विधान परिशादगा सदस बनना है तब भी आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए राश्पती उपर राश्पती राजपाल बनना है तो 35 साल होनी चाहिए और अगर आपको सरफंच बनना है और नियुनतम पंचेती राजवेवस्ता में सदसों की नियुनतम आयू कितनी रखी गई है 21 साल रखी गई और 18 साल मद्दाताओं के लिए अगर आपके उम्र 18 साल हो चुकी है तो आप लोगों को बर्टर सुची में नाम जुड़ चगा होगा आप लोग बोर्ट डालने भी जानकते होगे माराश्ट में इस्थित पेमपरी किस के लिए पिसिद्ध है? सेमेंट उद्ध्योग के लिए, घड़ी निर्माड के लिए, कागज उद्ध्योग के लिए, या फिर आप देखें एंटी वायोटिक उद्ध्योग के लिए, तो आप सभी को बता दूं कि एंटी वायोटिक उद्ध्योग के लिए पिसिद्ध है, इसमें आपका क्या होगा, D option होगा क्या होगा D option देश की पिथम मौटर निर्माता कंपनी मारूती उद्योग लेमिटेड कहां इसता पे तो गुडगाओं चैन्नाई पूने कोलका था तो ये गुडगाओं में देखने को मिलेगी कहां गुडगाओं में आपको देखने को मिल जाएगी तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा इसके बारे में किसके बारे में इसी के बारे में इनसे questions पूँच लेता है कई बार अंगले questions की तरफ हम लोग बढ़ते हैं क्या कह रहा है अंगला questions भारत का सबसे महत्तपूर लगो उद्धिव कौन सा है बर्तनिर्माट गोड एबं खांड सारी चमडा उद्धिव, हद करता उद्धिव तो हर करगा उद्धिव होगा डी option आपका बिलकुँ सही रहीगा इसमें कौन डी option अंगला कुशन है हमारे सामने देश की प्रमुक जीप निर्माता कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी लिमिटिट किस सिस्थान पर है जमसेथपुर में चैन्नई में पूने में या अब आप देखे गुरगाओं में तो आप सभी जानते हैं कि ये पूने में देखने क को मिलेगी कहां पूने में अंगला कुशन है हमारे समने बरोनी तेल सुधक कारखाना कारखानी की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी फ्रांस जर्मनी इंग्लेंड पूरुफ सोवियत रूस के तो आप सभी जानते हैं कि पूरुफ सोवियत रूस के यानि कि जो ब अगर किस उद्धियुक के लिए जाना जाता है यह आप देखेंगे हद करगा सेमेंट और वरक अखवारी कागज के लिए मद्वदेश में आपको देखने को मिलेगा अंगला कुशन है भारत की जनसंख्या विद्धी के इतियास में कौन सा वर्स महा विभाजन का वर्स कहला है एक तरह से तो यह आपको बता दूं कि 1959 है 1991 है सन 2001 है या 2021 है तो इसमें याद रुखी 1921 होगा डी ओप्सन बिल्कुल सही होगा कौन सा डी महावी जैन की मित्व किस नगर में हुई थी राजगीर महावी जैन की पूंच रहा है राजगीर या फिर आप देखें एक से नगर फावा पुरी तो यह आप सभी जानते हैं कि कहां हुई थी इनकी इनकी फावा पुरी में डेथ हुई थी किसकी महावी जैन की ठीक है और 20 साली में इनका जनम गुआ था तो यह भी याद रखेगा जैन धरम के 24 वे तीरत कर थे ठीक है तो इनके बारे में याद र सिदा रामानंद कबीर कौन थे इसमें तो याद रखे रामानंद सी और सथी आपसन दिलकुल सभी रहेगा सी और बाहरत में आधुनिक डाक पिढाली कप नहीं नहीं ए ठीक है तो याद रखे यह पौनिक में जरूर यह एद कि ठीक है अंगले question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अंगला question है हमारे सामने भारत में पितम dark ticket कहां जारी किया गया था लाहूर में नैनी में मुंबई में कराची में तो यह आपको याद होना चाहिए कराची में कहां कराची में पहले आप सभी जानते ही कि कराची पाकिस्तान हम लगाएंगे तो इसमें आप लोग लगाएंगे भारती प्राचीन सुपर महादीप गौडवाना लेंड का भाग है इसमें प्रत्मा समय में निमने भूबाग सामिल है आपके अफिका ऑस्टेलिया दच्छेडमीका यह सभी तो आपके यह सभी होँगे इसमें टी आप्सनल आप लोग लगा देंगे निमलिकत राज्यों में किसकी तट्रेका सरवाधिक है तट्रेका की बात हो रही है गुजरात की तमिलाडू की केरल की महाराष्ट की तो आप सभी जानते हैं कि गुजरात की तट्रेका तो राज्यों में तट्रेका सरवादी किसकी है गुजरात की किसकी गुजरात की यह आप देखें जिसकी कुल तटी यह लंबा ही 1214 किलोमीटर है 1214 किलोमीटर अंड़मान निकोपार दुईप सम्भूव में सबसे अधी कुचाई वाली चोटी कौन सी है architect Zwillard fodler सअधिल फीघ मांट क्वेल और आप देखें कि मांट दिया वालू तो सबसे पहले किस अरब द्वारा किया गया था भालति मांसून का सरफितं अरफितं किस विद्वांद्वार द्वारा किया था अलवर्णी, अल अहमदी, अलमसूदी, इमन खुर्दाद वे है, तो याद रखे, अलमसूदी के द्वारा, C option बिल्कुल सही है, क्या है, C option बिल्कुल सही है, अंगला question है, भारत में सरबादिक बरसा किस मानसून से होती है, C option बिल्कुल सही होगा, C option में से किस पिदेश में सबसे पहले प्रवेश करता है, ता मिलाणू केरल, और आप देखें, गवा और महराष्ट, केरल में, आपने सुनाओगा कि मानसून आ रहा है, केरल में आ चुका है सबसे पहले, तो भी option लगाएंगे इसमें, बांधीपुर, प्रोजेक्ट आईवर, किस राज़े में उसकते थे, असम, राजिस्तान, करनाटक, मंद्पेदेश, तो कौन सा, बांधीपुर, एक करनाटक में आपको देखने को मिलेगा, चलिए करनाटक के बारे में कुछ बता देता हूँ आपको, इसकी राज़दानी सबसे पहले आप लोग जान लिजे, दच्छन भारत का राज़े आप सभी जानते हैं, बैनलोरो इसकी राज़दानी है, एक नमबर 1956 में इसे राज़ बनाए गया था, बिधान सभा में 224 सीटे हैं, बिधान परिशाद में 75 सीटे हैं, राजसभा में 12 सीटे हैं, लोग सभा में आपकी, कितनी हैं, 28 सीटे हैं, तो ये भी याद रखिएगा, कानपूर किसके लिए पिसिद्ध है, चमड़ा उद्ध्योग के लिए, कुईला के लिए, लोहिस्ट पात के लिए, या चीनी उद्ध्योग के लिए, कानपूर की बात हो रही है, तो आप सभी जानते हैं कि ये चमड़ा उद्ध्योग के लिए पिसिद्ध है, ये option तो आप सभी जानते हैं कि गुआ से दबन तक, C option आपका बिल्कुँ सही है, अंगला question है हमारे सामने, लक्षिदीव संभू इस्तित है, कच्छी की खाड़ी, बंगाली की खाड़ी, मन्नारी की खाड़ी, अरब सागर, तो अरब सागर, करक रेखा कितने राज्जों से गोजरती है, आठ राज्जों से आपको बता चुका हूँ, कौन सी रेखा भारत की मद्दे से होकर गोजरती है, करक, आर्केटिक रेखा, विस्वत रेखा, मकर रेखा, तो आप सभी जानते हैं कि करक रेखा, यह उप्सन बिल्कुल सही है, अब जानते हों आप नहीं जानते हों, हम बोल देते हैं कि आप जानते हैं, तो खुस हो जाये करिएगा, कि आप सच में जानते हैं कुछ, इंद्रा पॉइंट का अन्र नाम बताना है, लाही, चिंग, पार्शन पॉइंट, पिगमेलियन पॉइंट, और एक है आपका, इन में से कोई सभी, इंद्रा पॉइंट का अन्र नाम आपको बताना है, तो इसके कई नाम है, क्या है, कई नाम आपको देखने को, लाही, चिंग, पिगमेलियन पॉइंट, इसके बारे में जरूर याद रखिएगा, भारत के नेकोवार, दुइप समू के बड़े नेकोवार दुइप पर इसते देख गाओ है, यहाँ भारत का दच्छडम्तम बिंदू भी है, यहाँ पर कासिस्तम इस्तित्य पिसासने क्रूप से लच्छमी नगर पंचयाद के अधिन आता है, तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठेक? चलिए, आंगे चलते हैं हम लोग, इसे सब नाम से जानते हैं, इनमें से इस अभी D option होगा, भारत और स्री लंका को पिथक करने वाली जल्डमरू क्या कहलाती है? मलक का जल्डमरू, हारमुज जल्डमरू, पाक जल्डमरू, डोवर जल्डमरू, बताईए, यह आप से भी जानते हैं, पाक जल्डमरू, इसमें C option होगा, एक कुश्चन से देखिए, आप लोग कही बार पूचा जा चुका है, और क्या रहता है कि चात क्या करते हैं, कि पाक जल्डमरू जैसे ही सुनते हैं, तो वो आख बंद करके आपने देखा होगा, क्या लगा देते हैं, किसका लगा देते हैं, पाकिस्तान भारत लगा देते हैं, तो इसमें C option होगा, ठीक है, स्री लंका को भारत से पितक करती है, बंगाल की खारी, मननार की खारी, पामीर, गरन्थी, या बिद्धेन, परवसेंटी, तो मननार की खारी, आप सभी जानते हैं, B option है, निमलिकेत में से, किस राज्जे से होकर करक्रेखा नहीं गुजरती है, बिहार, गुजराद, उत्तरपदे, सुड़ी यशा, तो आप सभी जानते हैं कि कहां से, करक्रेखा नहीं होकर गुजरती है, तो सबसे पहले तो आप लोगों को यही मालू होने चहे, कहां कहां से गुजरती है करकरेखा नहीं गुजरती है देखें मेजोरम से गुजरती है तेपुरा से गुजरती है पच्छे मंगाल से गुजरती है जारकरंड से गुजरती है चतिसगर से गुजरती है और मद्विदे से गुजरती है राजस्तान से गुजरास से तो इसमें अगर आप देखे नहीं गुजरती नहीं है यहां लिखना चाहिए थे गुजरती है क्योंकि केवल गुजरास से निकल गुजरती है बाकी उत्तरवदे सुड़ी सा ब्याद से नहीं गुजरती है तो मुझे लगता है कि आपको अभी याद रख पाएंगे, जब questions को गलत कर दिया जाता है, और या हमसे वो questions गलत हो जाता है, तो आपने देखा होगा कि आप लंबी समय तक इसी याद रख पाते हैं, तो कभी-कभी इस तरह कि जान बूच कर गलतियां करती रहना चाहिए, औ और फिर आपकी याद रास बढ़ जाएगे, भादत की मुकभूमी को रामिस्वरम द्वीब से कौन अलग करता है, पंबन चैनल, 9 डिग्री चैनल, 10 डिग्री चैनल, पाग जल, संदीव, तो बताइए, तो इसमें पंबन चैनल है, ए ओप्सन बिल्कु सही है, क्या है, ए भूमद रेका की निकट आपको देखने को मिलेगा, अंगला कोईशन है, निमलेकित में से हो अच्छेत कौन सा है, जिसकी सीमा अरुणाचल पेदेश से नहीं लगती है, असम, मरीपूर, भूटान, नागलेंड, तो आपको बताना है, निमलेकित में से हो अच्छेत, जिस लिए, ठीक है, बी ओप्सन बिल्कुल सही रहेगा, अंगले कोईशन की तरफ बढ़ते हैं, भारत क्या, भारत पाकिस्तान की भी सीमा करने दार हैं, किस ने किया, लॉर्ड माउंट पेटन, लॉरिस, और अंगला है, सर सेरिल, जॉन रेड क्लिप, बताई इसमें, तो सर सेरिल, जॉन रेड क्लिप, यह आप लोग याद रखिएगा, डी ओप्सन होगा, ठीक है, और रेड क्लिप रेखा, इन्हें के नाम पर आप देख रहे हैं, भारत पाकिस्तान की भी स्केंची गई है, तो यह भी आप लोग याद रखिएगा, अंगला कुक्षिन है हमारा, भारत का प्रिमारिक समय, उस इस्थान का इस्थानिय समय है, जो इस्थित है, कोलकाता की समीब, दिल्ली की समीब, भोपाल की समीब, इलाबात की समीब, तो आप सभी जानते ही कि इलावाद की समीप नेनी आप लोग ने सुना है यहिसे साड़े 20 degree देशांतर रहना उसी की बात होती है भारत का प्रमाड़े की स्थानिय समय इस्थानिय समय इलावाद की समीप से यह गुजलती है तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा क इसी के बारे में, एक कुश्चन से भी कई बार कई परिक्चाओं में पूछ लिया है, सरफित हम इंडिया सब्द का प्रियोग भारत के लिए किस भासा में किया गया था, इंडिया सब्द की बात हो रही है, तो यह आप देखेंगे कि उर्दू, अर्वे, फार्सी या फिर ग है कुजराद, हैदराबाद का जुडवा नगर, सिकंदराबाद, आदिलाबाद, निजामाबाद, आसीफाबाद, तो आप सभी जानते होंगे इसमें क्या होगा, तो इसमें सिकंदराबाद होगा, ए ओप्सन बिल्कुल सही है, क्या ए ओप्सन आपका बिल्कुल सही है, ए परफ सागर में अंडवा निकोपार में बंगाल की खाड़ी में मननार की खाड़ी में तो यह आपको बंगाल की खाड़ी में देखने को मिलेगा नी मूर दूई कहां यह आपको पश्चे बंगाल के नजदी पढ़ने वाला यह न्यू मूर्दुई पर टीक है तो यह कहां बंगाल की खाड़ी में बे ओ बंगाल में यह छोटे हैं मगर इनके बारे में याद रखना चाहिए आपको अंगला कुशन है किस भारती है राज्जी की सीमा सरवादी की राज्जों को इसपैस करती है मद्विदेश, सांद्विदेश, उत्तर्विदेश और आप देखेंगे असम तो आपको बता दूँ कि यह समें क्या होगा उत्तर्विदेश होगा क्या होगा उत्तर पिदेश होगा और उत्तर पिदेश से अगर लगे है वे राज्चों की देखें आप लो तो इससे बिहार की सीमा लगती है जहार खंड की लगती है चतिस गड की लगती है और आप देखेंगे कि आपकी मद्देश की भी लगती है उसके बाद राजिस्थान पहुंचाई, राजिस्थान की भी लगती है, हर्याना की भी लगती है, उसके बाद आभी माचल पेदेश की भी लगती है, और उत्तराखनी की भी लगती है, केंदसा से दिल्ली से भी लगती है, नौ राज्यों से, ठीक है? तो उत्तर पेदेश आ भारत बंगलादेश ठीक है तो इसमें आप लोग ए उप्सन बिल्कु सही रहेगा अंगला कुशिन है हमारे सामने निम लिखित में से कौन सा द्वी भारत और स्रीलंका की मत इस्तित है नियू मोर्द्वी रामिसुरम गंगा सागर और लच्छ दी तो इसमें आप लोग याद रखेगा किसके बीच भारत और स्रीलंका रामिसुरम है क्या है रामिसुरम बी ओप्सन आपका बिल्कु सही है बी ओप्सन बिल्कु सही रहेगा इसमें आपका ठीक है तो इसमें आप लोग याद रखेगा अंगले कुशर्ण कि तरह पमलोग पढ़ते हैं किस बर्स विवेकानन्द साहभ ने विस धरम संसत में भाग लिया था बताईब विवेकानन्द की बात हो रही है दोब कि बताई है और आप सब जानते हैं कि 12 जनवर आप 163 में इनका जनम हुआ था और 4 जुलाई 1902 में इनकी डैथ हो गई थी तो यह आप लोग इनके बारे में जरूर याद रखेगा और याद रखना चाहिए क्या करना चाहिए आप लोगों को रखना चाहिए चली अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं लोग चित्त कला मद हो नी किस राज्ज में लोग पर यह है यह आपको बताना है तो यह आप देखेंगे मद्यपिदेश, उत्तरपिदेश, असम और आपका बिहार तो आप सभी जानते हैं कि यह बिहार में आपको देखने को मिलेगा कहाँ? बिहार में इसमें आप लोग D option लगाएंगे अंगला है निमलिकित में से किस सासन काल में मुगल चितकला सिखर पर पहुँच गई थी? अकबर औरंग जेप साय जहा जहां गीर निमलिकित के किस कि सासन काल में मुगल चितकला सिखर पर पहुँची थी? जहां गीर के D option आपका बिल्कुल सही है मुगल सास, अहला कुछे है न आपका है A, पूछ रहा है कि कौन सा मुगल सासक चितकारों का सबसे बड़ा सरक्षक था अकबर, औरंग जेप, साय जहां जहांगीर तो ये जहांगीर था D option आपका बिल्कुल सही है D option, बिल्कु सही है मुगलकाल में मंसूर था, एक क्या था कभी था, सोपी संद्य था, चित्कार था, बास्तुकार था तो ये चित्कार था, क्या था चित्कार था, C option आपका, बिल्कु सही है C option कैसा है, बिल्कु सही है अंगला question है हमारे सामने महाराष्ट करनाटक में पश्मी घाट क्या कहलाते हैं महाराष्ट करनाटक में पश्मी घाट को क्या कहते हैं नेलगिरी परवत दक्कन पठाथ सहाद्री इन में से कोई नहीं तो आपको बताना है यह कहां आप देखेंगे कि सहाद्री कहते हैं से सी ओप्सन आप और अरावली, बिंध्यांचल, निर्गिरी, तो यह आप देखेंगे पालनी, ए ओप्सन, बिल्को सही इसमें, अंगला कुशन है हमारे सामने, छोटा नांगपुर का पठार की सबसे उची चोटी बताना है, धोगड, महावले सुर, पारसुनात, और एक है आपकी पचमडी, तो आप सभी जानते हैं कि पारसुनात है, छोटा नांगपुर की पठार की सबसे उची चोटी पारसुनात है, क्या है, पारसुनात है, इसके बारे में एक सामन जान का रही आप लो रखा करियेगा, कही वार कुश्चन से इससे भी पूच लेता है, ठीक है, पारसुनात, जो आपको छोटा नागपूर पठारपूर भी भारत में इस देता है। तो इसके बारे में याद रखिएगा। अंगली कुश्चन है हमारे सामने दच्छिन भारत का सरवच परवस सिखर। अनामुदी, महंदगिरी, दोदा वेट्टा, ए महावले सोर। तो इयाद रखिए आप लो, यह आप देखेंगे, क्या, ए दच्छिन भारत की सरवच परवस सिखर अनामुदी, ए ओप्सन बिल्कुल सही है, ए ओप्सन कैसा है, बिल्कुल सही है, अरावली और बिंद सेंखलाओं के मद्द, कौन सा पठार इस्तित है, मालभा का प्राइद सीथ मरुस्तल कोन सा है, भारत का एक मात सीथ मरुस्तल के बारे में आपको बताना है, लद्दाग, चमबा, लाचे है, पूर्वी कामें, तो भी आप देखेंगे, लद्दाग होगा, क्या हygusalगा, लद्दाग होगा, अब आप सब जानते हैं केंद्रिसा से पिदेश भी बन सागर, बंगाल की खाड़ी, करनाटक तमिलाडू, पाक जल लम रूप, तो ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है, कावेरी नदी, कावेरी नदी के बारे में कुछ करनाटक तमिलाडू में बहती है, ठीक है, और ये पश्चिमी घाट के परवत ब्रह्मा गिरे से निकलती है, तो ये भी आप लोग याद रखेगा, पूँचने को कुछ भी पूँच लेता है, कभी भी पूँच लेता है, और आप देखते हैं, त्याग राज अराधना तिवहर कहां मनाया जाता है, अडियार, उडिपी, और आप देखें, मामलपुरम, तंजाबूर, तो ये आप देखें, आपको बता दूँँ, कि त्याग क्या, तंजाबूर में आपको देखने को मिलेगा, त्याग राज अराधना तिवहर कहां मन असम का है तो इसके बारे में आप लोग याद रखेगा ठीक है इसे एगर कुश्चियां स्कूचे तो आप लोग आंसर दे सकेंगे अंगला कुश्चियन है हजरत इसा मसी को सूली पर किस दिन चड़ाएगा था इस्टर संडे, पाम संडे, थर्षडे, गोड़ फ्राइडे तो याद रखे गोड़ फ्राइडे ठीक है तो इसमें आप लोग इसा मसी के बारे में याद रखेगा और इसू या इसू मसी ठीक है चलिए आंगे चलते हैं हम लोग इद उल जुहा किसकी याद में मनाय जाता है इद उल जुहा किसकी याद में मनाय जाता है ए किसकी पैगंबर मुहमद हजरत अबुवक हजरत अली हजरत इब्राहिम तो हजरत इब्राहिम की डी आप्शन आपका बिलकु सही है डी आप्शन कैसा रहेगा बिलकु सही तो इससे questions अगर पूँचता है तो देखी आजकल क्या रहेगा कि आजकल आप देख रहे हैं कि questions किसी भी तरह का पूँच ले रहा है और बस फसाने का उनका उद्देश है कि आप फसीए और आप गलत करिए questions अंगला question है बिहार का मुक्तिवार कौन सा है बैसा की छट किसे देवता की पूझा होती है शेव चांद सूर तुर्गा तो आप सभी जानते हैं कि सूर भगवान की होती है किसकी सूर की अंगले कुश्यन की तरफ हम लोग बढ़ती है अंगला कुश्यन आपसे पूच रहा है लठ मार होली खेली जाती है मत्रा में, अमरसर में, बनारस में, लखनव में कव लठ मार होली ए मत्रा में खेली जाती है ए ओप्सन विल्कुत सही है ये option कैसा है? बिल्कुल सही है रथ यात्रा उस्व कहां मनाया जाता है? कोणार में? एद्वार का में? हरिद्वार में? पूरी में तो आप सभी जानते हैं एक पूरी में D option बिल्कुल सही रहेगा इसमें क्या D option बिल्कुल ठीक है? दुरगा, पूजा, तेवहार मनाया जाता है चैत मास में, आस्वन मास में, भादो मास में सेवर्ड मास में तो ये आपको मालू होना चाहिए कि कब मनाया जाता है? अस्वन मास में B option आपका बिल्कुल सही है B option कैसा है? बिल्कुल सही है आपका तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखेगा दच्छन भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौँ से है? गोदावरी, नर्वदा, काविरी, किष्णा तो आपको बता दूँ कि देखे गोदावरी है कौँ से है? गोदावरी है इसमें A option बिल्कुल सही है आपका दच्छन भारत की एक प्रमुक नदी है गोदावरी और आप देखेंगे कि क्या देखेंगे यह आपका मूल इस्थान है तरमबे केस और महराष्ट चलिए अंगले question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अंगला question है निवलेखित में से किस नदी को विद्ध गंगा की नाम से जानते हैं गोदावरी का वेरी किष्णा महानदी तो आपको बता चुका हूँ एक बाल कि गोदावरी को आप लोग किसे विद्ध गंगा की नाम से जानते हैं किसे गोदावरी को ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने गोदापिरी नदी का ओधगम इस्तल कहां है तरंबक गाउं, मुल्ताई नगत, द्रहमगिरी पहाडी, जाना पाव पहाडी तो यह आपको मालू है कि तरंबक गाउं ठीक है ए ओप्सन बिल्कुल सही होगा इसमें ए ओप्सन किसा होगा? बिल्कुल सही होगा इसमें अंगला कुशन है हमारे सामने निम्ने में से किस नदी को उसकी पवितिता के कारण दच्छिन भारत की गंगा कहा जाता है महा नदी, काविरी, किशना, गोदावरी इसको लेकर आप देखे कि निमलिकित में से किस पवितिता के कारण उसकी दच्छन भारत की गंगा कहा जाता है दच्छडी भारत की गंगा देखे गोदावरी को दच्छन भारत की गंगा के नाम से जानते हैं काविर नदी को दच्छन भारत की गंगा के नाम से जानते हैं इन दोनों में आप लोग दच्छिन गंगा कहते हैं क्या कहते हैं दच्छिन गंगा कहते हैं और जो कावेरी है इसे आप लोग दच्छिन भारत की या दच्छिडी भारत की गंगा की नाम से जानते हैं तो दच्छिडी भारत की गंगा कूच रहा है तो आप लोग भी लगाएंगे इन दोनों में आप आप अंतर याद रखेएगा ठेक है अंगले कुश्यन की तरह हम लोग पढ़ते हैं भारत की लवन नदी नाम से जाने जाती माही सावर्मती बनास लूनी तो आप सभी जानते हैं कि लूनी नदी कौन से लूनी नदी भारत की लवन नदी के नाम से लूनी नदी को जानते हैं भारत में प्रभाहित होने वाली सबसे बड़ी नदी, प्रभाहित नहीं प्रभाहित, गंगा गोदावरी किष्णा ब्रंपुत, तो आप सभी जानते हैं कि कौन है, भारत में पूँच रहा है, तो गंगा है, कौन सी है, गंगा है, आप सभी जानते होंगे गंगा के नद, आ जैसा आएग नदिया है जैसे आपका महाकाली, करनाली, कोसी, गंडक, सर्यू, यमना, सौन नदी, महानन्दा, महानन्दा, ठीक है? तो इसमें आप लोग गंगा लगाएंगे, ठीक है? अंगला कुष्ण है हमारे सामने, गंगा नदी को बंगलादेश में किस नाम से जानते ह रिग्मा, मेगना, जमून या जमुना तो इस ही आप लोग किस नाम से जानते हैं? पदमा के नाम से, ए ओप्शन बिल्कुछ सही है ए ओप्शन कैसा है? बिल्कुछ सही है आपका, तो इभी आप लोग याद रखेएगा, क्या रखेएगा? याद रखेएगा इसमें, दाई है इसमें से तो इसमें आप लोग याद रखेएगा कि इसमें सुंदर्वन गंगा प्रमपुत बनाती है डी ओप्सन आपका करें sound day of sun , आपका बिलकुल सहिं है स्मय ऐनग अंगla question है हमारा जो जीला डर्रा किस राज़ में एक्सित है हिमाचल पिदेश में जो जीला डर्रा कहा है हिमाचल पिदेश में सिक्किम में उत्रा नट mixer में जम्म। महर देखने को हैं जम्म। कसमीर में आपको देख DR being तो इसमें आपका D option है, जोजिला दर्रा, यह आपको देखिए, जम्मु कस्मीर अगर लद्दाग दिया गया, तो आप लोग लद्दाग लगाईएगा, ठीक है, लेकिन अगर जम्मु कस्मीर दिया गया लद्दाग का नाम नहीं है, तो वहाँ लद्दाग जम्मु कस्मीर आप लोग लगा सकते हैं, क्योंकि अब आप सभी जानते हैं कि लद्दाग अलग राज बन चुका है आपका, ठीक है कैंदसासित पिदेश, जम्मु कस्मीर से स्रीनगर का मार्क किस दर्रे से होकर गोजरता है, जोजिला, पीर पंजाल, बनिहाल, वोडचिल, तो यह आपक देखें, चोटा नागपुर्फ पठाल से गुजरती, निकलती है, दामुदर नदी, क्योंसी, ठीक है, तो यह दामुदर नदी, नदियां भी आप देखें, भारत में काफी देखने को मिलती है, दामुदर पश्ची मंगाल और जारकन में महिने वाली एक नदी है, ठीक है चलिए, किसना नदी का उदगवन स्थल किसके समीप है, महाबले सुर, पचमडी, खंडाला, उद, गम, उद, गम, अंडल, लम, यह आप देखें का, किसका, किसना नदी का पूँच रहा है, तो महाबले सुर, कौनसा, महाबले सुर, एक श्चना भारत में वहने वाली एक नदी है, यह पचमी घाट की परवत महाबले सुर से निकलती है, जहां से महाबले सुर सुर, ठीक है, तो यह भी याद रखिएगा, अंगले कुशिन की तरह बढ़ते हैं, निमले कितमे से कौन सी नदी, फ्यारब में अरुना नदी के नाम से जानी जाती है, सौन, यमना, चमबल, और आप देखी कोसी, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा कोसी है, कौन सी है, कोसी है, दी ओप्सन बिल्कु सही होगा, सिक्खों ने कुल्लू के पाल बंस को से राजगत्ती कप छेन ली थी, उननेस सुचालीस, अठारे सुचालीस, सत्रे सुचालीस, सूले में, बताईए, क्या होगा, इसमें आप लोग लगाएंगे, सूल, अठारे सुचालीस में, ठीक है, भी ओप्सन बिल्कुल सही है, तो इसमें भी ओप्सन लगाओगे, ठीक है, अंगले कुशन की तरफ में लोग बढ़ते हैं, हिमाजल प्रदिश में के निमने मैं से किस ज डरला और सिमला, तो आप से भी जानते हैं कि कांगड़ा होगा, इसमें ए ओप्सन सही है, और हिमाजल प्रदिश के बारे में जान लीजिए, क्योंकि आप देखते हैं कि हिमाजल प्रदिश भी कापी चर्चा में रहता है, और आप सभी लोग यहां गोमने की चाहत भी आप दानी है, यहां बिधान सावा में आप देखेंगे, और सट सीट हैं, कितने और सट सीट हैं, तो यह भी याद रखेगा आप लोग, याद रखोगे कि नहीं रखपा होगे, चली यहांगे चलते हैं, तैमूर लंग ने किस वर्स कांगड़ा पर आखमर किया था, अंठानवे की बात है, भी आप्सन विल्को सही है, अंगला कुष्यन मोगल समराट अकबर ने जागीर की रूम में कांगड़ा किसे पिदान किया था, तोडर मल को, मानसीं को, भगवान दास को, या वीरवल को, तो यह आप देखेंगे, वीरवल को, किसे वीरवल, अकबर की कहानी आप लोगोंने बच्पन में बहुत पड़ी होगी, सुने होगी, ठीक है, तो चलिए यह भी याद रखिएगा आप लोग, अंगला कुष्यन है, नागर कोट के के बीतर, किस मुसलिम सासक ने मर्चित का निर्माड कर आया था, हिरो साहत उकलक ने, अकबर ने, या बिल्कु सही है, डल होजी नामक परवर्थी है, परेटन के अंद निमलिकित में से किस राज्य में इस्तेत है, जम्मु कसमीर, गवा, किरल, और आपका हिमाचल पिदेश, बताईए इसमें, तो हिमाचल पिदेश में ही देखने को मिलेगा, डी ओप्सन, बिल्कु सही है, ठीक है, आंगे चलते हैं हम लोग, चलते हैं आंगे, अंगला कुश्चन है हमारे सामने, दच्छन भारत के पठारी पिदेश को कौन सी नदी दो भागों में विवाजित करती है, तापी, सामनमुती, माही, और एक है आपकी नर्वदा, तो दच्छन भारत के पठारी पिदेश की लंबाई है, तो यह भी आप लो याद रखेएगा, चलिए आंगे चलते हैं, प्रिस्तित चैडविक झढड़ना कहाँ परिस्तित है, सोलन, सिम्ला, चमबा, कुल्लू, यह तो आपको देखने कुमले और सिम्ला में, कहाँ, चैडविक झढड़ना कहाँ, सिम् पिथा का समंद का अंग्रा में किस्से है जनम से सुद्धीकर से विवास से मित्ति उसे बताईए कुछ रली पूजन ये विवास से समंदित है सी ओप्सन बिलकुल सही है अंगला कुशन है हमारे सामने मनु का प्राचीन तम मंदिर कहा अबस्ति थे मनाली मंडी रेनुका जी रिवाल सर तो ये आपको बता दूँ कि मनाली में है ये ओप्सन बिलकुल सही है अंगला कुशन है हमारे सामने बहु साहिव गुरुद्वार कहां इस्तित है बडू साहिव गुरुद्वार कहां इस्तित है उना से रमोर सोलन सिमला तो इसे रमोर में आपको देखने को मिलेगा ठीक है बडू साहब गुरुद्वारा ये आपको हिमाचल पिदेश में ही ठीक है तो ये भी आपनो याद रखिएगा छोटी-छोटी बात है अंगला कुश्ण है भारत में सवेद करांती के लिए किसे अग्जसर माना जाता है बरगीच कुरियन को सवेद करांती के लिए एस के विल्ला को, स्वामी नाथन को, धेरो भाई अम्मानी को तो आप सभी जानते हैं कि किसे बर्यश कुरियन को ए ओप्सन विल्कों सही है सोईद करांती का जनक भी कहते हैं ऐसे दुख्द करांती या ओपरेशन फ्लर्ड भारत की उजना है जिससे कि भारत में दूद की कमी इसको दूद दूर किया जाए इसे आप लोग सोईद करांती भी कहते हैं तेरे जनवरी 1970 को इसको शुरुबात की गई थी भारत का राष्टी गान किस ने लिखा बाताईए भारत का राष्टी गान बीजी बर्गिस रविंद नाट टेगोर अरविंद अडिगा वाकिम चिंद चेटल जी तो आप सभी जानते हैं किस के त्वारा लिखा गया भारत का राष्टी गान रविंद नाट टेगोर बंदे मात्रम राष्ट गीत है और राष्ट गान क्या है जनगर्णवर्ण ठीक है चली यंगला कोशन है रविंद नाट टेगोर इसमें भारत में पुर्द गालिन संस्किती कहां पाई जाती है कोची कोड गुवा कोची और यह आप देखेंगे कन्नूर तो यह आप लोगों को देखने को मिलेगा कि कहां एक गुवा में लंबी समय कता है आप देखें गु समद्द तटी हैं 7,8,9,10 पताईए भारत के कितने राज्य समद्द तटी हैं इनसे भी कुश्चन्स पूच लेता है कई बार इसमें आप देखेंगे 9 हैं कितने हैं 9 हैं गुजरात, महाराष्ट, गुवा, करनाटक, केरल, तमिलाडू, आंध्पेदेश, उडिशा, पश् तो आप सबी जानते हीं कि सिरीलंका के नहीं हैं पाग जल्डमब्रू के दोर अलग होता है, इस्थलीय सीमा नहीं लगी हुई है, बंगलादेश से लगी हुई है, मियानमार से लगी हुई है, वूटान से लगी हुई है अंगला कुश्चन है हमारे सामने भारत के समिदान में दिनिष्ट लोगसवा सदसों की संख्या अधिकतम कितनी है 542, 550, 550, 550, 550, 455 पहले देखे आप लोग की 552 हुआ करती थी लेकि 550 बची क्योंकि एंगलो इंडियन का प्रावधान खतम कर दिया गया है और बैसे अभी बरतमार में देखें तो 543 है बरतमार में ठीक है तो यह आप लोग सबा में सदसों की संख्या की बात हो रही है भारती समिधान की कौन सी अनुसूची भारती है भासाओं उसकी मानता संबंदी थे 7-8-8-6 या 5-8 तो आप से जानते हैं कि 8-8 भासा है उना कांगड़ा तो यह उना में होता है कहा होता है उना में होता है किसका बाबा वड़ भाक सींग का तो यह भी याद रखिएगा तो इससे भी क्वेश्टन क्या रहता है कई बार कूछ लेता है आप से क्या कर लेता है कई बार पहुच लेता है चलिए तो आप लोग इसके बारे में भी याद रखिएगा अंगला कोट्शन है हमारे सामने भारत की पहली महला कारचालक कौन थे भारत की पहली महला कारचालक के बारे में आपको बताना है ये थिम्मा वीकाजी टाटा, जॉंसन डे, सैली, सुजैन वियर और रतन भाई पेटिट तो ये आप देखे सुजैन वियर होंगी कौन? सी ओप्षन इसमें आपका बिल्कुल सही रहेगा कौन सा? सी ओप्षन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें ठीक है? तो ये आप लोग याद रखेएगा और इनका जनम पैरिस ठ्रांस में हुआ था और इनकी डेट लंदन में हुई थी भारती ये मोल की थी तो ये आप लोग याद रखेएगा सुजैन आरडी टाटा की नाम से नहीं जानते थे चली ये अंगला कुश्चन है हमारे सामने क्या पूँच रहा है अंगला कुश्चन? भारती राष्टी कॉंग्रेस के उदगाटन सत्के पहले राष्टपती कौन थे? हौमी जे भाबा, आसुतोस मुखर जी, सीवी रमन या सर जे सी बोस तो ये याद रखे आसुतोस मुखर जी थे भारती बिग्यार, कॉंग्रेस के उदगाटन सत्के पहले राष्टपती ये आप लोगों को माल होना चाहिए आसुतोस मुखर जी इनका जनम 29 जून 1864 में हुआ था, कोलकाता में और इनकी डेद 25 माई 1924 में पटना में हुई थी किसमें पटना में हुई थी तो इसमें आपका B ओप्सन होगा अंगला गूप्षेन है हमारे समने निमलिकित में से कौन सा भारत का पहला टेस्ट, डिउ, फरक्नली बच्चा था A ओप्सन कहा रहा है सड सुरू, B दुरगा अगवाल C मेगना, उप्यक्त में से कोई नहीं पहला टेस्ट, टिउ, फरक्नली बच्चा तो ये थे दुरगा अगवाल भारत का पहला टेस्ट, टिउ, बेबी बच्चा कौन था? दुरगा अगवाल तो ये आप लोग ज़रूर याद रखिएगा और इससे कुछना स्कूच लेता है कही बाद भारत का पहला टेस्ट, टिउ, बेबी बनाने वाले डॉक्टर की अगर बात करें डॉक्टर को खोच के बाद इन्होंने आत्मत्या कर ली थी समझ रहे हैं आप लोग तो ऐसा भी रहता है और डॉक्टर सुवास मुकवाद दिया ये पहली बार ये आप देखें सफलता हासल की थी दुरगा, बच्चा का नाम दुरगा और कनूफिरिया अगवाल था है उन्ही का नाम था नाम एक तरह से असली नाम कहाई सकते हैं दुरगा गौवाल, ठिक है चली अंगला कुश्चन है कारयालय में मरने वाले पहले मुकमंत्री कौन थे कारयालय में यानि कि आप कहिए कि इनकी डै इनकी कार्याल कर दोरान और इनकी कारयालय में ही हुई थे तो इन में स्री किष्णय सींग सी एन अन्य दुराई गोबिंद बलपंद या मुहमद यूनोस तो यह आप लोगों को मालू होना चीह है सी एन अन्ना दुरे और यह आपको बतानों इनका कहां कि तमिल्लाडू के लोग पिर यह राजनीता थे मुखमंत्री थे इनका जराम 15 सेप्टमबर 1909 में हुगा था तीन परवरी 1909 में इनकी डैथ हो गई थी तो तमिल्लाडू के बारे में जान लेते हैं क्योंकि तमिल्लाडू के बात हो रही है तो तमिल्लाडू से भी कुश्चन्स तो आपकी परिक्षाओं में पूँचे जात हैं यह दच्छिन भारत में देखने को मिलेगा तमिल्लाडू कहां दच्छिन भारत में और इसकी राध्धानी की एगर हम लोग बात करें तो इसकी राध्धानी कहा है इसकी राध्धानी चेंड़ी है यहां विधान सभा में 235 सीट है राज सभा में 18 सीट है लोग सभा मे के नीचे किस पहली भारती फिल्म की सूटिंग की गई थी आलम आरा उन्दो मटीना के थे राजा हर्शिंद और उप्यक्त में से कोई नहीं वदाइए इसमें क्या लगाओगे आप लोग इसमें आप लोग लगाओगे अंदे मटीना के थे बी ओक्षन बिल्कुल सही है ठीक है चलिए अंगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं निमलिकित भारतीयों में से किस ने मोटर साइकल पर विस्टो वरमर किया था मोटर साइकल पर मोटर साइकल से या मोटर साइकल पर कर्णल जतेंदर कुमार बजाज सिबनात मजूमदार जगनातन स्री निवास रागवन या भारदवाज दयाला तो याद रखे भारदवाज दयाला होंगे इन्होंने मोटर साइकल से विस्टो वरमर किया था समझ सकते हैं आप लोग और इस सक्सने आप देखें 18 महीने में घुम लिये थे असोल है देश तो यह भी याद रखेएगा इनके बारे में डी ऑप्सन ठीक होगा इसके पीडियेप आपको बता तो टेलीगरम पर डाल दिये वहां से डाउनलोड कर लेंगे तो मुझे लगता है और अच्छे तरह स आप लोग समाझ पाएंगे से पितम भालती है जिसे मिश्टर यूनिवर्स से सम्मानित किया गया था यह ओप्सन कह रहा है आयरें बेड रोहित खाडवाल और एज एज एस यदू मनोहर रईज बताईए तो मनोहर रईज होंगे जरूर याद रखियेगा मनोहर रईज या एज टिक है तो यह आप लोग जरूर याद रखियेगा मनोहर आईज भी बोलते हैं क्या बोलते है आईज भी बोलते हैं चलिए आँगे चलते हैं अगला कुश्य ने भारत में ससक्ट बलों का सरोच सेनापती कोन होता है। बषांपती लिए ठोड़ा बताता रहा हूँ दो अगर आप देखिए औपसंस सही हैं है। एक ही तरह के दिये गए तो अगर C भी लगाओगे तब भी आपका सही होगा D लगाओगे तब भी सही होगा तो यह आप लोग जरूर आद रखा करिएगा तो राश्ट्पती के बारे में भी आप लोगों को मालू होना चीवर राश्ट्पती भी राश्ट्पती का चुनाओ किस तरह से होता है राश्ट्पती का चुनाओ जो आपकी बिधायक होते है ना लोकसवा सदस होते है ना और राजसवा सदस इनके जो निरवाचे सदस होते है वही भाग लेते हैं मनुनीत बात नहीं लेते हैं ये भी आप पिथम महला मुख मंत्री और आचार रामचंद सुकल हिंदी गद्य के पिथम लेका स्रीमती सरोजिनी नाइडू पिथम महला राजपाल तो आप सभी जानते हैं कि स्रीमती सरोजिनी नाइडू उत्तरपदेश की महल उत्तरपदेश से पहली बारे विधा क्या महला राजपा की बात होती है तो स्रीमती सरोजनी नाइडू की होती है आचा रामचंद सोकल हिंदी गद्र के पितम लेका थे बिल्कुत सही है सुचेता के प्लानी यह आप देखें पितम महला मुकमंत्री थी यह उत्परपदेश की थी लेकिन आपको बता दूं गलत जोड़ा पूचा है तो इसमें ए उप्सन लगाएंगा आप लो कार नेलिया सौरा बजी पितम महला खिलाडी नहीं थी ठीक है ए उप्सन होगा इसमाद व्यास नदी व्यास नदी के उद्गम इस्थान का क्या नाम है पारवती फेज गाजा व्यास कुंड व्यास नदी की बात हो रही है तो य एक महत्पूर नदी है पंजाब हमाले में बहिने बाली एक प्रमुख नदी है इसकी लंबाई 460 किलोमीटर पंजाब की पांच प्रमुख नदियों में से एक है और इसका उलिक के वल रिगवैद में ही में एक बार मिलता है तो यह भी आप लो जा रखिएगा किस गिरी नदी का उद्गम इस्थान किस जिले में है गिरी नदी का यह आपको बता दूँ सिर्मौर सिम्ला विलासफौर किनौर तो याद रखिए सिम्ला में है कहा है सिम्ला में हिमाचल पिदिस में बहने वाली यह गंगा है गिरी गंगा गिरी नदी या गिरी गंगा के हमारे सामने हैं भारतिये परेटं दिवस हर वर्स कब मनाते हैं परेटं दिवस की बात हो रही है कब मनाया जाता है तो आप देखेंगे 25 जन्मरी 25 मार्च 26 सेप्टमबर 27 जून तो 25 जन्मरी को आप भारती परेटन दिवस की रूम में मनाते हैं हर साल मनाते हैं और आप सभी जानते हैं कि भारत की परेटन इस्थलों का आप देखें कि हमारी अर्ध विवस्ता में जीडीपे में एक बड़ा योगदान है लोग हमारे यहां गूमने आते हैं आप देखते हैं उससे कई लोगों को रोजगार भी मिलता है तो इसमें यह option होगा पिरवासी भारती दिवस हर साल कब मनाया जाता है गांधीजी आप सभी जानते हैं कि दच्षड अफीका से इसी दिन लौटे थे भारत और उसी उन्हीं की याद में एक दर Sorus से मनाया जाता है तो यह आप लोग छोटी छोटी बाते हैं, इन्हें भी याद रखेएगा, आप लोग questions बन जाता है, 1915 में इसी दिन महत्मा गांधी महान प्रवासी दचरफीका से भारत लोटे थे, देख्या, अंगला question है हमारे समने, भारत में मिसन इन धनोस अभियान सम्मदित है, किस से? मदू मे के पिती जागरूपता, बच्चों के टीका करन से, अंधापन निबारन से, गरबती महलाओं के होसन से, किस सम्मदित है? तो यह आप से भी जानते हैं कि बच्चों के टीका करन से, B option बिलकुल सही है, मिसन इंद धनोस अभियान, तो इसमें क्या लगाँगे? B option, और 2014 में लॉंच किया गया था, आपको मालू होगा, ठीक है? केंद्रिय स्वास्त मंतरा लाइका के द्वारा, भारत सरकार की संपता योजना, किस से सम्मदित है? सिचाईचेट, गरामीड बैंकें, खाद पिसंसकंड, BPL परिवारों के लिए बीमा से, खाद संपता यो कासी समुद्री पिसंसकंड और खाद पिसंसकंड सब वहों का विकास किया जाए, ठीक है? चलिए अंगला कुछन है, भारती नेपोलियन की उपाधी किस से दी गई थी? चंदगुप्त मों, समुद्दगुप्त, चंदगुप्त पिथम, और यह आप देखी, कईवार में से कौन सा? भारत का पहला परमाडू रियक्टर है, अफसरा, एक तारा, भारत, सौरू, तो यह आप जाईए, अफसरा, भारत का पहला मा परमाडू रियक्टर की बात हो रही है, यह कौन सा है? और अफसरा, यह आप देखेंगे, परमाडू यूग में 4 अगस्त 1956 में समय परवेश किया था, जब देश के पहलू परमाडू रियक्टर अफसरा का सुभारम किया गया था, तो इसके पारे में याद रखिए गया, यह आप्शन बिल्कुल सही होगा, गुजरात इस्थापना दिवस कम मनाया जाता है, गुजरात इस्थापना दिवस कम मनाते है एक मार्च, एक माई, एक जुलाई, या आप देखेंगे कि आपका एक जनवरी है, तो आप सभी जानते हैं कि एक माई को मनाया जाता है, गुजरात, एक माई 1960 में गुजरात बनाये गया था ना, इसकी राजधानी गांधी नगर है, और विधान सभा सीटें 180 हैं, राज्य सभा में 11 सीट हैं, लोग सभा में आपकी 26 सीट हैं, तो यह भी याद रखेगा आप लोग, इसमें क्या लगाओगे, एक माई, ठीक है, बी ओप्सन, भारती रेल परिवहन दिवस कम मनाया जाता है, भारती रेल भी परिवहन दिवस कम मनाते हैं, एक 16 अपरेल, 10 अपरेल, 13 अपरेल, 23 अपरेल, 19 अपरेल, बादा ये, भारती रेल परिवहन दिवस, आपका 16 अपरेल को मनाया जाता है, कब 16 अपरेल को, आपको मालू होगा कि 1823 में 16 अपरेल को, भारत में पहली यात्री टेन, रेल आप सभी को मालू होगा, बंबई से ठानी के बीच चलाई गई थ तो इसमें आप लोग ए ओप्सन बिल्कु सही रहेगा, आपका, एक कुश्टन्स भी कई बार पूछ लेता है, भारत की पहली पूर्ण कालिक वित्मंत्री कौन बनी थी, भारत की पूर्ण कालिक वित्मंत्री की बात हो रही है, तो कल्फित देशाई, निर्मला सीता रमन, हर्मन पीत को और सुस्तमा सोराज, तो निर्मला सीता रमन, भी ओप्सन आपका, बिल्कु सही है, भारत की किन दो राज्यों में थोरियम परियाप्त मात्रा में पाया जाता है, केरल तमिलाडू, केरल राजिस्तान, या आप दे केरल बा उडिसा और केरल बा आंध्पेदेश, तो केरल राजिस्तान में आप देखने को मिलेगा, भी ओप्सन आपका, बिल्कु सही है, कौन सा भी ओप्सन, निर्मलेकित में से भारत में कौन सा, इस्थान केसर के उत पादन के लिए पर सिद्ध है, असम, जब्मू कस्मी में घाल है, और सिक्किम, तो आप सभी जानते हैं, जब्मू कस्मीर, भी ओप्सन सही है, भारत की अनवान निकोवार, दुईप की समुद्री सीमा किसके साथ लगती है, थाइलेंड इंडोनेसिया, थाइलेंड स्री लंका, इंडोनेसिया, थाइलेंड स्री लंका, और आप आप देखेंगे थाइलेंड तो यह आप देखेंगे आप थाइलेंड इंडोनेसी आगे साथ ए ओप्सन बिल्कुल सही है क्या है ए ओप्सन बिल्कुल सही है आपका अंगला कुछन है हमारे सामने भारतिय मानक समयरेखा समयरेखा कि सक्षांस पर निश्चित किया गया है दे तो यह भी आप लो याद रखेगा इसे questions कई बार पूंच लेता है अंगला question है भारत का पहला बहुत देशी है नदी घाटी प्रोजेक्ट कब लौंच हुआ था भारत का पहला बहुत देशी नदी घाटी प्रोजेक्ट यह कब हुआ था यह आप देखो बता दूं 1948 में, 1959 में, 1953 में, 1956 में तो 1948 में दामोदर घाटी परिवजन सुतंत भारत का पहला बहुत देशी है नदी घाटी प्रोजेक्ट था दामोदर घाटी कॉर्पोरेशन की स्थापना साथ जुलाई 1948 को की गई थी और आप सभी को एक और बात बता देता हूँ देखी क्या रहेगा कि जो बहुत देशी है कहने का मतलब होता है कि एक से जानदा उसके हुद देश है समझ रहे आप तो यह भी याद रखिएगा अंगला कुश्चन है भारत सरकार ने पहली राष्टी बन नीती कब जारी की थी राष्टी है बन नीती की बात हो रही है 1948, 1952, 1962, 1962, 1968 तो यह आप देखेंगे भारत की पहली बन नीती 1952 में कब 1952 में भी ओप्शन बिलकुल सही है देखें वर्स 1894 में देश की पहली राष्टी बन नीती गोश्चित की गई थी जो वेटेश ने अंतन को जंगली छेत में मजबूत करती थी लेकिन सोतंद भारत की पहली बन नीती आप देखेंगे 1952 में अपनाई गई थी यह भी आप लोग याद रखिएगा सिंबल वाड़ा राष्टी उद्यान भारत की किस राज्य में सते थे बदाईए हिमाचल पिदेश जारगन उड़ी सामद पिदेश तो यह आपको मालू होना चाहिए कि हिमाचल पिदेश में है क्या है हिमाचल पिदेश में ए ओप्सन विल्कुल सही है भारत में मुगा मुगा रेसम किस एक मात राज्य द्वारा उत्पादित होता है विहार असम या पच्छे मंगाल उड़ी सा तो यह आप देखेंगे असम के द्वारा किस के द्वारा वी ऑप्सन सही रहेगा असम के द्वारा ठीक है भारतिय वरानी चैन्नई, अमरावती, हैदराबाद, तो यह आपको देखने को मिलेगा, कहा है, हैदराबाद में, हैदराबाद में, तेलंगाना में, ठीक है, यह जरूर आप लोग याद रखिएगा, तेलंगाना के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि नया राज ज सीत हैं बिदान परिशत में 40 सीत हैं राज़सबा में साथ सीत हैं लोक्सबा में चलिए अंगले कुश्टिन की तरफ बढ़ते हैं भारत स्टार्च केमिकल लिमिटेट की स्थापना यमना नगर में कब हुई थी? भारती स्टार्च केमिकल लिमिटेट की स्थापना कब हुई थी? यह आप देखेंगे कब हुई थी? हर्याणा में देखने को मिलेगा यह 1929 1932, 1939, 1949 तो 1939 में हुई थी इसकी इस्तावना, ठीक है C option बिल्कुल सही है इसका भारत में एक मात मट मेला ज्वाला मुखी किस इस्थान पर है मट मेला ज्वाला मुखी की बात हो रही है बताईए वेरन द्वीप, कार निकोबार हेवलोग द्वीप, बारा टांग द्वीप तो यह बारा टांग द्वीप D option बिल्कुल सही है क्या है, बिल्कुल सही है यह बारा टांग द्वीप, अंडवान निकोबार दूपसमू की राध्धानी पोर्ड विलिया से 100 km दोर देखने को मिलेगा ठीक है बारा टांग भी बोलते हैं बार टाग भी बोलते हैं चली यह आंगे चलते हैं अंगला कुश्यन है कैयाल नामक भौगलिक सरच्चना भारत में किस राज़े में पाई जाती है महराश्च, किरल, तमिलारू, करनाट तो ये केरल में आपको देखने को मुलेगी कयाल नामक भोगोलिक सर्जश्चना ये आपको केरल में देखने को मुलेगी कहां? केरल मे और ये मचली पकडने और अंतर देशी ये परिवान के लिए काफी उपयोगी होता है और परसिद नहरू ट्राफी पुन्ना मदा कयाल में आई जित की जाती है अंगला कुश्टन है हमारे सामने भारत की सरवाधीक सीमा किस देश के साथ लगती है चाइना बंगलादेश नेपाल और पाकिस्तान तो ये आपको बता चुका हूँ बैसे भी तो ये बंगलादेश के साथ लगती है बी ऑप्सन आपका बिल्कुश सही है भारत में नून मती नमकिस्तान किस लिए पिसिद्ध है पैटॉलियम कागज उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् हिमाचल पिदेश उत्तराकंड जम्मू कस्मीर गुजरात तो यह आपको हिमाचल पिदेश में देखने को मिलेगा गर्म जल का कुंड भारत का 60% नमक किस राज़ द्वारा उत्पादित किया गाता है उडिसा गुजरात महाराश राजितान तो आप सभी जानते हैं गुजरा पिदेश को पूर्ण राज़ का दर्जा कब दिया गया था अरण चल पिदेश को पूर्ण राज़ का दर्जा 86-86, 1987-1988 और 1985 तो आप सभी जानते हैं कि 1987 में 20 फरवरी 1987 को भी आप्सन विल्कु सही है यहां 60 सीटे हैं विदान सभा में इटा नगर इसकी रादधानी है एक सीट राज़ सभा में है दो सीटे यहां लोक सभा में है और आप सभी जानती हैं कि अरणा चल पिदेश की सीमा आपकी है भूटान से लगती है चाइना से लगती है और आप देखेंगे मियानमार से भी इसकी सीमा लगती है ठीक है तो ये भी आप लो याद रखिएगा बनिहाल दर्रा भारत की किस राज्य में इस्ते थे हिमाचल पर दिस उत्तराकंड सिक्किम जम्मू कस्मीर तो यह आपको जम्मू कस्मीर में देखने को मिलेगा जहां जम्मू कस्मीर में D option आपका बिल्कुल सही है भारत में कुएर उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् जो कि 7 लाग से अधिक कामगारों को जीविक का पिजान करता है, जिसमें अधिकांस महिलाएं ही होती है। बताईए, यह आपको हर्याणा में देखने को मिलेगा, कहां भी ओप्सन है, बिल्कुल सही हर्याणा में, ठीक है, तो यह भी आप लोग सौनीपत हर्याणा, 2006 में इसे स्थापना की गई थी, ठीक है, हर्याणा की बात होती है, तो हर्याणा के बारे में बता देता हूँ कुछ पॉइंट, चंडीगर इसकी राजधानी है हर्याणा की, है या नहीं है, और आप देखेंगे कि यहाँ, आपको एक नवंबर 1966 में इसे राजध बनाये गया था, 90 सीटे विधान सभाव हैं, राजधान सभाव में 5 सीटे हैं, लोग सभाव में 10 सीटे हैं आपकी, गुरू सिखर चोटी किस राजध में देखने को मिलेगी, गुरू सिखर केरल हर्यानप व्यार राजस्थान, गुरू सिखर चोटी आपकी राजस्थान में ही देखने को मिलेगी, D option बिलको सही है परवत की चोटी परवने इस मंदिर की सांती दिल्स को छूती है यह आप देखेंगे यह राजस्थान में देखने को मिलेगी गुरू से कर यहां बैद साला भी देखने को मिलेगी 1722 मीटर है इसकी उचाई समुद तल से भारत में अनमार भारत में अनमार friendship रोड भारत के किस राज जिसको मियारबार से जोड़ती है मणिपूर, मेगाले, नागालेंड यह फिर आप देखेंगे कि आपका आपका असम तो आप सभी जानती है कि मणिपूर यह option बिलकुल सही है भारती बन अनुसंधान संस्थान की बात होने लगती है अंगला question क्या पूच रहा है भारती है बन अनुसंधान संस्थान किस राज स्थान पर है यह आपको बता दू कहां है दिल्ली, देहरादून, लखनौ, गाजियावाद तो यह देहरादून में देखने को मिलेगा कहां? देहरादून में देखने को मिलेगा अंगला question है अरा अवली अरा अमराबती जलास है भारत की किस राश्टी उद्ध्यान में इस्तित है कौन सा? अमरावती जलास है भारत की किस राष्टी उद्ध्यान में है यह आपको देखने को मिलेगा कहा तमिल लाडू में है आपका कौन सा इंद्रा गांधी बन्न जीप अभ्यारन इसी में देखने को आपको मिलेगा तो इसमें आपका C ओप्सन विल्गल सही रहेगा ठीक है तो इ भारत की किस जल्पेपात भारत की किस राज में है यह आंध्रपदी स्ते लगाना तमिल लाडू या करनाटक तो यह आप देखें करनाटक में देखने को मिलेगा D option सही है क्या है D option बिल्कुल सही है यह करनाटक भार चुक्की पर बैंगलोर से आपको 130 किलोमीटर देखने क तरह से भार चुक्की यह किस नदी पर है यह और बता दीजी आफ लो बताईए एक क्विश्चन कई बार पहुच लेता है तो यह आपकी करनाटक में देखने को मिलेगा किस नदी पर बताईए कुछ भारत के आदे कि तमाम क्या रहेंगे तमाम इसके वो हैं क्या है जल पर बात इस तरह के तो आप लोग बताईएगा भार चुक्की जल पर बात किस पर है किस नदी पर है भारत में अदिकतर किस पिकार के बन पाये जाते हैं? सवाना, मरूस्थली बन, भूमद्रेखिया, जलवायू सथाबाहर बन और आपका सी कह रहा है कि आपका ऊच्ण कटी बन बन बरसा बन उष्ण कटी बन दिये पढ़ण पाती बन तो उष्ण कटी बन दिये पढ़ण पाती बन पाये जाते हैं तो ये वह आप लो याद रखिएगा अंगला कुशन है हमारे सामने भारत भूमद रेखा के उतर में किस अक्छांस की भी चेस्तित है भारत की अक्छांथी विस्तार पूँछ रहा है आप से 60 डिगरी 4 से लिकर 49 6 6 डिगरी 7 से लिकर 36 36 60 डिगरी 4 से लिकर 40 डिगरी 6 और 8 डिगरी 4 से लिकर 37 दिगरी 6 तो आपका ड. आपसन बिलकुल सही होगा यह आप देखेंगी कि 84 से 376 आप लोग जिस तरह से याद हो सके आप लोग याद रखेंगा इससे questions पूंचे जाते हैं क्या होते हैं पूंचे जाएंगे D option बिल्कुत सही है काचिन पहाडियां भारत की किस देश किस देश के साथ सीमा करने धारन करती है म्यानमार काचिन पहाडियां म्यानमार नेपाल चाइना और भूटान तो बताईए इसमें ए म्यानमार में देखने को मिलेगी ए उप्सन बिल्कुत सही है काचिन पहाडियां ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं हम लोग निमलिकित मैंसे भारत के किसराजी की सीमा म्यानमार से नहीं लगती है और आपने देखा है कि पीछे हम लोग बता चुके हैं अगर आपको याद होगा तो आप लोग बता पाएंगे या भारत का मैंप आप लोगों को याद होगा तब भी बता पाएंगे मरीपुर नेपा मरीपुर नागलेंड असम अरुनाचल पिदेश तो क्या पूँच रहा है मियानमार से नहीं लगती है तो आप सभी जानते ही कि आपकी मिजोरम की लगती है मरीपुर की लगती है नागलेंड की लगती है अरुनाचल पिदेश की लगती है यह आप लोग याद रखियेगा सभी राज्यों की मालवा पठार किस राज्य का हिस्सा नहीं है गुजरात, महराष्ट, मद्वदेश, राजिस्थान तो यह महराष्ट का नहीं है, वाकी तीनों का है अंगला है भारत की इस्थालाक्ति मानचित किस संगटन की दुवारा बनाए जाते हैं भारती सरवेक्षन, भारती भोगोलिक सरवेक्षन भारती भोगोलिक सरवेक्षन, उप्युक्त में से कोई नहीं तो भारती ये सरवेक्षन आप लोगों ने सुना होगा और ये आप देखें, 1767 में इसकी इस्थापना हुई थी और इसका headquarter देहरा दून में देखने को मिलेगा तो इसमें आप लोग B option बिल्कुल सही लगाएंगे, ठीक है? भारत में boxside का सरवाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? बताएए जारकंड, राजिस्थान, करनाटक, उडिसा तो वोकसाइड का सरवाधिक उत्पादन उडिसा में होता है D option बिल्कुल सही है भारत की पहली uranium ख़दान किस सहस्तान पर है? तुमाला पले पिछली दल भूम जादू गोडा तो यह आपको जादू गोडा देखने को मिलेगा कहां? जादू गोडा तो यह आप लोग जरूर याद रखी uranium की खान है ठीक है? जारकंड आप लोग देखेंगे जादू गोडा जारकंड में देखने को मिलेगा अंगला question है हमारे साब ने ताबो मट किस राज्य में इस्तित है? ताबो मट हिमाचल पिदेश, जम्मू कसमी, सिक्किम, अवनाचल पिदेश यह आपको हिमाचल पिदेश में देखने को मिलेगा कहां? हिमाचल पिदेश में देखने को मिलेगा भारत के हिमाचल पिदेश के लाहौल और सम, पेरती जिले में इस्तित एक बस्ति है, तामबो टीक ayudar अंगला के शहने सरवती पर youznा किस राज में इस्तित है सरवती पर youynा करणाटक में है सरवती पर youynा करणाटक आंधविदेश, तमिल्राडू तो यह करनाटक में देखने कुम लेगा स्तरावती नदी पर है ठीक है तो यह भी आप लो याद रखेगा करनाटक जल विद्धुत या जल विद्धुत परिजना करनाटक राज़ में गैस उपपा जोग पिरपात परवे ठीक है भारत का सबसे वड़ा होकी उत्पादक, कौफी उत्पादक राज कौन सा है? कौफी उत्पादक ना कि होकी तो आप देखेंगे कि आंधिपदेश करनाटक केरल तमिल नाडू भारत का सबसे कौफी उत्पादक राज करनाटक है क्या है? करनाटक है तो इसमें आपका B option बिल्कुल सही रहेगा सिव रमन सम्ती की सिपारिस की आधारब और निमलिकित में से किसकी स्थापना हुई थी N E F T की सड़िवी की और आप देखेंगे कि C B D T की या नावाड की तो आप सभी को मालू होना चाहिए किसकी हुई थी ये आप देखेंगे नावाड की हुई थी किसकी नावाड की हुई थी और आपको बता दूँ नावाड के बारे में कुछ पॉइंट हूँच लेता है कई बारे National Bank of Agriculture and Rural Development की बात हो रही है 12 जो जुलाई 1982 में इसकी स्थापना हुई थी मॉंबई में इसका हेड क्वाटर आपको देखने को मिलेगा तो D option आपका बिल्कुल सहर समुद्री उत्पाद निर्याद विकास पराधी करण की स्थापना का हुई 1972 में 1978 में, 1976 में, 1970 में किसकी समुद्री उत्पाद निर्याद विकास पराधी करण की इसे आप लोग सौट में MP EDA भी कहते हैं तो 24 अगस्त 1902 में हुई थी इसकी 24 अगस्त 1972 में तो आप लोग इसे जरूर याद रखिएगा ये option बिल्कुल सही रहेगा भारतिय स्थेट बैंक की सहाई कंपनियों का राष्टी करण कब हुआ था 1956, 1969 भारतिय स्थेट बैंक की सहाई कंपनियों का राष्टी करण कब हुआ था 1969 और भारतिय स्थेट बैंक की बात करें तो इससे भी questions कई बार पूँच लेता है तो आप देखेंगे कि SBI की सापना 1 जुलाई 1905 में हुआ था मुंबाई में इसका ठीक है ये भी याद रखेगा अंगला question है मारा क्या बूच रहा है एक कहरा है कि सुनहरी करांती निमलेखित में से किसे संबंदित थी एक तरह से राष्टी बागवानी मिसन स्वक्षे कोईला प्रोधगियों पर राष्टी मिसन राष्टी वास मिसन और राष्टी ये सोलर मिसन तो सुनहरी करांती की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि राष्टी ये भागवानी मिसन से संबंदित है कौन से? सुनहरी करांती इस तरह के questions भी पूच लेता है और आप देखेंगे करांती से तातपर होता है उत्पादन के उत्पादन में आप विद्यासित और भारी विद्धी हो भारत में 1991 से संबंदित के बीच की अउधी को सुनहरी करांती कहा जाता है जो फलों, सहद और भागवानी उत्पादन के में अभूतपूर विद्धी और स्थाई विद्धी पर केंदेथ है अंगला कुशन है हमारे सामने भारत में किस उध्दोगेक नीती वक्तब में पहली बार छोटी काईओं को परिभासित किया गया उध्दोगेक नीती वक्तब उननीसो त्याट्तर उद्धोगेक नीती वक्तब 1970 या नई उद्धोगेक लाइसेंस नीती 1970 तो इससे आपको बताना है भारत में उद्धोगेक नीती वक्तब पहली बार छोटी काईयों को परिभासित यह उद्धोगेक नीती वक्तब 1970 में तो यह भी याद रखीएगा अंगला कुशन ने भारत में उद्धोगिक लाइसेंस आखिरकार कब खतम की गई थी कुछ खोड़कर आप देखें 1975-1980-1986-1991 अंगला कुशन है हमारे समने निमली कितमे से किस उद्ध्योग में कुछ चाइल्ड और प्रोटेक्शन कहा जाता ह चाइल्ड और प्रोटेक्शन कहा जाता है अंगला कुशन है हमारे समने निमली कितमे से कौन सब्भारत में आर्थी कूफिया परिशत की अध्यक्षता कौन करते हैं गवर्नर पिधान मंत्री और राष्पती तितमंत्री तो यह आप से भी जानती है कि वितमंत्री ही करेंगे डी ओप्षन पिल्कुल सही असमें आप देखेंगे भारत में सारभॉमिक सेवा दायत निधी की स्थापना भारत सरकार की किस विवाग के अंतरकत हुई है दूर संचार विवाग आर्थिक मामलों के विवाग उद्दोकिक नीती और संबर्धन विवाग और भोगता मामलों के विवाग बताईए इसमें क्या लगाओगे सारभॉमिक सेवा दायत दिल निधी की स्थापना भारसरगा की किस विभाग के अंतरगत हुई है, तो यह आप देखें कि दूर संचार विभाग, ए ओप्षन बिल्कु सही रहेगा असमें, कौन सा ए ओप्षन? नेशनल अप्टिकल फाइबर नेटवर्ग, निमलिखित, मैंसे किस के लिए ब्राड बेंड कनेक्टिव दान करेगा, ग्राम पंचायत, पंचायत सम्थी, नगर पालिका, नगर निगव, तो यह आप देखें, ग्राम पंचायत, ए ओप्षन बिल्कु सही है, क्या है, ए ओप रुपया विणमय दर किस पर निर्भा करती है, बताये, भाध मैं डौलर रुपया विणमय दर किस पर निर्भा करती है, मांग आप फूरती पर, RBI कि मदरिक नेटी पर, सरकारी नियंदर पर इन मेंसे कोई नही, तो मांग आपूरती पर, संदुलन पर, यह ओप्षन बिल सब्सक्राइब तो निस सो आनवे में तो निस सो आनवे में चाहो निस सो आनवे में सी ओप्शन आपका विल्कुल ठीक है वीज वीज पसल भीमा योजना के सभीत्य वर्स में शुरू की गई थी यह आप देखेंगी कि उनिस सो निन्यानवे सन दोहजार सन दोहजार दोहजार एक दोहजार एक तो दोहजार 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 तो याद रखें उनिस सो निन्यानवे सन दोहजार यह ओप्शन बिल्कुल सही है आप देखेंगे नेमलेकित में से किस कानून को भारत का ब्यापारी कानून कहा जाता है टौट कानून अनुबंद कानून या अबदी की संपत्ती कानून या अबदी की मजदूरी कानून तो यह आप देखेंगे अनुबंद कानून को ब्यापारी कानून कहा जाता है किस कानून को भारत का ब्यापरिक कानून का जाता है अनुबंद कानून को चलिए यह अंगला कॉशन है हमारे सामने भारत में तेल की कीमितों का निधारन कौन करता है पैटॉलियम बंताराल, तेल कंपनिया, राज सरकारे, भारत सरकार तो ये तेल कंपनिया करती है और उसके बाद आपने देखा होगा सरकारें अपनी तरफ से टेक्स लगाती रहती हैं तो और महगा हो जाता है अंगला कुशन है नियुन्तम मजदूरी अधिनियम कब पारिद हुआ था लेकिन आप देखें पारिद बहुत पहले लागू बहुत चुका था लेकिन आप देखें इसका जमीनी इस्तर पर कोई प्रभाव पढ़े तब तो 1950-1947-1975 तो यह आप देखें 1948 में कि कम से कम इतनी नियुन्तम मजदूरी तो दी जानी चाहिए लेकिन कानून हो चुकता है आचुका है लेकिन फिर भी आप देखें कि इसके प्रभाव अब देखें जमीनी इस्तर पर जब तक उसका प्रभाव नहीं देखा जाता है तब को इस तरह के कानून का कोई मतलब नहीं है परिवार नेयोजन वीमा योजना कब लॉंच होई है 2004-2007-2009-2005 तो यह 2005 में है परिवार नेयोजन वीमा योजना 2005 में है अंगला कुशन है हम नेम लिखित में से कौन मेशिवल फंड कुन भी नेमित करता है से भी, SBI, RBI इन में से कोई नहीं किसकी पूँच रहा है तो इसमें कौन करता है से भी करता है सेकॉर्टी एंड एक्सचेंज वर्ड ऑफ इंडिया इसकी इसता आपना आप देखेंगे 12 अपरेल 1992 में कुई थी इसका हेड़कॉर्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा और अगर हम लोग वहीं SVI की बात करें तो State Bank of India की बात हो रही है तो इसकी इसता आपना एक जुलाई कभी थी एक जुलाई उननीस अपचपन में मुंबई में इसका हेड़कॉर्टर देखने को मिलेगा और वी आपरेल 1935 में इसका हेड़कॉर्टर मुंबई में आपको देखने को मिलेगा एक परेल 1935 यह चोटी चोटी बाते हैं नहीं भी याद रखा करिये हैं नेमलिकित में से कौन सा सब्स आमतोर पर भारत के बजट से जुड़ा नहीं है बजट से जुड़ा नहीं है कठोल बजट लिंग बजट सकल बजटी है समलतन पईडाम बजट तो यह आप देखें कि बाकी तो जुड़ी हुए हैं लेकिन कठोल बजट नहीं जुड़ा हुआ है आप देखते हैं कि घर परिवार चलाने के लिए जिस तरह से पैसी की जरूरत पढ़ती है उसी तरह आद देखें सरकार भी चलती है तो उसके लिए बजट पेस होता है तो उसी की बात हो रही है चलि अंगले कुश्चन की तरह बढ़ते हैं अंगला कुश्चन पूछ रहा है हवाला लेंदेन भारत में किस से अधिनियम के इंतरगत बंध है फेरा AFR, BMA, AFS, AP, PEMA तो किसके इंतरगत? PEMA के इंतरगत किसके इंतरगत? PEMA Foreign Exchange Management Act 1999 इसमें आप लोग D लगाएंगे क्या लगाँग? D option तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा अंगला है भारत का पहला भारत का पहला विशेस आर्थिक चित कहा है? सूरत में, इंदौर में, जैपुर में या अहमदाबाद में बताईए यह आप देखेंगे इंदौर में देखने को मिलेगा और भारत पहला इसी आई देश है जितने निर्याद को बढ़ावा देने के लिए 1965 में कंडला में एक विशेस चित की भी इस्थाप ना की थी तो यह भी याद रखेगा इंदौर लगाओ के इसमें विशेस आर्थिक चित की बात करें देखिए तो उसकी अलगी बात है अगर विशेस आर्थिक चित की बात होती है तो याद रखेगा 1965 में पहला निर्याद पर संसकर्ण चित 1965 में कंडला गुजरात में हुगा था तो इस तरह के कुफश्यंस भी कही बार कुंच लेता है वियाफारी का आर्थिक समिति TERC की स्थापना अध्यक्षेक कान करता है अध्यापन करता है इसमें पेदर मंत्री बित सची बित मंत्री या हुग आडिज मंत्री तो यह करते हैं बित मंत्री साहब तो वित्त मंत्री साब व्यापार आर्थिक संबंध नीती अन देशनों के साथ हमारे आर्थिक संबंधों के विस्तार कर्चे संचालन मापलों को एक संबंभि यमसंकालिक ढंक से विक्सित करने के लिए एक संस्तागर सत्तन्त है और 3 मई 2005 में get it की गई थी तो भी याद रखेगा इसके बारे में बित्त मंत्री होंगे तो राष्टी निवेस राष्टी निवेस निधी की स्थापना कवी 2002 2004, 2005, 2007 तो राष्टी निवेस निधी की बात हो रही है 2005 में 2005 में ठीक है फर्वरी 2005 में मुंबई हैड क्वार्टर देखने को मिलेगा इसका कहां मुंबई बें तो यह पी कुछन से याद रखेएगा अंगला question है नोही के लिए आई जहना किस पिदेश में है यह आसम में देखने को मिलेगा या केरल में या मेघाला में मरीपुर में बताईए यह कहां देखने को मिलेगा यह आपको मेघाला में देखने को मिलेगा कहां मेघाला में और एक और मेगालाई के वारे में कुछ बता देते है सबसे जानदा बरसा होती है मेगालाई में मासिन रामा आप लोग उने सुना है इसकी रादधानी मेगालाई की क्या है? सिलोंग क्या है? सिलोंग यहां विदान सभा में 60 सीट है अधरा सभा में एक सीट है, लोग सभा में, दो सीट है आपकी, कितनी, दो सीट है, तो यह भी याद रुखिएगा आप लोग, केरल में, सब्रीमाला के लिए समर्पित एक पिसेद जगह है, ऐपन, मुधपन, कोट्लें लेंगेस, और अईनार, यह आप देखेंगे, कहा है, अगला कुशेशन है हमारे सामने है, ये अपन, आप देखें सबनीमाला के लिए समर्पित एक पिसद्यवरिक सबनीमाला मंदिर काफी विवाद में भी रहा था, महलाओं को यहाँ रोका जाता था, पर आपने देखा है अदलत ने इस पर फैसला भी दिया था, चली अगला बालत में खाद्य सुरक्षा मानक अधीनियम का पारित हुआ तो आप सभी जानते ही कि 2006 में खाद्य सुरक्षा मानक अधीनियम 2006 आया हुआ था भी options है खाद्य से समंद्य विदियों को समिकित करने और खाद्य पतारतों के लिए बिज्ञानादेलिक मानक अधि कतित करने त elabor उसके विनिर्मार भंडारण वितरन पिक्रे और आयात को we निएमित करने के लिए भालतिय खादु सुरक्षा मानक प्रादीकन के स्थापना करने के लिए एक तरह से इसके किया गया था फेडरल रिजर बैंक और अमेरिका, भारती रिजर बैंक, अंतराष्टी मुद्रिक कोस या वर्ल बैंक, इस तरह के संगटनों से भी कई बार कुश्चन्स पूच लेता है आपका, तो ये अंतराष्टी मुद्रा, मुद्रिक कोस, यानि किसी ओप्सनर बिल्कु सही होगा, फ था आपना कि हम लोग बात करें तो जलाई 1944 में हुगा था, और इसका हेड़कोर्टर आपको कहां देखने को मिलेगा, बताइए, ये आप लोगों से कुश्चन्स है, क्या है, इंटरनेशनल मुर्नेटरी फंड, इस तरह के कुश्चन्स देखिए, संगटनों से आपकी पर वसिंटन, डे-सी में, और आप देखेंगे कि इसकी स्थाफना की बात होती है, कबकी, मौनेटरी, इंटरनेशनल मौनेटरी फंड, इसकी स्थाफना हुई थी अगकी 27 दिसंबर 1945 में, और वहीं विसर बैंक की बात हो रही है, यहां उल्लेक हुआ है, वर्ल्ड बैंक के बा पालिस में स्थाफना हुई थी, इसका हेड़क्वाटर वसिंटन, डी-सी, यह ऐसे में आपको देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में भी यादी रखिएगा आप, ठीक है, अंगला कुशन है हमारे सामने, निमलिखित समिती में से कौन सी त्री इस तरी पंचेयती राज किसे फारिश करने के लिए जानी जाती है, असोक मेहता सम्ती, बलवंत राय मेहता सम्ती सहक, सरकारिया सम्ती राव सम्ती, तो यह आप से भी जानते हैं कि आपकी कौन होगी, बताए कौन होगी इसमें, बलवंत राय मेहता सम्ती, बी ओप्सन, हमारे यह आप देखते हैं ना कि पंचेयती जो विवस्ता है, थ्री इस तरी इस तरी इस है, ठीक है, अंगला कुछन है हमारे सामने भारती समिधान के अनुसार, नई अखिल भारती है, सेवाओं की सुरुआत निमलिकित में से किसके द्वारा की जा सकती है, राजसवा, लोकसवा, भारती पिदेशों के दो तिहाई भाग, अंतर राच्य परिशत, तो यह आप देखेंगे, राजसवा के द्वारा, इस मामले में तो राजसवा आपका सर्थी साली है, में इसका इस्थापना हुई थी और जो रासवा सदसों का चुना होता है यह विधायकों के द्वारा होता है जो आपके एहमेली होते हैं यहीं इनका चुना हो करते हैं तो यह भी याद रखिएगा तो यह आप देखेंगे किसके थे कुद्व बुद्दीन एवक के कुद्व मीनार जो आप लोग देखते हैं ना कि इसकी निव इसी ने रखी थी मुहमद गौरी ने पहली बार भारत में आकमड कब किया था मुहमद गौरी ने भारत पर पहली बार आकमड मुलतान पर किया था करमात जाती के मुसलिम सासकों का राजित हा वो समय वहाँ तो इसमें एव ऑप्शन रहेगा किसके काल को मुगल चितकला का स्वड काल कहा जाता है जहांगीर, बावर, अकवर औरंग्जेप साह जहा जहांगीर के यह उप्सन बिल्कुछ सही है किसके काल को मुगल बास्तुकला का स्वड काल कहा जाता है जहांगीर, साह जहांगीर, अरंग्जेप, अकवर तो साह जहांगी मुम्ताज महल सुनाओगा अपने अंगला कुछे ने मुहमद बिन कासिम ने भारत पर आकमड किया था 11, 711, 714, 713, 732 तो यह 712 में कहां, 712 में लिंगराज मंदिर किस पेदेश में है लिंगराज मंदिर किस राजज में है किस पेदेश में है आंधपेदेश, उत्तरवदेश, करनाटक, उडिसा तो यह उडिसा में देखने को मिलेगा लिंगराज मंदिर लेकिराज-बंदिर कहा है वुडि सामे तो यह आप सब जानते हैं किसे चोल बंदी आम एक बर किस बंद्से से संबन दित है चोल, राश्टगूट, पांड यह पर आपका है चेर तो यह अमोग वर्स आपका किस से सम्मंदित है यह आप देखेंगे यह राश्ट कूट क्या राश्ट कूट और 800 से लिकर 888 तक इसने इस भी तक राज किया था तो इसमें आपका भी ओप्सन बिल्कुछ से यह बैटिन की राणी एलीजा वैथ फित्हम किसके समकाली थी चहांगीर औरंजेब अकबर साय जहां अकबर के सी ओप्सन बिल्कुछ से है बारेश 26 इसा पूर्व से 1900 इसा पूर्व तक भारती उमाधिप के प्रश्टम में कौन सी सब बता रही सिंदु घाटी कुसार समराज महाजनपत या बैदिक काल तो आप सभी जानते हैं कि सिंदु घाटी सिंदु घाटी सब दागे बारे में आप लोग पढ़े होंगे यह ओप्सन बिल्कु सही है हर्स्क बर्धन के राधिजी का समयकाल था 602 से 605 से 608 से 606 से 647 तो इसमें डी ऑप्सन होगा 606 से 647 निमलेखित में से कौन सी वहासा समीधान की आठवी अनुसूची में नहीं है कूच रहा है ऐलेख देश्ची वहासा यहाँ और आपकी कसमीध तो आप सभी जानते हैं गी फार्सी नहीं है और आपको बता दूँ बाद में सिंधीक वो जुड़ा गया था उसके बाद काउंकरी नेपाली को भी जुड़ा गया इसके साथ अठा रहे होगे फिर आप देखें बोडो डोगरी मैथली संताली को जुड़ा गया इस तरह से टोटल अभी 22 भास आए हैं आठ वियर नसुच जर्मणी इटली और एक है आपका इस्पेंड तो आप सभी जानते हैं दच्छी डपी का अगया बात होती है यह उपसन विल्गुल सही है वो राष्टि यह वरिश्ट नांगरिक परिशत का द्यच कौन होता है वराष्टि यह विकाल परिशत का द्यच भारत का प्रिधन म अधिकाël मंत्री सामाजिक नियायर अधिकालता मंत्री नेति आयर का वाइस चैयर्मेन तो आप सभी जानते हैं कि सामाजिक और नियायर और अधिकालता मंत्री डिगर मद्दान निगरानी पिणाली पहरी बार किस राज में लाउपी गई मद्दान निगरानी पिणाली आपकी मड़ीपुर गुआ तिपुरा या असम तो यह आप देखे गुआ में की गई थी गुआ के बारे में बता देते हैं यह कुछ आप लोग भी ख्वावर के देखते होंगे गवा जाने का तो तेस माई 1987 को इसे राज बनाए गया था पढ़जी इसकी राध्धानी है और विधान सभा में 40 सीटे हैं राज सभा में 1 सीटे है लोग सभा में आपकी 2 सीटे है EBM में कितने पित्यासी हो सकते हैं 32, 38, 64 तो यह आप सभी जानते हैं कि 64 हो सकते हैं आप समझ रहे हैं EBM में अधिक्तम पित्यासी कितने हो सकते हैं? 64 और आप सोचें कि 64 से अगर अधिक होंगे तो और आप देखें जोड़ी जाएगी ठीक है? अंगला है कुश्चन निमलिकित में से कौन सा समिधान संसोधन? विदेयक नांगरेकों को सहकारी समतियों का गठन करने का मौली कदिकार फिदान करता है 110 बा, 111 बा, 112 या 113 बा तो यह था आपका 111 बा यह आप्सन बिल्कु सही है अपस्पा पहली बार कहां लाग हुआ था मडीपूर पूरवुत्तर राज्यों में हंजाब में जमू कस्मीर में यह आप देखेंगे कि पूरवुत्तर राज्यों में जो आप देखते ना 11 सेप्टमबर 1958 को प्रभावी हुआ था अरुनाय चर्पिदेस असम मडीपूर में गाले और मिजूरम नागलेंट पूरा में गया था हुआ हुआ है इसके बारे में याद रखिएगा अप लो ससक्त बल बिशे सक्तिया अधिनियम है ना है और संसर द्वारा 11 सेप्टमबर 1959 को इसे पारित किया गया था समीधान की आठवी नसूची में कितनी भासाए हैं? 22 भासाए भारती राष्टी एक्ता वरिशत का देख्ष कौन होता है? पी-एम साहब होते हैं निम लिखित मैं से किस सब्द का भारत की समीधान में कोई जिक्र नहीं है? अटोनी जन्रेल, कैमिनेट बजट या नियंतक महा लेखा परिक्चक तो आप सभी जानते हैं किसका बजट का नहीं है? हमारे समीधान में कोई जिक है बजट सब देखा तो यह आप लोग जरूर याद रखा करिएगा इससे भी कोईशन्स कई बार पूंच लेता है आप से बजट के बारे में अनुछे देख सो बारे पढ़ेंगे तो इसमें आप देखिए एक तरह से बारसिक बिट्थियबेवरन की बात की गई है नाकी बजट की अटोनी जैनरल केवनेट नें तक महाले का परिकचा की सब की की गई है नेमलिकद में माहायान बुध पन्थ के अंसार कौन से भविस्त के बध्द हैं? नेमलिके तुमें महायान बौध पंध के अनुसार कौन से भविस के बुद्ध हैं? अमिताग, क्रिकूचंद, कनकमुनी, मेत्रे बताईए इसमें तो ये मेत्रे, डी ओप्सन बिल्कु सही रहेगा इसमें संतारा पिथा किस धरम से संबन्दी थे? बहुत हिंदूद जेन सिख जेन, तो जेन से है संतारा पिथा, संतारा पिथा, जेन धरम से संबन्दित है जेन धरम में सबसे पुरानी पिथा मानी जाती है संतारा पिथा, सलेकना जेन समाज में इस तरह से देहे त्यागने को बहुत पवितिक कार्माना जाता है इसमें जब एक्ति को लगता है कि उसकी मित्यू निगट है तो वो खुद को एक कमरे में बंद कर खाना पीना त्याग देता है भारत में जंडा दिवस कब मनाय जाता है 3 देसंबर, 7 देसंबर, 11 देसंबर और आप देखें कि 17 देसंबर तो 7 देसंबर को आप लोग भारत का राष्टिये जंडा दिवस मनाते हैं भारतिये जंडा दिवस 7 देसंबर को मनाय जाता है राष्टिये गडित दिवस, राष्टिये गडित दिवस कब मनाते हैं आप लोग 22 देसंबर, 17 देसंबर, 25 देसंबर, 20 देसंबर तो आप देखेंगे वाइस देसंबर को यह ओप्शन बिल्कुल सही है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा जो स्री निवास राम अरुजन है ना उनी की याद में एक तरह से आप कही है कि जनम दिवस को भारती समिधान के किस अनुचेद के तहत लोग सबा में अनुचेद जाती हो जन जाती हो के लिए आरक्षन की विवस्ता की गई है 330, 345, 322, 332 लोग सबा में अनुचेद जाती के लिए आरक्षन की विवस्ता आप देखेंगे अनुचेद 330 समझ रहे हैं अरक्षन की विवस्था की गई है किसकी आरक्षन की विवस्था की गई है चलिए यहांगे चलते हैं कैंद सासित पिदेज लक्ष दीप के न्याइक छे ट्रकार कौन सा न्याले करता है लक्ष दीप का केरल हाइ गोट, तमिलाडर हाइ गोट मॉंबे गोट या कलक्त हाइच तो यह आप देखेंगे केरल हाइच कोट करता है अंगला क्वेशन हैategories Supreme Court के जजों की संख्या कौन बदल सकता है कानौन द्वारा संसथ राष्टपति यादि राष्टपति यादि सोचना Supreme Court की यादि सोचना तो यहाँ सब एक जानते हैं कानौन द्वारा संसथ राष्टपती, राजी सभासादस लोग सभासादस रहتے हैं आपकी संसभ में ट्रीक है? और आपने देखा होगा कोई पिस्ताओ कोई कानून डालना आए तो सबसे पहले राजी सभा लोक सभा में आएगा वहाँ उसे पिस्ताओ को क्या कहते हैं? जैसे ही राष्ट्पती की सहमती मिलती है वो कानून बन जाता है आपको ठीक है दिल्ली को NCT राष्टी राजधानी सम्मिधान की किस संसुधन द्वारा बनाये गया 63, 69, 76 या 74 तो यह आप देखेंगे 69 बिसमिधान संसुधन द्वारा C option आपका बिल्कुल सही है भारत में 30 तरिये पंच्यायती राजधी राजधाली कितनी जनसंग कैसी उपर वाली राजधों में है 15, 20, 30 और आप देखेंगे 25 तो आप सभी जानते हैं 20 लाग 20 लाग, B option बिल्कुल सही है नेमलिकित में से कौन सा राजधाल उसके कारियाले से हटा सकता है राजधाल को संसद राजधान सभा, राश्टपती बताईए राश्टपती साब, कौन राश्टपती साब बता सकते हैं पहली, दूसरी, तीसरी और चौतरी तो आप देखेंगे पहली में अंगला कुछिन है उपराश्टपती को हटाने का पेस्ता हो किसमें पेस्त किया जाता है किवल राज्यसभा में, किवल लोकसभा में, लोकसभा और राज्यसभा की सहुक्तिसत में, लोकसभा राज्यसभा दोनों में, तो ये किवल राज्यसभा में होगा, किसमें किवल राज्यसभा में, और सभापती भी तो होता है राज्यसभा, कौन सदा सी बनता है अंगला कुछ ने हमारे सामने सीवा प्रवंधन विभाग किस मंतराले के इंतर गताता है ग्रह मंतराले रक्षा मंतराले सड़क परीवार मंतराले विदेश मंतराले तो ग्रह मंतराले के किसके ग्रह मंतराले के समिधान के अनुषित 123 में किस से समंदित है सो प्रिंग कोट का सलागार शित्त अदिगार राष्टपती के अध्यादेश चुनाओ आई जम्मू किसमीर के विशे सित्ति दे तो यह आप देखें कि राष्टपती के अध्यादेश से और आप सभी कमाले होगा जब देखें सं कानून की अगर जरूरत है तो समय लाया जा सकता है अध्यादेश और आप देखें कानून जितना जो फिक्रिया से लोगसभा राजसभा के द्वारा बनता है न राष्टपती के सक नेचर के द्वारा उतना ही सक्ति साली होता है लेकिन आंगे जाकर आप देखें किसी क्या कानून बनना होता है राज्यसभा लोगसभा के सामने पेस करना होता है तो यह भी आप दो याद रखेगा अंगला कूशन है महराष्ट के बारकरी संपदार की स्थापना किस ने गी थी नाम देव तोकाराम ध्याने सुर या अफिरा इसमें डी है पिसोबा खेचर तो आप आपको माल होगा कि इसमें किसने ध्याने सुर ने यानि किसमें सी ओप्सन विल्गुल सही है ए वारकरी संपदाय का ओधिभाव दच्छिन भारत की पंडर पूर नामकिस्थान पर विक्रम संपद की तेरे भी सपाप दापदी में हुआ था संत ग्याने सुर द्वारा इसे जूकरे क्या इस्थान मात्फूर इस्थान मिला तो यह भी आप लो याद रखिये हो है चली आगे चलते हैं हम लो अंगला कूर ने नेमलिकित मेंसे कौन से संत मोची का का काम करते थे निम्लिकित में से कौन से संत मोची का काम करते थे सूरदास, तुलसीदास, या मलूकदास या रहधास तो आप सभी जानते होंगे सुना भी होगा रहधास करते थे कौन? रहधास करते थे D option आपका बिल्कुत सही है ठीक है? बनारस में इनका जनम हुआ था अंगला कुश्चन है हमारे सामने निम्लिकित में से कौन सा मंदिर बास्तु कला की देवेड सहली का की विशेशता है? गौपुर, सेखर, मंडव या बिमान? यह आप देखेंगे इसमें आपकी बिमान, D option बिल्कुत सही रहेगा अंगला कुश्चन है निम्लिकित में से कौन सी चोल काल की सबसे पिसिद मूर्ती है? नटराज, मुरूगन, बिस्नो या बैंकेट इसर तो यह आप सभी जानते हैं कि नटराज है यह option बिल्कुत सही है महावली पुरम के पेगोड़ा किसके द्वारा बनवाए गये थी? महावली पुरम के पेगोड़ा जो मंदिरें किनके द्वारा बनवाए गये थी? पल्लो, चालुक, चेर, चोल बताएए यह आप देखें पल्लवों के द्वारा बनवाए गये थी किनके पलवों की द्वारा महावलीपुरोम की पेगोडा किसकी द्वारा बन वाए गये थी इसमें साथ रत या पेगोडा की सामिल है यह ओप्शन बिल्कुल सही होगा इसमें पाली भासा में निगंठा नट उत्र किसे कहा गया है महावीर को गतम बुद्ध को पाल सुनाथ को रिसब देव को तो इसमें महावीर को कहा गया है जैंद्रम के पिवर्दक इतिना ये 24 वितीत कर बास्त विक इन्हें संथा पक भी मांते हैं आप लोग अंगला गुशन है निमलिकित में से कौन सी कौन सा तमिल व्याकारें ग्रंथ है सिलाफी डीकरम पट्टू पट्टू ये तोल कप्पियम इनमें से कोई नहीं है तो आप सभी जानते हैं कि तोल कप्पियम यानि कि सी ओप्षन आपका बिल्गुश सही होगा ये आपका तमिल का ब्याकारें का प्राचीन ग्रंथ है कौन सा वेद आधा गद्द और आधा काब में है सामवेद, यरगवेद, अथरवेद और यजुरवेद ये आप देखेंगे कौन सा है यजुरवेद डी ओप्षन बिल्कूर सही है कलहन की राष्टरंगनी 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 की एक संस्कित गिरंथ है और 1148 से 1150 की बीच इसकी इस्थामना मानी जाती है बलवी काल किस काल को कहा जाता है मौर काल गुप्त काल और आप देखेंगे कुसान काल इनमें से कोई नहीं तो इसमें आप लोगों को मालू होना चीह गुप्त काल को कहा जाता है किसे गुप्त काल को कहा जाता है B option बिल्कुल सही है अंगला question है मैं वारे सामने बैदिकल बैदिकल में किस यग में यग समगई में सुरा कफरियो किया जाता था राजसूर अगनी स्तौम मुबाच्पी और सौत्रामनी यह आप देखेंगी सौत्रा मनी इसमें आपका D होगा सौत्रा मनी में आप देखेंगे कि बैदिकाल में यग में सामगरी में सुरागा प्रियोग होता था इसमें अंगला कुशन है रिगवेट के नुसा दसराज योद किस नदी पर हुगा था? दसराज योद सरसूती गंगा, परुसनी भी तस्ता तो यह आप देखेंगे परुसनी नदी पर दसराज योद तो यह भी आप रहो याप रखेंगे इससे भी question's कई बार पूछ लीता है यह दसराज राग योद भी कहते हैं से और इसमें दस राजाओं का यूद हुआ था, दस राजन यूद, ठीक है, चलिए आंगे चलते हैं, जहांगी ने फारस की राजा, साहे अब्बास पितम की पैंटिंग के लिए किसी फारस भेजा था, वसावन को, विसंदास को, मनोहर को, या दसरत को, तो आप देखेंगे, बी ओप्सन बिल्कुल सही होगा, वेदों का पिरमुक टीका का और सैन, किस समराज से जुड़ा हुआ था, पल्लो समराज, विजय नगर समराज, और आप देखेंगे, चोल समराज, विजय नगर समराज, वी ओप्सन बिल्कुल सही है, इसमें, नेमलिकित में से कौन समंद सिर्फ चोल समराज संबंदित है कैदार कोरंगनात बेदिस और एकता इस एरवातिस और कैलासनात यह आप देखेंगे कैलासनात मंदित डी ओप्षन बिल्कुल सही है टफू नित किस पिदेश का नित है गुजरात पश्यमंगाल करनाटक यह आप देखेंगे के आंध पिदेश का है कहां का दफू नित यह आध पिदेश का है ठीक है आधिवासी नित थे चली अंगली कुश्चेन की तरफ बढ़ते हैं सेसेर कविता निमलिकित में से किस की रचना है रवेंदनाट टैग और वाकिम चंचटर जी महावी पिसाथ दुवेदी भारतेंदू हरिश्चन यह आप देखें रवेंदनाट टैग और की ए ओप्सन बिलकूल सही है और आप देखेंके भारत दुर्दशा के लेकर निमलिकित में से कौन है भारतेंदू हरिश्चन yogurt हरी संकर फरसाई महादियवी बजमा गोपाल चंद गिरदर दास तो यह आप देखेंगे भारत दुर्दशा क के लेकर भारतेंदू हरिश्चन इ इसमें A option सही होगा आपका, भारत की अलावा तमिल भासा, कहां की अधिकारिक भासा है, सिंगापूर, स्री लंका, मौरिशा सिंगापूर, स्री लंका, मलेसिया, इंडोनेसिया, मलेसिया, तो याप देखेंगे, स्री लंका, सिंगापूर में भी तमिल आपकी बोली जाती है, एया option बिल्कुल सही है सबरी माला किस पिदेश में है केरल में तमिलाणूं करनाटक में और आंध पिदेश में ये आपको देखने को मुलेगा केरल में ये कापी चर्चा में रहा था सबरी माला मंदिर ठीक है अंगला है रम्मन किस्त पिदेश का तिवहार है रम्मन उत्तराखंड पंजाब हिमाचल पिदेश उत्तर पिदेश तो यह उत्तराखंड का है तेगे पिसेद नवाक लिवर तिवहार किस पिदेश से संबंदित है या कम हराष्ट मतिदेश राजिस्थान उरिशा नवा कलेवर तिवाद किस उरिशा से संबंदित है कहां से उरिशा से संबंदित है डी ऑप्सन विल्कुल सही है आपका जकर्नात्पुरी मंदिर का तिवार है यह थे थे भी आपको याद रखेएगा निमलिकित में किस मंदिर को बिलेक पिगोडा कहा जाता है लिंगराज मंदिर भवनिसुर, सूर मंदिर कॉड़ाड, मिनाच्छी मंदिर मधूरे, जगनात मंदिर पुरी तो यह याद रिखी सूर मंदिर कॉड़ाड को बिलेक पिगोडा की नाम से जानते हैं आप देखें, कहाँ देखने को मिलेगा? औरीसा जिले में. क्या औरीसा राज में? पूरी जिले में समध त्टफर है यह. ठीक है. एक कला घुड़ा या काला घुड़ा नामक कला तिवार किस सहर से संब्धी थे एक पूने कोची मुंबई मैसूर देखें मुंबई से संब्धी थे काला घुड़ा चलिए आंगे चलते हैं हनुक के नामक पिकास महसव किस धरम से संब्धी थे पारिसी बौद्ध कानुफिसियस यहूदी तो यहूदियों से संब्धी थे हनुक नामक पिकास महसव तो इसमें आप लोग डी लगाएंगे ठीक है निमलिकित में किस से बंगाल का ग्रीता अगारगु कहा जाता है अमरावती सुचेता सेंट भारत भारती से रोड कर और एक है आपका इनका नाम कानन देवी तो इसमें कौन होगा सुचित्रा सेंट भी आपशन बिल्कुल सही है अबिनेतरी थी ये ठीक है चैफरेल 1931 में इनका जनम हुआ था और सत्रे जर्मबरी 2014 में कौलकाता में इनकी डेथ होगे थी ठिपो सम्तिभार किस सम्धाय के द्वारा मनाया जाता है थिपू समतिवार यह आप देखेंगे थाई तो यह इसके बारे में थाई पू समतिवार भी इसी कहते हैं आप लोग ठीक है तो इसे भी आप लोग याद रखें तेलगू मलयालम या तमिल इमराथी तमिल में ठीक है तमिल समतिय दबार मनाया जाता है सी ओप्सन बिल्कुल सही है थाई पूसम भी कहते हैं इसे याद रखे फिलिप इंगो तिवार किस पिदेश में है मनाया जाता है यह आप देखेंगे कि करनाटक आंपिदेश बिहार केरल तो यह आपको देखने को मिलेगा आंपिदेश में और फिलो मिंगो तेवार की दिवस आंपिदेश में नेलोर जिले में पुलीकट जील पक्षी अभ्यारन के पास सो लोर पेटा में मनाया जाता है अंगला कुशा है सुनने का अविस्कार सुनने का अविस्कार किसने किया था ब्रह्मभट आरभट आज्याद भारतिय वराय महिर ने तो यह आप देखेंगे आज्याद भारतिय वो इसका स्रे जाता है कहा जाता है कि मालू नहीं किसने लेकिन भारतिय था जिसने अविस्कार किया था इसका तो ये भी याद रखिएगा और लोग लेकिन 1628 इसमिय में ब्रह्मा गुप्त नामक बिद्वान उगड़े तक ने पहली बार सुन ने उसकी सिद्धान्दों को परिभासित किया इसके लिए पितिक बिक्सित किया गया है जो संख्याओं के नीचे दिये गए एक डॉट की रूप में था बेद समाज की स्थापना किस ने की थी स्वामी द्यानंद सरसुती राजारा मुहन राए स्वामी बिवेकानंद केसाव चंद सेन तो केसाव चंद सेन ने 1864 में की थी मद्रास में डी ओप्सन बिल्कुल सही है इसमें निम्लिकित में से कौन से संपदाय की स्थापना संद तुकाराम ने की थी संद तुकाराम ने यह आप देखेंगे कि वारकरी संपदाय परनामी संपदाय स्थरी संपदाय रुद संपदाय तो ये बारिकरी संपदाय था बारिकरी संपदाय भगवान सरी बिठल के फक्त को बारिकरी कहते हैं इस संपदाय को बारिकरी संपदाय कहते हैं ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा चलिए यंगले कुश्चन की तरफ बनी ठनी नामक पिसिद्र चित्र किर्थी किस चित्रकिर्थी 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 किस चित्रकिर करगम केरल अंध्रप्रेश करना टक तमिल्लाडू बताईए तो यह आपको देखने को मिलेगा कहां का है तमिल्लाडू का त्रीक है डी ओप्षन बिल्कुल सही है तमिल्लाडू का भारतिये सास्तिये संगीत में खयाल और तराना कि संथा पर कौन माने जाते हैं वीजू बाबरा तांसेन अमीर खुसरो इन में से कोई नहीं तो अमीर खुसरो को माना जाता है किसी अमीर खुसरो को तो याद लोग जरूर याद रखिएगा क्या रखिएगा याद रखिएगा ठीक है अंगला कुश्चन है निम लिखित में से किसने अगनी वीना नमक पिस सिद्ध बंगाली पुस्तक लीकी थी अगनी वीना रवे नाटे गोर सरत चंद चटुबादी यहाए भाकिम चंद चटवबाद देयर और नाजी नजरूल इस्लाम अगनी वीना नामक पिसद्ध बंगाली स्थक लिकी ती किसने यह आप देखिए यह आप देखिए नाजी या काजी नजरूल इसलाम ने तीग है डी ओप्सन बिलकुँ सही है निम लिकित में से किसने पश्चम बंगाल का राष्टगान अमार सोनार बंगला लिखा था देखिए पश्चम बंगाल का नहीं यह आपको बता बंगला देश की बात हो रही है रवेणाट टेगोर नजरूल इसलाम सांती दियो गोस अनुसुर रह्मान तो रवेणाट टेगोर ने हमारा भी राष्टगान लिखा देखिए यह आप्शन बिलकुँ सही है बंगला देश ने इसी अपना राष्टिगान अपना बनाया है केरल में बिसु नामक्तिवार किस महीने में मनाया जाता है फरवरी जन्वरी अपरेल मार्च तो यह अपरेल में तब अपरेल में होसरी और भी होना किस पेदेश के नेत है होसरी और भी होना यह आप देखें बिहार असम पश्चे मंगाल यह आप देखें उडिसा तो यह पश्चे मंगाल के हैं वेस्ट बंगाल पश्चे मंगाल के बारे में जान लीजिए आज कोलकाता इसकी राददानी है और आप दे पिहार, सेक्केम, असम्क से लगती है, इसकी अंतरा सीमा नेपाल, वुटान और आपकी वंगलादी से लगती है, तीन देसों से लगती है, तो इसके बारे में भी याद रखा करिएगा, कोलकाता इसकी राध्दानी है, सबको माल होगा, यहाँ 294 सीटें विधान सवा में, कि आप देखेंगे 42 सीटें लोग सवा में, राज सवा में 16 सीटें हैं, चली आँगे, निम लिकित में किसने, पाथेर, पंचाली, नामक पन्यास लिखा जिसकी आधार पर सत्यजी द्रे ने इसी नाम से फिल्म बनाई थी, विभूती, भूसंट, पंदोपाद्या है, वकिम आप्शन बिल्कुल सही है, क्या है, ए आप्शन, ठीक है, मंतूर, मंतूर गाओ, जहां की ने बासी संस्कित बोलने के लिए जाने जाते हैं, किस पिदेश में है, मंतूर गाओ, ए किस पिदेश में है, करनाटक, आंध्वदेश, तेलंगाना, तमिलाडू, तो यह आपको देखने को मिलेगा, यह आपको करनाटक में देखने को मिलेगा, कहां, करनाटक में, ए ओप्शन बिल्कुल सही है, बैसी लिका, आप बॉम जीसर नामक बिस धरोहर, इस तल किस पिदेश में है, यह आपको देखने को मिलेगा, गुआ, महराष्ट, मड़ी वो तमिलाडू, तो यह गुआ में देखने को मिलेगा, कहां, गुआ में देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, मड़ाई तेवहर किस पिदेश का अधिवासी तेवहर है, मद्दपिदेश, मड़ाई तेवहर, करनाटक आंध पिदेश, चटीस गड का है, मड़ाई तेवहर, मड़ाई मख्साओं या मेला सांस्कितिक चटीस गड का एक प्रमुख तेवहर है, एकेबल ना केबल मजेदार बनोहग बना है, बलकी राजज की सम्रुद परमपरा और संसकितिकों भी दर साता है, और चटीस गड में इकी बात करें तो आप सो भी जानते हैं कि 1 नवंबर सन 2000 में मदवदेश से अलग करके बनाया गया था चत्तिसगड राज पहले मदवदेश का हिस्सा हुगा करता था किसका मदवदेश का इसकी राधानी क्या है राएपुर और आप देखेंगे कि 90 सीटे हैं बिदान सवा में राज सवा में 5 सीटे हैं लोग सवा में 11 सीटे हैं कहां चत्तिसगड में कर्के बavicाल सकते हुगा कि कि इन्नर 25 तर जो वसरता टे सession कि अैस्थए, सबस्का भंदेश राएब सान्याल क्फट्सुब तूर अजसोट, स स्टूरीतों त则 와서 मत्रप्स परयिसमें दिनայ, कर आसे कर साओर सप्सी सिफ DRUW अहीं अजब तर्फाइन स्ब्सक्तारी तरीका और आप देखें इन में से कोई नहीं तो यह आप देखें करनाटक संगीत ए ओप्सन बिल्कुल सही है उसमें कुश्चन है अंगला नेत और संगीत के पिसिद मुद्रा लावनी किस पर दिसकिब में प्रयोग की जाती है नेत और संगीत के पिसिद मुद्रा लावनी किस छेत में प्रयोग की जाती है पिदिस में चतिसगर मद्द पिदिस गवा महराष्ट तो यह महराष्ट में आपको देखने को मिलेगी कहां महराष्ट में ठीक है तो यह भी याद रखिएगा चली अंगला कुश्चन है हमारे सामने क्या है अंगला कुश्चन अंगला कुश्चन है सैंडल हुड निमलिकित में से किसके लिए पिरयोग किया जाता है तो यह आपको बता दूं कि यह किया जाता है करनर सिनेमा के लिये नित संगीर साहित और चित का जा है तो यह आपको मालू होना चाहिए किसके चित में संगीत के चितमें B option बिल्कुल सही है इसमें अंगला कुशन है हमारे सामने निमलिकित में से कौन से मंदिर में सेव की अराधना नटराज की रूम में की जाती है मदुरई, चिदंबरम, तंजोर, इन में से कोई नहीं तो चिदंबरम में, कहां? चिदंबरम में आपका क्या option, B option बिल्कुल सही रहेगा इसमें अंगला कुशन है हमारे संगीत के चित में ताना, रिरी, पुरुषकार के सरकार द्वारा दिया जाता है ताना, रिरी, पुरुषकार के सरकार द्वारा दिया जाता है डी ओप्सन विल्कुल सही है, मुस्लिम तीर तिस्थल, गलिया कोट किस पिदेश में है, राजिस्थान में, उत्तर पिदेश में, बिहार में, या कस्मीर में, बताईए, तो यह आपको कहां देखने को मिलेगा, राजिस्थान में देखने को मिलेगा, राजिस्तान के डुंगरपूर जिले में है, देखने को मिलेगा यह, ए उप्सन बिल्कुल सही है, भाम कालपम, नित नाटर से सिद्धैन, योगी द्वारा, निमलिखित भारतिय सास्ति, नित रोम में से कौन सा विक्सित किया गया, उडिसी, कुछी पूरी, या कतकली, एक् कुछी पूरी, आपका B option, B option बिल्कुल सही है, उत्तर पूर्व 6-3 सांस्कितिक केंद का हैड़कौर का है, यह आप देखेंगे कि इटा नगर, ग्वाटी, दीमापूर, आई जोल, तो यह दीमापूर में देखने को मिलेगा, C option बिल्कुल सही है, क्या, C option बिल्कुल सही ह अंगला question है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है, मामलपुरम का वराह मंदिर किसने बनवाए था, किसका मामलपुरम का, बताईए, वराह मंदिर किसने बनवाए था, महंद बर्मन, पिथम, सिंग विष्णू, आदित पिथम, नरसिंग बर्मन, और आप देखेंगे, आदित किसनू ने बनवाए था, बी option बिलकुल सही है, क्या है, बी option बिलकुल सही है आपका, यह तमिलाडू में देखने को मलेगा, ठीक है, चलिए आगे चलते हम लोग, अंगला question है हमारे सामने, प्राचीन भारत में पत्थर काट के, बनाई गई इमारतों के सबसे शुरुआती उधारन कों से हैं, पत्थर काट के, अजन्ता की गुफाएं, बारवरा की गुफाएं, एलिफेंटा की गुफाएं, इन में से कोई नहीं, तो बारवरा की गुफाएं, यह जरूर आप लोग याद रखिएगा, और बारवरा की गुफाएं भारत के बिहार राज के जहाना हिंदू देवता को समर्पित है वहमा गनेश, सिव यह आप देखें बिसनो तो यह आप देखेंगे बिसनो भगवान को ठीक है डी ओप्सन बिल्कुल सही रहेगा इसमें पंच महल कहां इस्ते थे आगरा में, बरेली में, फतेपुर सीकरी में या अलिगड में तो यह फतेपुर सीकरी में देखने को मुलेगा पंच महल तो यह आप लोग जरूरी याद रखिएगा मुगल वासा अकबर की द्वारा बनवाए गया था अंगला कुशन है हमारे सामने टावर ओव साइलेंस भारत में किस धर्म से संबंदित है इसाही पारसी सिख यहूदी तो यह है पारसी धर्म सिख भी ओप्सन विल्कुल सही है पंडवान पंडवानी किस पिदेश का लोग ने तिया नाटक है महराष्ट मद्विदेश करनाटक चत्तिस गड़ बताईए तो यह आपको कहाँ देखने को मिलेगा चत्तिस गड़ का है अंगला कुशन है डुंडी राज फालके फिल्म जगत के लिए कि किस महापूरु से संबंदित है यह ओप्सन कहा रहा है देवानन्द दादा सहाब फालके पितिवी राज चापूर गुरु दत तो दादा सहाब फालके तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा दादा सहाब फालके देख है और 30 अप्रेल 1870 मेने का जनब भुआ था दादा सहाब फालके का 16 फर्वरी 1944 मेने की डेथ हो गई थी आजादी के पहले भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौँ सी थी राजा हर्चंद, आलम, आरा, किसमत, किसन, या किसान कनईया किसन कनईया तो किसन कनईया भारत में पहली पहली रंगीन फिल्म की बात हो रही है आपको बता दूं कि किसान कनईया किसान कन्या ये 1937 में मौती जी गिदबानी ने एक फिल्म का निदेशन किया था इस फिल्म का नाम था किसान कन्या इस फिल्म के जरी भारती सिनेमा को रंग मिले और अर्दिर से इरानी द्वारा निर्मित या फिल्म इतियास रचकर बन गई पहली कलर मूबी थी किसान कन्या किसन कन्या यानि किसान कन्या चोटेन किस धर्म से संबंदित है चोटेन एक किस धर्म से संबंदित है बॉद फारसी यहूदी इसाई तो आपको बता दूँ बॉद धर्म से बुद्ध उत्तर पूरी भारत तो तिब्बत में चोड़िंग बहुत इस्तूपों को कहा जाता है अंगला को उप्षन है हमारे सामने भारत के किस राज में गुप्त काल के मंदिर अच्छी आगटी में पाये जाते हैं बहुत के किस राज में गुप्त काल की मंदिर अच्छी आगटी में है मद्य पिदेश में है कहा है MP में विश्णूफोर जो टेरा खोटा मंदिरों के लिए पिसिद्ध है किस पिदेश में है यह आप देखें पश्चे मंगाल उत्तर पिदेश महराष्ट मद्य पिदेश विश्णूफोर आपको देखने को मिलेगा पश्चे मंगाल में यह आपको देखने को मिलेगा अंगला कुश्चन है हमारा इसमें यह ओप्सन लगा देना ठीक है अंगला कुशन है निम लिखित में से कौन से मंदिर को यूरोपीयों ने बिलैक पिगोडा नाम कहा इसमें कामक्खा मंदिर असम तिरो मला तिरोपति आंधपदेश जगनात मंदिर उडिशा कौणायक्ट मंदिर सूर मंदिर उडिशा तो यह आप सभी जानते हैं कौन सा गोडायक्षू मंदिर उडिशा का इसे आप लोग बलेक पिगोडा की नाम से भी जानते हैं चर्ट च मैं जाता है मेजोरं असम सिक्किम टर्नाटग तो आपको बता दूंग यह का मना जाता है चपचार कूट ते भार ये मेजोरम में मनाया जाता है कहां? मेजोरम में मनाया जाता है मेजोरम के बारे में बात कर लेते हैं कुछ आईजोल इसकी रात्धानी है किसकी मेजोरम की और आप देखें इसकी सीमा आपकी बंगलादेश से भी लगती है मियानमार्च से भी लगती है इसकी सीमा दो देशों से लगती है और यहाँ आप देखेंगे बिधान सभा में 40 सीट है राज सभा में 1 सीट है, लोग सभा में 1 सीट है तो यह भी आप लोग याद रखेगा मेजोरम सौर मंदिर किस पेदेश में है बताईए उडिशा, महराश, तमिलाडू, आंध विदेश यह आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तमिलाडू में सी ओप्शन बिलकोल सही है ब्याज सम्मान के छित में दिया जाता है साहित, फिल्म, नित, संगीत तो यह साहित के छित में दिया जाता है ब्याज सम्मान तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लो साहित के लिए दिया जाने बाला ग्यान पूइट पर उसकार के बाद दूसरा सबसे बढ़ा है यह एडविन लूटियंस की सहयोग से नई दिल्ली में इपको डिजाइन करने में नेमलिकित बेकर और साइमन विसल तो यह थे हर वर्ड बेकर option बिल्कुल सइय रहेगा राजस्तान का किसनगर इस्कूल किसके लिए बिसिद्ध है निद्नि इस्थाबत कला, चित कला, मूर्दी कला और तो चित कला के लिए बिसिद्ध है तेक है अंगला क्विश्चन है हमारे सामने है हैदराबाद की हुसेन सागर जील किसके द्वारा बनवाई गई थी? हैदराबाद की हुसेन सागर जील किसके द्वारा बनवाई गई थी? इब्राहिम, अब्राहिम, कुली, कुतब साएं, इब्राहिम, कुली, कुतब साएं, हजरत हुसेन साहिवली, सेसा सुरी बताएं, हुसेन सागर जील की बात हो रही है, यह हैदराबाद में देखने को में लेगी आपको तेलंगा नाम है यह किंतिम जील है तो यह आप देखेंगे किस के द्वारा हजरत हुसेन साहिव वली के द्वारा इसमें आप लोग क्या लगाओगे? C option अंगला question है हमारे सामने CD वसीर मस्जित कहां वस्तित है? नई दिल्ली एहमदाबाद अलीगर आगरा CD वसीर मस्जित कहां वस्तित है? यह आपको कहां देखने को मिलेगा? अहमदाबाद में ठीक गुजरात अहमदाबाद B option विल्कुल सही है निमलिकित में से पंजाब में कौन सा सहर पहले रामदासपूर के नाम से आप लोग उसे जानते थे? पटियाला, जलंदर, चंडीगर और अमरश सर निमलिकित में से पंजाब का कौन सा सहर पहले रामदासपूर के नाम से जानते थे से अमरश सर को क्या? D option अमरश सर पिसिद मुखेसर मंदिर और अनन्त बासूदियो मंदिर किस पिदेश में है? पिसिद मुखेसर मंदिर और अनन्त बासूदियो मंदिर एकिस्त पिदेश में देखने को मिलेंगे? आंध पिदेश केरल, उडीशा, महराष्ट बताएए यह आपको देखने को मिलेंगे उडीशा में C option बिलकुल सही है केरल के एना कूलम जिले का कलाड़ी किसका जनम स्थान है? आदी संकराचार, वल्लवचा, आरवट और आप देखेंगे चैतन महापिरभू तो इसमें आदी संकराचार होंगे तीक है? अंगला कुशन है हमारे सामने सिखों के धार में गुरू, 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 साहिब में निमलिकित में जिसके भजन फाये जाते हैं स्वामी हरिदास और ध्यानिसोर, नाम देव, जैदेव तो आप देखेंगे जैदेव के D option बिलकुल सही है क्या है, D option बिलकुल सही है आपका चलिए अंगला कुशन है निमलिकित में से क्या मंदिर निर्माड की देविड सैली है वेमान सेकर, गौपरम, मानिस्थम या गरव गरे क्या निमलिकित में से क्या देविड सैली है बताईए, बिमान और सिकर ए उप्सन बिलकुल सही है मंदिरों की एक सैली है, दच्छिन भारत की अंगला कुशन है हमारे सामने राश्टी कभी सम्मान किस पिदेश की सरकार की द्वारा दिया जाता है तो यह भी आप लो याद रखिएगा इसके बारे में मदबदेश के सासन संस्किती विभाग ने साहितों से जनात्मक कलाओं के चित में दिया जाता है ठीक है भारत का सबसे बड़ा मंदिर कौँ सा है? मिनाक्षी मंदिर, रंगनाथ स्वामी मंदिर, तिरोपती बालाजी मंदिर, अंकोरवाट मंदिर यह बताईए आप लो रंगनाथ स्वामी मंदिर यह कहां है? यह रंगनाथ स्वामी मंदिर तमिलाडू में ही देखने को मिलेगा आपको कहां तमिलाडू में ही तो यह भी आप लोग याद रखिएगा चलते हैं अंगले कुशिन की तरफ निमलिकित में से किस राजा ने लाहोर की मौती मश्चित को रतन भंडार में बदल दिया साजहां जहांगीर महराजा रजी सिंग फरोक सी है तो आप सभी जानते हैं कि महराजा और अर्जी सिंग सी ओप्सन बिल्को सही है पाकिस्तान में एक मात स्वामी नारायन मंदिर कहां इस्तित है इसलामाबाद, कराची, पेसावर, लाहोर तो एक कराची में आपको देखने को मिलेगा अगनी मंदिर किस धरम का मंदिर के कौन हस्बेन वो पालसी परिवाद से थे समझ रहे हैं आप लोग और आपने देखा होगा इसलिए बिबात खड़ा रहता है राहूल गांदी के धरम को लेकर सौनिया गांदी के धरम को लेकर मत्रा कला इसकूल में किसका परियोग किया गया था मत्रा कला हिस्कूल में लाल बल्बुआ पत्थर संगमारवार सलेट गेरे पाइड तो ये लाल बल्बुआ पत्थर का ए ओप्शन बिल्कुल सही है भारती कताओं के नुसा द्हुम वर्ड किसका अवतार है सिपका विष्णू का गनेश का या इंदर का तो यह है गनेश का C option बिल्कुल सही है निमलिकित में से किसने है निमलिकित में से किसकी इस्थापना आजाद भारत की पहले सिक्चावंतरी मौलाना अभूल कलाम आजाद ने की थी यक्चगान किस पहले सिक्चावंतरी मौलाना आजाद ने की पहले सिक्चावंतरी मौलाना आजाद ने की थी याद रखिएगा चलिए कुरान का पहला अदिया क्या है ठीक है अंगला कोश्चन है हमारे सामने तो यह नेत नाटक किस पिदेश का सास्ती नेत है मडीपूर, फर्षें बंगाल, असम मेजूरम यह आपको देखने को मिलेगा असम का है कहा का है, असम का है तो इसके बारे में भी आप लो याद रखिएगा तेरह ताली नेत किस पिदेश का नेत है ए मत पिदेश, राजिस्थान, सिक्किम, 36 गर तेरे ताली नित यह आप देखेंगे कहा का राजिस्थान का B option भी कुछ सही है दौनी पोलो किस पिदेश की जंजाती का धर्म रीती है अरुणा चल पिदेश, मेगाले, सिक्किम, नागालेन यह आप देखेंगे, अरुणा चल पिदेश का ठीक है अंगला question है, निमलिकित में से कौन सी गुपाई महराष्ट में नहीं है महराष्ट में नहीं है, बाग की गुपाई, भज की गुपाई, बैरसा की गुपाई, एलूरा की गुपाई तो बाग की गुपाई आप सभी जानते हैं कहा है, यह मद्वदेश में आपको देखने को मिलेगी, बागी तीनों आपकी महराष्ट में है, ठीक है तो यह आप लोगों को धार जिले में देखने को मिलेगी, ठीक है, मद्वदेश की इसमें बी A option लगा है, ठीक है, नेमलिकिस में से क्या नागर, देविड और वेसर की सही व्याक्षा है, तीन प्रमुक भासा है, तीन प्रमुक जातिकर समूए, तीन संगीत गराने, मंदी निर्माड की तीन भारतिय सहली है नांगर देविट और बेसर तो इसमें आपका D option बिल्कुल सही है ठीक है मंदे निर्माड की तीन भारतिय सेलिया है यह बलेक पुगोड़ा किस पेदेश में है आंद पेदेश उड़ीसा तमिलाडू केरल तो उड़ीसा में है तहा है उड़ीसा में केंद्रिय बहुत अध्य अध्यान संस्थान कहां देखने को मिलेगा हिमाचल पेदेश लग्दाक उत्राखन अर्वाचल पेदेश केंद्रिय बहुत अध्यान अध्यान संस्थान तो बताइए यह आपको देखने को मिलेगा देखिए लग्दाक में कहां लग्दाक में ले लग्दाक अगर जमू क स्मीर आपकी सामने आता है लदाख नहीं दी आ रहता है तो आप लोग जम्हु घुसमीर भी लगा सकते हैं घके मैत्री मंदिर कहा है मैत्री मंदिर कहा है मैत्री मंदिर पुदो चेरि तमिलाडू आंधपेदेस केरल तो ये कहां है मैत्री मंदिर ये पुदुचेरी में देखने को मिलेगा ये ओप्सन बिल्कुल सही है इसमें इस कौन की स्थापना कब हुई थी 1966-1900 इस कौन की स्थापना कब हुई थी 1964-1970-1968 तो आप सभी जानते हैं कि 1966 में हुई थी ये ओप्सन सही है 13 जुलाई 1966 अंतराश्टी केश्ण भावना मेर्ट संग ते रहे इससे ही आप लोग जानते हैं चलिए आंगे चलते हैं इसकी इसका हेड़काटर म्यान मायापूर में है ठीक है जोधपूर की निकट ओसिया ओसियान का मंदिर सहर किन राजाओं ने बनवाय था चालुक फर्मारत से सौधिया पितिहार तो ये पितिहार राजाओं ने ठीक है एमराल्ड बुद्ध का मंदिर कहा जिसते थे कमबोडिया लाउस बेतनाम थाइलेंड एमराल्ड बुद्ध का मंदिर ये थाइलेंड में देखने को मिलेगा डी ओप्सन विल्कुल सही है ठीक है वैंकॉप निमलिकित में से कौन सा तिवहार यंत पूजा के रूमें मना जाता है विसकर्मा जैन्ती, जेवतीबा फुले जैन्ती, प्रजापती जैन्ती या आप देखें परुस्राम जैन्ती तो विसकर्मा जैन्ती आप लोग मनाते हैं आपके हाँ जो भी हद्यार होंगे जो भी एंत होंगे उनकी पूजा भी करते होंगे आप तो भारतिये कथाओं के अनुसार निमलिकित में से किस ने सिफ तांडव सुरूत गाया था कुवे, रावन, कपिल और विवी संग तो रावन ने आप सभी जानते हैं रामायर देखी होगी, पड़ी होगी आपने निमलिकित में से किस नेत कुफ अंडव जवालाल नहरू ने गरीबों की कथक कली कहा था भारत नाट्यम, ओटाम, थुलाल, कोल कली, इन में से कोई नहीं तो ओटा, ओटाम, थुलाल, गरीबों की कथक कली ठीक है? और टम, थुलाल ने, वो जवालाल नहरू ने केरल का है गरीब आदमी की कथक कली कहा था यसे पिति बस हाती महत सब कहां मनाया जाता है? सरी गंगा नगर में, जैपुर, अजमेद, जोथपुर तो ये जैपुर में मनाया जाता है कहां? जैपुर में चली अंगला कुश्चन देख लेते हैं अंगला कुश्चन है हमारे सामने मैं दम, मैं, फाई किस प्रेश का तिवहार है? एक कुश्चन से इस तरह के तिवहारों से भी कई बार कुश्चन से पूँच लेता है मेगालाई का है, असम का है, केरल का है, मरनीपुल का है तुभी आपको बता दूं कि असम का है और ताई अहोम जन जाती है ना, उसका एक्तिभार है कहां का? असम का तो A आप्सन आपका क्या रहेगा इसमें? बिल्कुल सही रहेगा B आप्सन, ठीक है? असम गुरु मुखी, डौंग्री और सिंधी, लिपी की उत्पत्ती किस लिपी से हुई है? A आप्सन आपसे कह रहा है, सार्दा लिपी B ब्रम्मी लिपी कोसार लिपी टांकरी लिपी तो आपको बता दूं सार्दा लिपी से A आपसन बिल्कुँ सही रहेगा आपका इसमें A आपसन बिल्कुँ सही है एथू एजूद चान पुरा कारम किस पिदेश का सर्वोच साहिद पुरुशकार है? केरल, आंध पिदेश, करनाटक, तमिलनाडो A आपको देखने को मिलेगा कहां का है? एक केरल का है कहां का है? केरल का है ठीक है? अंगला कुशन की तरफ बढ़ते हैं वासव सरी पुरुशकार के सरकार द्वारा दिया जाता है वासव सरी पुरुशकार के सरकार के द्वारा दिया जाता है आपको देश गुजरात, करनाटक या महराष्ट तो यह आपको बता दू合 किस के द्वारा दिया जाता है क्रनातक सरक्यार के द्वारा सामाजिक सुधार आ सामाजिक फारीड़वतन की दिसा में योगधान के लिए फुरूसकार दिया जाता है तो राष्टी ये इस महरक तो राधीकर्ण के चेर्मेन को कौन नुक्त करता है? ओप राश्टपती, राश्टपती, मुक्क नियादी, स्पिधान मंत्री तो ये आपको बता दू कौन करता है? राश्टपती साहब B option बिल्कु सही है B option कैसा है? बिल्कु सही है तौमद राश्पूतों द्वारा बनवाय गया किला राश्पितौरा कहा है? चोहान बनसों की दवारा बनवाय गया था अंगला question है मरे सामने दादा सहाब हाल कि परोस्कार की सुरुवात कभ गया? 1963-1966-1980-1970 दादा साथ पर फाल के वुरुसकार की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि 1989 में हुई थी इसमें C option आपका बिल्कुँ सही है ठीक है? चलिए अंगलिक कुश्टन की तरफ बढ़ते हैं भगत आंदोलन नेवलेखित में से किस जनजाती से संबन्दित है? बिरहोर, कोल, संथाल, भील भगत आंदोलन की बात हो रही है किस जनजाती से संबन्दित है? तो यह आप देखेंगे कि भील जनजाती से संबन्दित है किस से भील से? D option आपका बिल्कु सही है एलिफेंटा की गुफाएं मुक रूप से किस बंच से संबंदित है एलिफेंटा की गुफाएं किस बंच से संबंदित है चालुक राष्टकूट चेर चोल तो यह आप सभी जानते हैं किस से संबंदित है राष्टकूटों से आपका वी ओप्सन विल्कुत सही है क्या है वी बर में मसूर हैं आपकी ये चली अंगले कुशन है केंद्री भारती है भासा संस्थान कहां इस्ते थे केंद्री भारती भासा संस्थान कहां देखने को में लेगा ये आपका वेंगलोर में है दिल्ली में है मंबई में है मैसूर में है तो ये आपको देखने को में लेगा कहा बताईए मैसूर में, कहा है, मैसूर में, D option बिल्कु सही है, और 17 जुलाई 1990 में इसकी स्थापना हुई थी, यह भी याद रखिएगा, अंगला कुशन है हमारे सामने, भारती संगीत में अभंग किस दियुता की बजन है, नाराइन, जगनात, और आप देखेंगे, वावन य के निमलिकित में से किस ब्यक्ति का नाम, यरूसलम में भारती तहरम साला से जुड़ा हुआ है, सालिव वाहित, सेख मुहम्मद मुनीर हसन अंसारी, मुहन जसन मली, और ये के आपका मुहवद्दीन, साइद कर्मुद्दीन, तो इसमें आपका B option सही होगा, सेख मुनीर हसन अंसारी, B option आपका बिलकुल सही है, नित रूप लटा, पद किस नित से संबन दित है, कुछी पूरी, भारत नाट्यम, उडिसी कतक, बताईए, इसमें याद रुखिये आपका, क्या होगा, भारत नाट्यम, भारत नाट्यम, तो इसमें आपका क्या रहेगा, B option प्राचीन भीमा देवी, मन्δिर किस पिदेश में है, हर्याना, पंजाब, बिहार, उत्तर पिदेश, तो ये आपको हर्याना में देखने को मिलेगा, कहा हर्याना में देखने को मिलेगा तो ये भी आप लोग याद रखियेगा इनसे questions भी पूछ लेता है चलिए अंगले question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं इसमें हर्याना लगा देना ठीक है कौन सा बारसिक मेला उंटों के ब्यापार के लिए पिसिद्ध है बारसिक में उंटों का ब्यापार के लिए मिला एक कहा लगता है कुम मिला, सूरज कुंड मिला, पुसकर मिला, सौन पुर मिला तो ये पुसकर मिला है आपका C option बिलकुत सही है C option बिलकुत सही है निमलिकित मैंसे वह कौन सा राज्य है जिससे करक रेका गुजरती है करक रेका गुजरती है बिहार, जारखंड, हिमाचल पिदिश, उत्तर पिदिश तो आप सभी को बता दू कि जारखंड से गुजरती है और करक रेका गुजरती है बैसे आपको बता चुका हूँ कि कितने राज्यों से करक रेका गुजरती है आठ राज्यों से होकर गुजरती है और इनके बारे में एक एक राज्य के बारे में बता चुका हूँ जरूर आप लोग याद रखेगा अब फिर से एक बार बता देता हूँ, मेजोरम, तिपोरा, पश्चे मंगाल, राजिस्थान, गुजराद, मद्विदेश, चातीसगर, जारकंड, आठ राज्जों से होकर जाती है करकरेखा, ठीक है, अंगला कुशन है हमारे सामने, हेमाले की सेडी में कौन पराचिनतम है, वेहद हिमाले, सिवालिक, दोलादार और निम्न हिमाले, तो आप सभी जानते हैं कि वेहद हिमाले, एक ओप्शन विल्को सही है, अंगला कुशन है, हमारे सामने, पट, काई, बुम, नागा हिल और लोसाई हिल भारत के किस भूभाग में है, यह आपको देखने को मिलेगा पूरवी घाट, यह आप सभी जानते हैं कि पूरवोत्तर में देखने को मिलेगा, यह पटकाई भारत के पूरवोत्तर में बर्मा के साथ लगी गई है, भारत में मुगल काल का संस्थापक कौन था, मुगल बंस का संस्थापक बावर और अंगेब अगवर हुमाईव, तो अंगला कुश्यन है हमारे सामने, खानबा और घागरा का यूद, घागरा का यूद किस मुगल सासक में लड़ा था, यह आप अकवर ने, यह आप देखिए औरंगेब ने, हुमाईव ने, बावर ने, तो बावर ने लड़ा था, D option, बिल्कु सही है, चौसा का यूद किन के बीच हुआ था, औरंगेब और सेशा है, अकवर और सेशा है, बावर सेशा है, हुमाईव सेशा है, तो याद रखिए हुमाईव और सेशा के बीच, चौसा का यूद, अंगला कुश्यन है हमारे सामने, सोले कुल की नीती, किसने अपनाई, बावर ने, हुमाईव ने, स अखबर को, अकबर को, हमायो को या साज यहां को, तो आज सभी जानते हैं कि अकबर को दिया था, अंगला कुप्षिन है हमारे सामने, भारत 22 क्या है, एक नए सोलर लेंप का नाम है, सेवी का नाम है, एक्स्चेंज ट्रेटेट फंड का नाम है, इन में से कोई नहीं, तो यह अप जानते हैं कि भारत बाईस एक exchange trade fund का नाम है टिक है और जिससे आप भारत ऐफ भारत बाईस के नाम से आप जानते हैं या भारत बाईस के नाम से इसके बारे में जात रहेगे इंड़ारत भारत संटोऊoter के इंडिश 앞에 जर्कार स्वीद का नजर रखी जिनके अंतरगत भारत सरकार अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने की समझे में विचार कर रही है, तो इसमें आपका C है, भारत में सबसे पहले रेडियो इस्टेशन कहां इस्थाबित किये गये थे, भारत में सबसे पहले रेडियो इस्टेशन कहां इस्थाबित किये गये थे, ब दिल्ली में, चलिए तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, अंगला कुश्चन है भारत का सबसे पुराना stock exchange कौन सा है, भारत का सबसे पुराना stock exchange कौन सा है, ए दिल्ली stock exchange, बंबई stock exchange, OTCEI या राष्टी stock exchange, तो बंबई stock exchange है, BSE के नाम से जानते हैं, 9 जुलाई 1875 में इसकी स्थाबना हुई थी, मॉंबई में इसका headquarter है, भी option आपका, बिल्कु सही है, भारत में राजको इसी नीती में निमलिखित में से कौन सा उद्देश सामिल नहीं है, अंतरष्टी ब्यापार का भी निमन, संपत्ती आयका निया योचित, पूर्ण रोजगार, कीमत इस्थिर्टा, तो इसमें पूर्ण रोजगार सामिल नहीं है, ठीक है, बाग को इतनों सामिल है, भारत में हाय सिंध, नाम की जंगली घास किस महादीप से आई, ये आप दे चेड़ अमेरिका से आई हुई है, तेहरने वाली घास है, एक तरह से, ठीक है, तो इसके बारे में जरूर याद रखेगा, दच्छेड़ी अमेरिका, ये ओप्सन पिल्गो सही होगा इसमें, भारत में किस सेलासे से सरवादिक चित पर आपत हुए है, भारत में सबसे, जा भगरिया, आदमगर, तो भीमबैट का से मिले हैं, और ये आपको मत्वदेश में देखने को मिलेगा, रायसें जिले में, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखेगा, और भीमबैट का यूनेसको की विस्टे विरासत इस्थल में भी सामिल है, 2003 में सामिल किया गया था, भारत की निमलिखित किस राजी की सीमा नेपाल से मिलती है, अवड़ा चल पेदे सिक्किम, मडीपुर और पंजाब, किस की मिलती है, तो आप सभी जानते हैं कि सिक्किम की मिलती है, आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से राज्जों की सीमा नेपाल से मिलती है, प्राइदी पठार सी ओप्सन बिल्कु सही है, सी ओप्सन बिल्कु सही है, निमलिखित में से कौन सी चोटी भारत में इस्थित नहीं है, खेटू, कंचन जंगा, माउंट एवरिष्ट, नंदा देवी, वताइए, निमलिखित में से कौन सी चोटी भारत में इस्थित नहीं है, माउंट सिपकिला, पाल घाट, भोर घाट, केरल को तमिलाडू से मिलाता है कौन, पाल घाट, कौन सा पाल घाट, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लो, तो C option इसमें होगा अपना, ठीक, भारत की 68 विस्तार में लगवग कितने डिगरी का अंतर है, बताएए, 20, 30, 35, 40, तो आप देखेंगे कि इसमें आपका 30 डिगरी का अंतर है, कितना 30 डिगरी का, और आप देखते हैं कि 8 डिगरी 4 मिनिट से लेकर उत्तरी अक्छांस से 37 डिगरी 6 उत्तरी अक्छांस रेखा तक विस्तार यह थे, एक तरह से, लगवग 30 देखिए, ठीक है, भारत की देशांतरी विस्तार में लगवग कितने डिगरी का अंतर है, भारत के देशांतरी यह विस्तार की बात हो रही है, कितना डिगरी का अंतर है, इसमें भी आप देखिए, 20, 30, 40, 50, तो यह आप देखिए, कि इसमें भी 30 का ही है, आप छांस देशांतर विस्तार अंतर लगवग 30 डिगरी ही है, ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, चलिए, आंगे चलते हैं हम लोग, भारती रंग मंच में यवनिका पर्दा का आरम किनों ने किया था, पार्ती यनों ने, सकों ने, युणानियों ने, कुसाडों ने, तो यह आप सभी जानते हैं कि युणानियों ने किया था, किसने, युणानियों ने किया था, तो यह इनके बारे में भी याद रखेगा, चलिए अंगला कुश्यन है हमारे सामने C option होगा इसमें, ठीक है भारत में स्वड मुद्राएं किसने चलाई? सक कुसार यूनानी पार्थी है भारत में स्वड मुद्राएं किसने चलाई? यूनानी यूने C option बिल्कुल सही है कौनसा? C भारत में सवड मुद्राएं किसने चलाई थी सक कुसाड यूनानी पार्थियन तो यूनानियोंने ही चलाई थी मैगस्तनीच की अनुसार भारती ये समाज कितने भागों में विवक्त है ए बारे, दस, साथ और चार तो ये आप देखें, भारती समाज कितने भागों में विवक्त था ए साथ था, क्या साथ तो ये आप लोग जरूर याद रखेगा क्या याद रखोगे? साथ, D option बिलकुल सही रहेगा इसमें आप देखेंगे कि कौन कौन से सामिल थी आपके ये भी बता देता हूँ, अगर कुश्चन्स पूचे तो आप लो दार सनेक कारीगर, किसान, अईर, सैनेक, निरीक चग और सभासद, सभासद, इस तरह सी आप देख सकते हैं ठीक है? तो ये भी आप लोग छोटी-छोटी बातें रहती हैं लेकिन इन्हें याद रखा करिएगा, कई वाद कुश्चन्स पूच लेता है आप सब ठीक है? अंगला कुश्चन है हमारे सामने भारतियों के लिए सिल्क मार्ग, किसने आरम किया? असोग, फायान, कनिस्क और हर्स तो यह आप देखेंगे कनिस्क ने, C option बिल्कु सही है आप देखेंगे भारत में 10 फरवरी को किस रोब में मानता पर राप्त हुई है? राष्टी केंसर दिवस, राष्टी चैरोग दिवस, राष्टी इस सौक्ष दिवस और इन में से कोई नहीं 10 फरवरी की बात हो रही है, राष्टी इस सौक्ष दिवस, यानि कि C option आपका, बिल्कु सही है और एक बात और आपको बता देखेंगे, 2 अक्टोबर को पूरे देश में भारती इस राष्टी इस सौक्ष दिवस के रोब में मनाया जाता है यह किस रोब में मानता पर आपत है 10 फरवरी को आप लोग टेड़ी वियर डेवी मनाते हैं, यह भी आप लोग याद रुखिएगा और राष्टी इक इंसर दिवस की बात करें, तो आप देखेंगे कि राष्टी इक इंसर दिवस का मनाया जाता है यह आप देखेंगे कि आपका 24 मार्च को मनाया जाता है विस छह रोग दिवस और आपका 2 अक्टूवर को देखिए स्वक्षिता दिवस मनाने लगे हैं, तो यह भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कोशन है, इंडियन स्टेंडर्ड, टाइम, ग्रेन विच, में टाइम में, कितने समय का अंतर हैं, 5 गंटे 10 मिनिट, 5 गंटे 30 मिनिट, 5 गंटे 40 मिनिट, या 5 गंटे 20 मिनिट, तो 5 गंटे 30 मिनिट है बी ओप्षन बिल्कु सही है, बी ओप्षन बिल्कु सही है देखने को मिलेगा भारत में थोरियम का सबसे बड़ा भंडार अंध्विदेश में देखने को मिलेगा तो इनसे भी कुश्टन्स पूँच लेता है कई बार और यह नई नई आकड़े आते रहते हैं तो आप लोग जरूर भारत में के केरलाज में भी विस्ट का सबसे अथोरियम का भंडार आपको देखने को उगलेगा, वहां भी है, तो अंत्रदेश में भी है, तो जब भी आप लोग पेपर देने जा रहे हैं, वो समय जरूर देखके जाए गरिएगा, भारत ASEA की किस बाग का हिस्सा है, भारत ASEA की किस बाग का हिस्सा है, पूरवतर ASEA, नेहा वासेवा पारादीब अनौर दाहिज तो इन नौर है सी ओप्सन बिलकु सही है अंगला कुश्चन है भारत का सबसे गहरा तथास इस्थलबद सुरक्षित बंदरगा कौन सा है पिसा का पड़नम पारादीब मुंबई कांडला यह आप देखेंगे कौन सा है भारत का सबसे गहरा तो इस्थलबद सुरक्षित बंदरगा कौन सा है इससे भी कुश्चन से कूँच लेता है कईगा आंद्पिदेश में बेक्सा का बटनम आपको देखने को मिलेगा और एक और देखे गंगा गंगाउ वराम बंदरगा एक ऐसे भी देखेंगेगा यह भी कई भार कह देता है कि यह भी है विसा का बटनमबर से आप लोग लगाएंगे ठीक है यह ओप्सन बिल्कुल सही है भारत में सबसे बड़ी तेल सोधन साला कहां इस्ते थे यह आप देखें बरोनी बरोनी जामनगर कुएला मॉंबई भारत म तेल सोधन की बात हो रही है तो यह याद रखें जामनगर में तहां है जामनगर में भारत में जूट का सरवादिक छेतफल कहां है मेगाल है असम पश्चे मंगाल और विहार में तो पश्चे मंगाल में है यह बुक्सा बाग परियोजना भारत के किस राज्य मेंस्तित है राजिस्थान गुजरात पश्चे मंगाल बुक्सा बाग परियोजना की बात हो रही है तो यह आपको बता दूँ कि यह कहां है पश्चे मंगाल होगा है ठीक है ठीक है वैपितम राष्टी एक पार्क कौन सा है जिसे भारत में सरवितम स्थाथित किया गया काउरवेट न जेनल देखने को मिलेगा कहां उत्राखंट में इसके बारे में वियाद रखेगा एक ओप्सं होगा अंगला कुशन है भारतिये घंडे कहां पाये जाते हैं कार्वेट राष्टी उद्द्यान में गेरवन अभ्भारन मेंं काना राष्टी उद्यान में । यह आप देखि और पूर्वत्तर भारत के सम और नेपाल की तरह ही कुछ सरक्षित इलागों में यह पाया जाते हैं, कुछ जानदा ही तो इसकी बारे में याद रखा करिएगा क्या याद रखोगे? यही याद रखोगे और क्या रखोगे? काजी रंगा अंगला कुछिन है भारत का सरबादिक नगरी करनवाला राज कौन सा है? नगरी करनवाला राज यह आप देखेंगे महाराष्ट, गुजरात, गुआ, पश्चे मंगाल तो गुआ में हैं, C ओप्सन ठीक रहेगा भारत का पिथम इस्टील, प्रोजेक्ट सहर, इस्थापित किया गया था बिलाई, जमसेथपुर, वो कारो, कोलका था, तो यह जमसेथपुर था भी आउप संखीक रहेगा भारत में पहली बात जनगरना कब हुई थी? इससे कुश्चन साब देखिए, हर साल एक पूंचा जाता है भारत में पहली जनगरना कब हुई थी? 1872 में, लॉड मेउ के समय में और अगर आप से पूंचे देखिए 1872 में पहली जनगरना हुई थी लेकिन अगर पिथम समकाली जनगरना की सुरुवात 1881 से मानी जाती है लॉड रिपपन के समय से नेमिज जनगरना, दस साल में लेकिन पहली बार 72 में करवाई गई थी तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा कई बार क्या रहता है? यही है तो 1872 से के बढ़े देशों के बात हो रही है पिथम, दुटिय, दिटिय, चतुर्ठ तो आप सभी जाते हैं कि चाइना पहले पर है दूसरे पर हमारा नमबर आता है तेसरे पर से एक तराज अमेरिका है चौतरे पर इंड़ोनेसिया है पांच भी पर विराजील है, तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं, टॉप फाइब, तो चाइना की बाद हमारा नमबर आता है, हम लोग किसी मामले में चाइना को पीछे छोड़ रहे हों, या नहीं, लेकिन हम लोग जनसंख्या में बड़ावर एक तरह से कॉंपटी हर्याना में है, केरल में आप लोगों को बता दूँ, यह लिंगरपाद 2011 के साप से 1084 है, और वहीं अगर आप लोग हर्याना जाएं, हर्याना जाईए आप लोग, तो आप देखेंगे 889 है, तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं, हर्याना, अंगला कुश्यन है हमारे स पर आप देखेंगे 1084 महला हैं, 2011 की जनगरणा के साप से, भारत की निमलिखित राज्यों में से किस एक का जनसंख्या घनत सब से कम है, हिमाचल पिदेश, अरणाचल पिदेश, मेगाले, सिक्किम, जनसंख्या घनत सब से कम, तो आप सभी जानते हैं कि यह अरणाचल अरणाचल पिदेश इसमें लगाएंगे, भारत की सरवाधिक बड़े जनजाती गौंड भील, संथार, संथाल थारू, तो यह गौंड देखने को मिलेगी, तो यह भी याद रखेगा, अंगलाचल पिदेश ने भारत की राज्यों की निमलिखित में से कौन सा येगुम अरणाचल पिदेश राजिस्तान, असम गुजरात, असम राजिस्तान, और तो आप सभी जानते हैं कि एक तरफ अरणाचल पिदेश है, दूसरी तरफ जाएंगे तो राजिस्तान में लेगा, एक और आप देखेंगे आपका अरणाचल पिदेश, आपका म्यानमाल से लग सिंधी, खरोष्टी, ब्रह्मी, प्राकित, तो यह ब्रह्मी है, C option बिल्कुल सही है, भारत में STT सीवा कब शुरू हुई थी, भारत में STT सीवा कब शुरू हुई थी, 1950 में, 1904, जंगन में, 1960 में, या 1970 में, यह यह तो आपको मालू होगा, कि नवंबर 1960 में टी गई थी, कान कानफोर से लखनव के बीच शुरू हुई थी, C option बिल्कुल सही है, भारत में खनित तेल के भंडार, मोकेता किस पिकार की चट्टानों में पाए जाते हैं, आउसादी, या आपके कायांदित अगने, किस में, तो यह आउसादी में पाए जाते हैं, यह option बिल्कुल सही है, भारत में खनित तेल का उतपादन सर्थम पैरम किया गया था, डिगबोई, नहर कटिया, अंगलेसर में, इनमें से कोई नहीं, तो याद रखिए डिगबोई में, किस में, डिगबोई में, यह option बिल्कुल सही है, यह option बिल्कुल सही है, भारत की सबसे मतपूर digestion है योरी नियम खान कहा है शोते थे वासी जादू गोड़ा, गोरी विन नौर और इन मैं से कोई नहीं इस सबसे मतपूर जादू गोड़ा या इन मैं से कोई नहीं तो आप सभी को मालूल है कि जादू गोड़ा होगा है और अंगला कुशन है निमले कितमे से भारत का वह राज कौन सा है जहां गंधग उत्पादन में आँगे है असम महराष्ट, पंजाब, तमिलाडू तो इं महराष्ट में आपको देखने को मिलेगा सबसे जानदा गंधग उत्पादन अंगला कुशन है हमारे सामने भारत में अंकल लेसौर किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है कुईला, यॉरीणियम, पेटॉलियम या सभी तो ये पेटॉलियम के लिए जाना जाता है अंगला कुशन है भारत डाइनमाइट लिमिटेड के अंध कहा अच्छते थे हैं हैदराबाद कोलकाता चन्नई चत्तिस गड़ विए आप सभी कमाल होने चाहिए कि हैदराबाद में है ए ओप्शन बिल्को सही है ए ओप्शन बिल्को सही है भारती इसपाद प्राधीकर्ण कि स्थापना कब की गई थी लिमिटेड की यह आप देखेंगे कि आप की गई तो यह आप देखेंगे कि 1900 कब Steel Authority of India भारती इसपाद प्राधीकर्ण की बात हो रही है तो याद रखी 1974 आता है तब भी आप लो इन में से कोई नहीं लगाएंगे आप देखेंगे इसलिए नहीं लगाएंगे कि भारती इसपाद प्राधीकर्ण लेमिटेड की स्थापना यह 19 जनवरी 1925 में की गई थी 19 जनवरी 1925 में इसी आप लोग जरूर याद रखीएगा आप लोग ठीक है चली आँगे चलते हैं लोग भारत में सिमेंट उतपादन में अगनी राज कौन सा है सबसे जान्दा सिमेंट उतपादन राजिस्थान तमिलाडू मद्पेदेश इन में से कोई नहीं तो आप द देखें भारत के किस नगर को इलेक्टोनिक उद्यो के राजधानी के नाम से जानते हैं वेंगलोर, जारकन, कानपूर या चैननई तो आप सभी जानते हैं कि वेंगलोर को जानते हैं किसे वेंगलोर को जानते हैं भारत में पिथम सूती कपड़े का कारखाना कहा भारत का पिथम परमाडू उर्जा उत्पादन के इंद कहा है? नरोरा, काकरापार, तारापुन. तो यह आपको देखने को मिलेगा. भारत का क्या? पिथम परमाडू उर्जा उत्पादन के इंद है? कहां देखने को मिलेगा? यह आपको तारापुर. ठीक है? तो इसके बारे में भी आत्रकी C-Option बिल्कुत सही है. C-Option आपका बिल्कुत सही है. यह भारत में पिथम परमाडू बिद्धो सेंद की स्थापना USA की सायता से 1989 में महराष्ट की तारापुर में की गई थी. भारत म में बिद्धूत आप ओर्टी सबसे पहले कहां हुई थी? मॉंबई, खोलकाता, चन्ने, दार्जलेंग. तो यह आप सभी जानते हैं कि दार्जलेंग में हुई थी. दार्जलेंग में. ठीक है? तो यह भी आप लोग याद रखेगा. चली आगे चलते हैं हम लोग. इसमें आप देखेंगी. भारत का सरवादिक ए राजिस्थान में. ए ओप्सन बिल्कुल सही है. भारत का सबसे बड़ा काजू उत्पादक राज, महराष्ट, गुजरात, केरल. भारत का सरवादिक काजू उत्पादक बताईए. भारत का सबसे बड़ा काजू उत्पादक एक केरल है, कौनसा है, केरल है, C option बिलकुल सही है, भारत का कौनसा राज, भारत का कौनसा राज, अगणी दलहन उत्पादक है, राजिस्थान देखने को मिलेगा इसमें, कौनसा, B option राजिस्थान, अंगला कुश्य ने भारत में रेसम का सबसे बड़ा उत्पादन करने वाला राज, रेसम, तो यह आप सभी जानते हैं, सिक्क्यम, जमुकस्मीर, करनाटक, हिमाचल पिदेश, बताई, करनाटक रेसम है, C option बिलकुल सही है, भारत में सर्वुत्तम चाय कहां प्यादा होती, जोर हट, या आप देखेंगे, नेल गरी, इन में से कोई नहीं, तो यह दार्जी लिंग में होती है, आप सभी जानते हैं, C option बिलकुल सही है, क्या A option बिलकुल सही है, कभी गलती हो जाती है, तो आप लोग सुधार के नीचे लिख दिया करेगा, कौसिच तो यही रहती है कि गलती ना हो, भारत के सबसे बड़ा कहवा उत्पादक राज कौन सही है, करनाटक, महराष्ट, कुजरात, उत्तरपदेश, तो यह आपको करनाटक में देखने को बिलेगा, भारत के सबसे बड़ा कहवा उत्पादक राज करनाटक में, भारत की सबसे बड़ा गन्ना उत्फादक राच तमिलाडू पंजाब मत्पधिश उत्तर प्धिश तुई आपको उत्तर प्धिश देखने को मिलेगा क्या उत्तर प्धिश भारत में प्राक्तिक रवड का सबसी उत्तफादन किस राच्च में होता है असम कीरल गुजराद महरास्ट तो ये कीरल में देखने को मिलेगी कहां कीरल में भारत में ऑपरिशन फिलर्ड कारकरम का प्यारम कभ हुआ बताईए 1970 में 1970 में और आपको बता दूँँ Operation flood शितने डेरी उद्ध्योग से जुड़े किसानों को उनकी एक विकास को स्वेम देशा देने में सहाय तर की थी दोग्द गरेड दोद से समझन दे तो इसमें क्या लगाओके C option अंगला question है भारती किर्सी अनुसंधान और पईशद की अनुसार भारत में कितनी पिकार की मिट्टी है कितनी पिकार की मिट्टी है 4, 5, 6, 8 भारती किर्सी अनुसंधान पईशद की अनुसार भारत में कितने पईशद की मिट्टी है तो सबसे पहले तो आप लोग इसके बारे में याद रखी भारती किर्सी अनुसांधान पॉलिशाथ के बारे में 16 जुलाई 1929 में इसकी इस्थाफना हुई थी ठीक है और आप देखेंगे 8 तरह की हैं कितने 8 तरह की भारत में किर्सी मिट्टी है आठ तरह की ठीक है जलोड ह मिट्टे दाल हो मिट्टी ओगा जलाल मिट्टी ओगई लैल मिट्टी हो गई लैटेडाइफ मिट्टी हो गई स्मझे लुदा गहाटी परियोजना का निर्मान निम्ने में से किस नदी पर किया गया था कावेरी गोदावरी या आप देखेंगे की कहां भारत में पिताँ बहुत देशी है भारत में पिताँ बहुत देशी नदी गहाटी परियोजना एक कावेरी गोदावरी दामोद है या फिर आप देखें कि कोई ना तो ये दामोदर नदी पर, किस पर दामोदर नदी पर अंगला कुश्यन है हमारे समने दामोदर नदी है, ठीक है इसमें C ओप्शन होगा भारत पाग ली हार परियोजना निमलिकित नदीयों में सिक्के सेख पर है कौन सी ये चोटे चोटी बात हैं, लेकिन इनके बारे में याब रखा करिएगा बगली हार परियोजना की बात हो रही है जेलम जेलम सतलज ब्यास चैनाव तो ये आप देखे कि किस पर है चैनाव पर है, बगली हार परियोजना ये भारत की नदी घाटी परियोजना है चैनाव नदी पर है ये ठीक है D option बिल्कुछ सही रहेगा इसमें बारती बन सरवेक्षण बिभाग का मुख्याल है कहा है ये आप देखेंगे कहा है देहरादुन में है नई दिल्ली देहरादुन वौपाल Negpura डेहरादुन में है एक जुलाई 1981 में इसकी इस्थाफना हुई थी ठीक है भारत में ब्यक्षा रूपन उससाओ जिसे बहुनों महुतसाओ के नाम से जानते हैं कि जनमदादा कौन थे तो आप सभी जानते हैं के एम मुंसी थे कौन थे जवाल लाल नेरू बिनुबा भावी के एम मुंसी या मात अप्सन होगा इसमें भारती बन सरवेक्षन विवाग की स्थाफना कब हुई थी आपको बता चुका हूँ 1989 में 1989 में 1981 में तो एक जुन 1981 में ठीक है तो सी ओप्सन आपका विल्कु सही रहेगा इसमें भारत में चंदन की लखडी के लिपे सिद्ध राज्य है नई दिल्ली केरल करनाटक और असम तो एक करनाटक है क्या है करनाटक है सी ओप्सन विल्कु सही है भारत के प्रमुख ब परनसपती, बरसा, जवाना, पतजडवन, कांटेदार या जाड़ियां, तो पतजडवन ही देखने को मिलेंगे. भारत में दुद्वा राष्टी उद्यान कहा है? मद्ध पिदेश, तमिलाडू, उत्तर पिदेश या करनाटक. तो आप सभी जानते हैं कि ये उत्तर पिदेश में देखने को मिलेगा. कहां? उत्तर पिदेश में देखने को मिलेगा. भारत में कहना राष्टी उद्यान कहा है? असम राजिस्तान या आपका उत्तर पिदेश, मद्ध पिदेश. तो आप सभी जानते हैं कि जो आपका कहना तो राष्टी उद्यान ही आपका मद्ध पिदेश में देखने को मलेगा कहां MP में मद्ध पिदेश में ठीक है तो यह भी आप यह 940 वर किलोमीटर में ख़ला हुआ है 1955 में इस थाबिद किया गया था भारत की किस पिदेश की सीमाएं तीन देशों करम सा नेपाल भूटान और चीन से लगती है बताईए भारत की किस पिदेश की सीमाएं तीन देशों करम सा नेपाल भूटान चाइना से लगती है मेगाला अपधानिस्तान से लगी हुए राज्चों की सीमा बात किरें तो पाकिस्तान से आप देखेंगे गुजरात हो गया, राजिस्थान, पंजाब, जबु कसमीर, लध्दाक की लगती है और अफगानिस्तान से की येवल आप देखें लद्दाग की लगती है और चाइना से देखें तो लद्दाग, पुष्टे, आपका हिमाचल पीदेश उत्राखंद आप देखेंगे कि आपका सिक्किम और अरणाचल पीदेश से लगती है नैपाल से आप देखें उत्तराकंड, उत्तरपिदेश, बिहार और पश्चे मंगाल और सिक्किम की लगती है वहीं आप अगर भूटान से देखें तो सिक्किम और पश्चे मंगाल और आप देखें असम और अरणाचलपिदेश से लगती है वही म्यारमार से देखें तो मिजोरम मनीपोर नागालेंड अड़ुनाचल पर दिश की लगती है और बंगलादिश से देखें तो पर्षे मंगाल असम मेघाले और तिप्रा मिजोरम की लगती है तो यह छोटे छोटे questions थे लेकिन पूंच लेता है कई बार भारत का सरवुच परवस्तिकर कंचन जंगा नंदा दिवी गाडविन आश्टिन और नंगा परवस यह आप देखेंगी गाडविन आश्टिन C option विल्कु सही है ठीक है अंगला भारत की कौन सी परवस सेड़ी नविन तम है हिमाले सहाद्धी अरावली सत्पोडा तो हिमाले है आप सभी जानते ही हिमाले नया है अभी अंगला कुश्य ने भारत में निम्लिकित में सी कौन सी परवस सेड़ी केवल एक राज में पहली है अरावली अजनता सत्पोडा इन में से कोई नहीं तो आप सभी जानते ही कि अजनता पहली हुई है अजनता कहां देखने कुम लेगी यह महराष्ट में देखने कुम अरावली परवत का सिखर क्या कहलाता है गुरु सिखर सेर दोदा बेटा तो बताइए इसमें से अरावली परवत सिखर का क्या कहलाता है क्या कहलाता है गुरु सिखर कहलाता है ए ओप्सन बिल्कुल सही है निमलिकित में सबसे फिराची परवस्थैनी कहुंसी है बिंध हिमालय अरावली सत्वड़ा तो यह अरावली है सबसे पुरानी है तुझू दर्दा भारत के किस राज में देखने को मिलेगा तुझू दर्दा यह भारत के किस राज में है भारत को किस राज किस देश से अलग करता है म्यानमार चाइना म्यानमार चाइना नैपाल भूटान तो यह आप सभी को जानते हैं कि कहां ए म्यारमार से अलग करता है ए ओप्सन फिल्कु सही है तो जो दर्रा मणीपूर की दच्छनपूर में म्यारमार की सीमा पर आपको देखने को मिलेगा इस दर्रे से उकर म्यारमार के लिए मार्ग भी जाता है ठीक है? अंगला कुश है नरवदा नदी का अधिकांस भाग भारत के किस राज में बहता है? मदवदेश राजिस्थान गुजराद महाराश्ट तो आप सभी जानते हैं कि नरवदा नदी मदवदेश से ही निकलती है तो मदवदेश में ही जानदा देखने को मिलेगा तो यह भी आप लो याद रखिएगा और खंबात की खाड़ी में जा गिरती है तो इसकी बारे में भी याद रखा करिएगा नरवदा कुंड अमरकंटक से निकलती है निमलिकित में से किस नदी का उधगम इस्तल भारत में नहीं है? चैनाव रभी, सतलज, ब्यास एक कुश्टन कई बार पूझ लेता है निमलिकित में से किस नदी का उधगम इस्तल भारत में नहीं है? तो आप सभी जानते हैं कि सतलज का नहीं है किस का इन में से? चैनाव रभी, सतलज, और ब्यास तो सतलज का नहीं है अब आप कहेंगे कि सतलज निकलती कहां से आकर तो आपको मालूच होना चाहिए कि ये निकलती है कहां से? ये आपकी उत्तरी भारत में बहने वाली सदा नीरा नदी है और इसका पुरानी नाप सतुद्धी है जिसकी लंबाई पंजाब में बहने वाली पांच नदियों में सबसे अधिक है पाकिस्तान में होकर भैती है तो ये भी आप लो इसका उद्गा माल सर्वोगर की निकलत राच्छस ताल से है तो C आप्शन रोगा इसमें भारत की सबसे बढ़ी मीठे पानी की जील पुसका लोक्टर बूलर डल मीठे पानी की जील तो ये आप सभी जानते हैं कि बूलर है बूलर जील है जम्मू कसमीर के बांडी पुरा जीले में देखने को मुले गी है उत्तरपूरी ब्हारत की सबसे बड़ी लोक्टर जील लोक्टर जील किस राज में है मेग हाल है मडीपूर तेपुरा यह आप देखेंगे कि मिजोरम तो आप सभी जानते हैं कि लोगटक जील कहा है यह आपको कहा है देखिए यह आपको देखने को मिलेगी मडीपूर में ठीक है बी ओप्सन पिल्कुछ सही है भारत की पिसिद लेगुन जील कहा है मालसरोवर चिलका पुली कट या डल लेगुन जील की बात हो रही चिलका जील है क्या है चिलका है इसमें भी ओप्सन विल्कुल सही है उडीसा में देखने को मिलेगी ठीक है भारत की किस राज में फुलहर जील इस्तित है उत्राखंड विहार मद्पदेश उत्तरपदेश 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 की बात हो रही है तो यह आपको उत्तरपदेश में देखने को मिलेगी फुलहर जील कहां उत्तरपदेश में देखने को यह आप देखेंगे कहां है दच्छडी नौब, कैली मेर पॉाइंट कैप कैमोरें इंद्रा पॉाइंट इन में से कोई नहीं, तो कैप कैमोरें है, कन्या कुमारी, ठीक है, तो यह आप लोग कैप कैमोरें, यानि किसमें आप लोग क्या लगाऊगे, बी ओप्सन, भारत का इंद्रा पॉइंट है देखिए भारत की मुख भूमी का पूंचा था ये भारत का सबसे दच्छडी बिंदू पूंच रहा है तो इन दोनों में फर्ट जरूर आप लोग याद रखेगा इंद्रा पॉइंट है ठीक है भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा सीमा ने धारन करने का काम करती है रेड कलिप डूरन मैक मोहन रेखा लेकन आप सब जानते हैं कि चाइना इसे नहीं मानता है वो कहता है कि अंग्रेजियों की समय खींची गई थी और इसे इको लेकर आप देख रहे हैं कि बिवाद बना हुआ है कि क्या है और 1914 में खींची गई थी तैय हुई थी है भारत पाकिस्तान के बीच विभाजीत करने वाली रेखा रेड कलिप रेखा डूरन रेखा मैक मोहन रेखा तो आप सभी जानते हैं रेड कलिप रेखा होगी ठीक है भारत की सीमा से का पूर्वी समदरी तट कि किस नाम से जानते हैं ऐसे भारत का पूर्वी समदरी तट किस नाम से जाने जाता है यह आप देखे दीघा तट मालावार तट कॉंकर तट कोरुमंडल तट तो इससे आप लोग जात देख कोरुमंडल तट कोरुमंडल तट डी ओप्शन आपका बिल्गु सही है पूर्व भारत की किस गुलाग में इस्तित है भारत दच्णे पूरवी, उत्तरपूरवी, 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 बी ओप्शन निमलिखे समय से भारत की सुदूर दच्छन भौगली कीक जल्कई काई कोँसी है लक्षीदीप रामीसुर्फ गन्या मारी यह आप देखी या निकोवार्दूइब सुदूर दच्छने भोगलों के गले एकाई यह निकोवार्दूइब आपको देखने को मिलेगा D option बिल्गुँ सही है आपका अंगला question है उत्तर भारत में ओफ हिमाले छित के सहारे पहले समतल मैदान को क्या कहा जाता है भावर, खादर, दून या आप देखें तराई तो इसे आप लोग क्या कहते है या इसे कहते है भावर A option बिल्कुँ सही है भारत की उत्तरी सीमा पर इस्तित परवत कौन सा है मैकाल हिमाले और निलगरी अरावली तो हिमाला है यह क्या है हिमाला है B option बिल्कुँ सही है भारत की किन के निम्न में से किस राज्य में परसों की संख्या इस्तरीयों से कम है बिहार, राजिस्थान, केरल, महराष्ट तो आप सभी को बता चुका हूँ केरल में है भारत की पहली अरण श्टील कंपनी कहा इस्ति थे जमसेतपूर, हीरापूर, मुंबई, गुआती तो यह आप सभी जानते हैं जमसेतपूर में पहली अरण श्टील कंपनी यह जमसेतपूर में तीक है 1870 में लगी थी तो यह भी याद रखेगा बारत का पॉंसर राज सक्तर का कटोरा कहलाता है आंद्विदेश, तमिलाडू, इहमाचल पिदिश, उत्तर पिदिश तो आप सबी जानते हैं कि उत्तर पिदिश को ही कहेंगे गन्ना यहां उत्पादन होता है बारत का एकमातिस्थान जहां तीन पाए जाता है रीवा, हजारीबाद, सूरत और अहमदाबाद, तो यह हजारीबाग है बी ओप्सन बिल्कुल सही है वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से आप लोग जानते हैं गोदाबरी, दामोदर्द, परियार, होगली, तो दामोदर्द वह नदी घाटी जिसे भारत के रूर के नाम से जानते हैं भारत के रूर के नाम से तो यह से आप लोग जानते हैं किसे दामोदर्द नदी को बी ओप्सन सांद घाटी इस्ते थे तमिलाडू में, हिमाचल पेदिस में, केरल में और आप देखेंगे अवणाचल पिदेश में तो ये केरल में देखने को मिलेगा कहां केरल में मदूर ये कहां इस्ते थे ये आपको कहां देखने को मिलेगा तमिलाडू आंद पिदेश एक्के मेगाल है तो ये आंद पिदेश में है तहां यांद्रदेश में नहीं है, तमिलनाडू में है, यह ओप्षन मिल्कुल सही है भारती बनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्याले का है? भारती बनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्याले, कौलकाता लखनो दारजिलिंग, इनमें से कोई नहीं 13 फरवरी 18-90 में इसकी स्थाफना हुई थी तो आप देखेंगे कि भारती अवनस्पतिक सर्वेक्षन का मुख्याल है कोलकाता में आपको देखने को मिलेगा कहां? कोलकाता में तो ये भी याद रखेगा चलिए आंगे चलते हैं राष्टी बिग्यान दिवस का मनाया जाता है 25 मार्च, 28 मार्च, 22 दिसमबर, 5 जून तो 28 फरवरी को ठीक है? और आप सभी को एक और बात बता देता है आप लोग बताईए 5 जून को क्या मनाते है एक उश्यांस कई बार पहुँच लिया है ठीक है? तो ये भी आपका पहुँच लेता है कई बार आपसे क्या पहुँच लेता है? पहुँच लेता है आपसे चली आँगे चलते हैं हम लोग भारत के तटरेखा की लंबाई कितनी है? 1500 किलोमीटर, 61 किलोमीटर 65, 90 किलोमीटर 65, 100 किलोमीटर यह एक सट सो किलूमीटर है ठीक है? तो यह भी आप लो याद रखिएगा भारत में सबसे अधी कहां सौर उर्जा उत्पादन होता है सौर उर्जा उत्पादन राजिस्थान, गुजराद, तमिलाडू, केरल तो यह आप सभी जानती ही कि राजिस्थान में होता है कहां? राजिस्थान में होता है भारत में पवन उर्जा का सबसे जाना उत्पादन किस राज में होता है? पंजाब, तमिलाडू, मद्वदेश, जारकन तो यह तमिलाडू में होता है भारत में पवन उर्जा का विकास कब से प्यारम हुआ था? यह आप देखेंगे कब हुआ था? 1998-1990 सन्द दो 1995 तो यह आपका कब हुआ था प्यारम? 1990 में, ठीक है? अंगला कुश्चन है मारे सामने भारत में पर्माडू उर्जा बी नियामक बोर्ड कब स्थापित हुआ? 15 नमबर 1983, 18 नमबर 1985, 25 नमबर 1988 तो यह 15 नमबर 1983 पर्मार उर्जा नियामक बोर्ड का मुख्या लेका है बैंगलोर, भुवनेस और मुंबई और भुपाल तो यह मुंबई में आपको देखने को मिलेगा भारती सिनेमा के जनक कौन है? देवी का रानी, दादा साब फाल की, लूमियर विदर्स तो आप सभी जानते हैं कि दादा साब फाल के हैं को माना जाता है भारत में डाग वेवस्ता सुरू करने वाला वेटिस गवर्नर जनरल कौन था? तो लौर्ड डलहोजी, लौर्ड किप्स, लौर्ड करजन, लौर्ड बांट वेटन तो लौर्ड डलहोजी को माना जाता है यह option बिल्कुँ सही है भारत में सिक्षा एक है भारत में सिक्षा एक नांगरेक अधिकार राजजदायत, राजमेतिक अधिकार मोलपूत अधिकार तो आप देखते हैं कि मौलिक अधिकार में जोड़ा हुआ है 21 से आप लोग पढ़ते हैं न 86 बास अमिधान संसोधन हुआ था समझ रहें तो इसमें D option रहेगा भारत की तीछे राज़पती कौन थे जिनका कारकाल अंपने कारकाल में ही इनकी डेथ हो गई थी तो डॉक्टर संजीब रेड़ी, डॉक्टर जाकिर हुसेन, डॉक्टर वीवी गरी बारत का राश्टी दहज नियम कब से लागू किया, कर दिया गया भारत का राश्टी दहज नियम कब से लागू गया था? 2000-2001, 2002-2003 तो यहाद देखेंगे 2002 कौन सा दचछिन भारत की गंगा की नाम से जानते हैं इसके बारे में भी confused रहता है कई बार कावेरी तुमभदी गोदावरी देखे नदी को दच्छन भारत की गंगा ठीक है यह आप लोग दोनों याद रखे गोदावरी को याद रखे दच्छन की गंगा कहते हैं दच्छन गंगा और कावेजी जो नदी है ना इसे दच्छन भारत की गंगा कहते हैं तो यह आप लोग दोनों मैं जरूर याद रखेगा दच्छन भारत की गंगा आपकी कौन सी है कावेरी नदी को दच्छन भारत की गंगा कहते हैं और गोदावरी को दच्छन गंगा कहते हैं इसमें भी कन्फ्यूज कई बार रहता है और कई बार पूंच लेता है तो इनके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग क्या रखिएगा याद रखिएगा कावेरी नदी को चली याँगे चलते हैं पितिवस भारत का वेहतम वसु मेला कहा लगता है यह आप देखे सोलापुर में, सौनीपत में, सौनमरग में या सौनपुर में तो यह आपका सौनपुर में डी ओप्सन बिल्कुत सही है भारत का बोश्टन किसे कहा जाता है एहमदाबाद, बरवद्रा, मुंबई, सूरत एहमदाबाद को किसे एहमदाबाद को राष्टी द्वच की लंबाई चोड़ाई का अनपाद बताना है आपको राष्टी द्वच की लंबाई चोड़ाई का अनपाद बताए दो अनपाते दो, तीन अनपाते दो, एक अनपाते दो, तो तीन अनपाते दो होगा, C option बिल्कुल सही इसमें चली अंगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं, अंगला कुशन आपसे पुछ रहा है कि राष्टिय दो, तरंगे की सफेद पट्टी किस बात का संकेत होती है? आप लोग बीच में देखते हैं न तरंगे में, सफेद पट्टी होती है, एक क्या मतलब दरसाती है, क्या संकेत करती तो आप देखेंगे कि'S का मतलब होता है कि सांती और सत्य का एक तरह से एपितीक है, विकास और सत्य, सह साहस और विकास, सांती और सत्य, C option बिल्कों सही रहेगा, जो सपफेद पठ्टी है, एक इसका संकित करती है सांती और सत्य का, अंगले कुशन की तरफ हम लोग पढ़ते हैं राष्टी ये ध्वरच तरंगे का हरा रंग क्या दरसाता है जो आप लोग राष्टी ये ध्वरच तरंगा देखते हैं उसमें सबसे नीचे आप लोग हरा रंग देखते होंगे ये क्या दरसाता है विकास और सत्यका, विकास और वर्ता का, सांती और सत्यका तो याद रखिए विकास और वर्ता का कुदर साती है और आप सभी जानते हैं कि फसल की भी तो हरी ही होती है तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? B option अंगला question है हमारे सामने राष्टी ये दोत तरंगे के चक्ट में कितनी तीलिया होती है सरल questions लेकिन याद रखिए इनसे भी questions कई बार इस तरह के पूच लेता है तो इसमें आप देखेंगे 12, 22, 24 और 25 तो इसमें आप देखेंगे गिनेंगे आप लोग तो आपको 24 ही देखने को मिलेंगे कितनी? 24 अंगले question की तरफ में लोग बढ़ते है अंगला question क्या करा है? भारत की समिधान सभा ने राष्टी द्वज का प्यारूप कप अपनाया? भारत की समिधान सभा ने वराष्टी द्वज का प्यारूप का अपनाया 22 जुलाई 1947 28 जुलाई 1947 27 जुलाई 1947 17 जुलाई 1947 वो आप देखें 22 जुलाई 1948 तो आपको बता दूँ कि 22 जुलाई 1947 को भारत की समिधान सबाने वराष्टी द्वज का प्यारूप अपनाया था ठीक है? तो ये भी आप लोग याद रखेगा 1947 में. चलिए अंगले कुशटीय की तरफ रोग बढ़ते हैं. भारत का राष्टी पक्षी क्या है? भारत का राष्टी पक्षी तोता मोर हंस बुलवॉल. तो आप सभी जानते हैं कि मोर है. क्या है? मोर है. भारत का राष्टी पक्षी मोर है मोर तो आप सभी देखते हैं भी होगे इसे आप लोग पाओ पाओ क्रिस्ता तुस भी कहते हैं ठीक है? अंगला कुश्यन आप लोग चलते हैं भारत का राष्टी पुस्प क्या है? भारत का राष्टी ये पुस्प है कमल, गुलाब, चमेली, गेंदा, तो यह आप देखते हैं कि गुलाब है, क्या है, गुलाब है, चमेली, गेंदा, तो कमल है, क्या है, कमल है, और आप लोगों से एक कुश्चन स्पोचता हूँ, आग लोग बताईएगा कि एक राजनितिक पार्टी का भी चुनाव चिन है कम और निलंबो नुसी पेरा गैटन भी से आप लोग कहते हैं चली अंगला कुश्चन है भारत का राष्टी ये पेड़ क्या है नेम चंदन बरगत असोग भारत का राष्टी ये पेड़ की बात हो रही है बरगत आप सभी जानते हैं दर इंदू धरम में काफी इसे मानते हैं माना जाता है कि भागवान इस पर निवास करते हैं भारत का राष्टी ये गान बंदे मात्रम भारत का राष्टी ये गान क्या है बंदे मात्रम जंगर मन सारे जहां से अच्छा देखिए राष्टी ये गान की बात हो रही है और राष्ट गीत नहीं राष्ट गान भारत क तो आप सभी जानते हैं गंगा है गंगोत्री से निकलती है और आप सभी जानते हैं 25-25 किलो मीटर इसकी लंबाई है तो इसके बारे में भी याद रखेगा अंगला कुशन है हमारे सामने भारत के राष्टी जलिय जीप क्या है मसली कछवा डॉल्फिन मगर मच तो यह आप स सही है तो ऑप्सन कैसा है फिल्कु सही है जानते हैं तो आप सभी जानते हैं कि बाग है क्या है बाग है तो इभी आप लो याद रखेगा इसमें आप लोग B option बड़ा सरल questions रहते हैं लेकिन कई बार इस तरह ये questions भी पूँच लेता है भारत का राष्टी ये गीत भारत का राष्टी ये गीत बंदे मात्रम, जंगरवन हम होंगे काम याप तो आप सभी जानते हैं कि बंदे मात्रम है क्या है? बंदे मात्रम A option बिल्कुल सही है वाकिम चंज चटोपाद्याय द्वारा इससे लिखा गया है तुभी भी याद रखिएगा अंगला question है हमारे सामने क्या बोच रहा है? एक कहर रहा है कि भारत का राष्टी ये फल क्या है? भारत का राष्टी ये फल सेव, आम, अनानास, नारियल तो आप सभी जानते हैं कि आम है बी option आपका बिल्कुल सही है अंगला question है भारत का राष्टी ये खिल क्या है? सतरंज, कबड़ी, फोटवाल, हौकी तो ये आप सभी जानते हैं कि हौकी है क्या है? हौकी है ठीक है? भारत का राष्टी ये खिल हौकी है भारती रेजर बैंक की ओफ़ गवर्णर वनी पिथम महला भारती महला कौन थी? एपी थिपार आए, केजी, उदेसी, मधुकर, जाप्री, या अन पिथम ओफ़ गवर्णर की बात हो रही है तो आप देखें, केजी, उदेसी होंगी इसमें ठीक है? तो यह आप लो RBI के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारी रिजर बैंक है RBI और आपको मालू होगा कि एक अपरेल 1935 में इसकी इस्थाफना होई थी पेथम महला लोकसबाद्ध्ध्ध्ध की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि हमारे पहले उप्धान मंत्री की बात हो या गरह मंत्री की बात हो बल्लब भाई पटेल ही थे 31 सक्टूबर 1875 मेने का जनब हुआ था 15 दिसमबर 1950 मेन की डेथ हो गई थी बहुतीक बिग्जान में नोबल पुरुसकार पाने वाली पिथमभार थी है किसमें नौब बहुतीक बिग्जान में सीबी रमन जेजे थॉंसन केला सत्यार थी मदर टेरे साब बताईए तो आज सभी जानते हैं कि सीबी रमन साब थे कौन चंद शेकर वेंकर रमन ठीक है बहुत इक सास्त के लिए इने नोबल पुरुसकार दिया गया था तो इनके बारे में भी याद रखेगा इनसे कौक्शन कई बार कुछ लेता है नोबल पुरुसकार विजेताओं से और आप सभी जानते ही कि पहले ही अगर नोबल पुरुसकार की बात हो तो गीता अंजली के लिए मिला था नोबल पुरुसकार दिया गया था टेगोर साब को और 1930 में चंदे सेकर बेंकर रमन को दिया गया था ठीक है चलिए अंगला कुशन चिकिस साब में नोबल पुरुसकार पाने वाले पितम भारती है सोब मन्यम चंदे सेकर निल्स रिवर्ग फिर्ण सेंड डॉक्टर हर गोविंद खुराना अमरस हैं तो आपको बतानों 1960 में दिया गया था इन्हें हर गोविंद खुराना को इसमें आपका C उप्शन रहेगा ठीक है अंगला कुशन है माले सामने अर्थ सास्त में नोबल पुरुसकार पाने वाले पितम भारती है कुन थे स면नर ठाको अमर्स सेंच बैंकर्टरामन किस्न र्मन रामखिष्ण तो आमरस सेंच थे कौन अमर्स सेंच थे नके बारे में भी याद रखिएगा है अमर्स सेंच के आअतनों holds prior कinflamm讲 में अर्श। मेंuu क्छिए बीयलकुल सही होगा भारत के पितम सिख के पिधान मंत्री, बताइए इन में से कौन थे, डॉक्टर मनमोहन सींग विस्वनाद पिरताफ सींग या आप देखें चंद सीकर, तो आप सभी जानते कि मनमोहन सींग ही थे इन में से, ठीक है आप देखते हैं कि दो बार पिधान मंत्री बने कॉंग्रेस की तरब से नोवल पुरुषकार परापत पिथम भारती महला इंद्रा गांधी मदर टेरेशा के रन बेदी सरोजी नाइडू तो यह आप सभी जानते हैं कि कौन थी नोवल पुरुषकार पाने वाली पिथम भारती महला मदर टेरेशा आप सभी जानते हैं कि मदर टेरेशा ने भारत की नागरिक्ता ले ली थी और इनका जनम 26 सगस्त 1910 में हुगा था 5 सेप्टमबर 1997 में इनकी डेथ हो गई थी अगले कुश्यन की तरह बढ़ते हैं भारत रतन प्राप्त करने वाली पहली भारती महला स्रीमती पेके गेसिया, स्रीमती इंद्रा गांदी, स्रीमती बचंदरी पाल, सुस्मिता सेन तो आप सभी जानते हैं कि इंद्रा गांदी थी और आपको माल होगा क्या माल होगा हमारे देश की पिधानमंत्री रही है एकमाद पहली महला पिधानमंत्री थी और 19 नवंबर 1970 में इनका प्रयाग राज में जनम हुआ था और 31 अक्टूबर 1984 में नई दिल्ली में इनकी हत्या कर दी गई थी राष्टी आपातकाले नहीं की टाइम लगाय गया था भारत पाकिस्तान की वीज़ जो 1971 का हुआ था इनकी टाइम जिसमें बंगलादी साजाद हुआ था पिधाम महला चिकस्तक पिधाम महला चिकस्तक की बात हो रही है बताए ममता बनर जी प्रेमा मातोर कादम बिनी गंगोली तो यह आपको बता दूं की इन में से कौन थी कादम बिनी गंगोली तो इनका नाम भी जरूर याद रखा करिएगा इनका जनम 18 जुलाई 1861 में हुगा था 3 अक्टूबर 1923 में इनकी डेथ हो कही थी और एक कादम बिनी गंगोली भारत की पहली इसनातक फिजी सीयन महिला थी है ठीक है राष्टी द्वश तरंगे में तीनो छेतिज पट्टिया की सनपात में रहती है तो आप सभी जानते हैं कि एक अनपाते एक अनपाते एक बराबर रहती है तीनो अंगला कुश्चन है हमारे साबने राश्टी द्वाज तरंगे का गहरा की सरिया रंग, क्या दर्साता है? राश्टी द्वाज तरंगे का तागत और साहस सांती और सत्त विकास और वड़ता, तो यह आपको बता दूँ कौन दर्साता है? ये तागत और साहस को और आप देखते हैं उपर सबसे उपर देखेंगे आप लो ये option बिल्कुल सही है इसमें अंगला question है हमारे सामने राष्टी द्वज तरंगे में सबसे उपर कौन सा रंग रहता है सफेद हरा रंग, गहरा केसरिया रंग या सफेद हरा रंग तो आप सभी जानते हैं कि उपर आपका गहरा केसरिया रंग रहता है राष्टी द्वज तरंगे में बीच में कौन सा रंग रहता है यह आप देखें सपेद हरा रंग केसरीय रंग सपेद रंग हरा रंग तो यह सपेद रहता है बीच में ठीक है और राष्टिय तरंगे में नीचे कौन सा रंग रहता है राष्टिय तरंगे में सबसे नीचे कौन सा रंग रहता है तो आप सभी जानते हैं कि हरा रंग रहता ह कौंस था? हरा रंग रहता है चली अंगले कोफशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं भारत का क्या नाम है? यह दूसरा नाम है जब दो भारत की अनेक नाम है इंडिया, हिंदोस्तान भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज भारत में सबसे कम सिक्किम में आप देखते हैं भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज कौन सा है यह सिक्किम आप देखेंगे यहाँ 6,5,10,570 जनसंख्या है और उत्तरपदेश सबसे जानदा है समझ रहे हैं? 19 करूर की लगबन अंगला कुशन है पिथम भारती रंगीन फिलिम एराजा हर्शंद, किसन कनिया, सीता बिभा, सती, सलोचना यह आप देखें क्या है? किसन कनिया भी ओप्सन बिल्कुस सही है इसमे अंगला कुशन है हमारे सामने लाइफ टाइम अचीवमेंट कि ओसकर फुरुसकार बिजेता है सत्ती जीत राय, भानु अथेया और आप देखेंगे रवेन आटेगोर या किरन बेदी तो आप सभी जानते हैं कि सत्ती जीत राय लाइफ टाइम अचीवमेंट ओसकर फुरुसकार बिजेता यह आप देखेंगे सत्य जीत राय चलिए यह अंगला कुश्चन है हमारा भारत के पिथम वाइस राय भारत के पिथम वाइस राय की बात हो रही है बताए लौड सर जौन सौर, लौड केनिंग लौड बिलियम बेंटिक, लौड अरल कौन वालिस तो आप सभी जानते हैं कि देखें भारत के पहले वाइस राय की बात होती है अगर तो यह आपको मालू होना चाहिए कि लौड केनिंग थे कौन? लौड केनिंग थे ठीक है? और लौड केनिंग भारत सरकार दिनीम 1889 की माध्यम से भारत के पहले वाइसराय और गवर्न जनरल भी बने थे तो इसमें आपका B-Option बिलकुल सही रहेगा अंगला कुशन है हमारे समने भारत की केन्द सरकार की पिथम महला मंत्री को थे? भारत की केन्द सरकार की पिथम महला मंत्री तो यह आप देखेंगे स्रीमती सन्नो देवी, B.S. रमा देवी, राजकुमारी, अमरित कौर, प्रिया हिरो मनी, तो आप सभी जानती कि राजकुमारी, अमरित कौर थी, इनका जनम, 2 फरबरी 1887 में, लखनौ में हुआ था, और 6 फरबरी 1964 में, नई दिल लीमेन की, डेथ हो गई थी, इंडियन कॉंग्रेस थे जोड़ी हुई थी, ठीक है, तो इसमें B.O. आपका सही था, भारत की पिथा महला मुख मंत्री, इंद्रा गांदी, अमरता, पीतम, सरोजी नाइडू, सरीमती, सुचेता, सुचेता किपलानी, तो यह आप सभी कुमाल होगा, सरीमती, सुचेता किपलानी थी, उत्तर विदेश की मुख मंत्री बनी थी है, ठीक है, दो यह आप लोग याद रखिएगा, और सुचेता किपलानी, भारत की पिथा महला, यह क्या थी, मुख मंत्री थी, इनके बारे में जरूर याद रखिएगा, 25 जून 1908 में इनका जनम हुआ था, एक दिसंबर 1964 में इनकी डेथ हो गई थी, और उत्तर विदेश के करम में देखें, तो आप देखें, चौतरी मुख मंत्री थी, लेकिन महलाओं में पिथा महला मुख मंत्री थी, और सभी राज्यों में देखें, तो सबसे पहली उत्तर विदेश की यही महला मुख मंत्री थी, और 2 अक्टूबर 1963 से 13 मार्च 1963 सरशट तक ने मुख मंत्री बनाये गया था, तो D option बिल्कुँ सही है, भारत की पिता महला राष्टपती, महला राष्टपती की बात हो रही है, तो आप सभी जानते हैं कि स्रीमती पितिवा पाटिल, स्रीमती सुचेता के पलानी, इंद्रा गांदी, तो स्रीमती पितिवा पाटिल थे, और आप सभी जानते हैं अभी तक एक ही महला बनी है, अभी तक की बात कर रहे हैं राष्टपती, जो पितिवा सिंग, देवी सिंग, पाटल को इन्हें जगे में ली थी तो ये भी और 2007 से 2012 तक ये रही तो ये भी आप लोग याद रखिएगा चलिए अंगला भूशेन है हमारे सामने भारत के लोकसभा के पिताम अद्यक्ष जीवी मावलंकर, डॉक्टर राजिन पे साथ बिर्मोईष चदंद बनर ही, तो जीवी मावलंकर थे भारत के पिताम लोकसभा अद्यक्ष, जीवी मावलंकर तो इनके बारे में भी याद रखिएगा गनेश वासुदेव मावलंकर, इनका नाम था पूरा 27 नवंबर 1888 में इनका जनम हुआ था 27 परवरी 1956 में इनकी डेथ हो गई थी अंगला कुशन है सत्रंज सत्रंज की पिथम विस्ट चैंपियन भारती है बिलादी मीर, कैम निक, मीर सुल्तान खान, विस्वनात आनंद और देविंद वरुगा, तो आप सभी जान दे कि विस्वनात आनंद एक कुशन से भी कई बार कई परिच्चाओं में पूँच लिया है अंगला है भारत की पिथम कागज रहे समाचारपत हरी भूमी दा निउस टूडे या आप देखिए रफ्तार यान तो दा निउस टूडे था है क्या दा निउस टूडे भी ओप्सन बिल्को सही है दोहरा सतक बनाने वाली पिथम भारती महला किरिकेटर मैताली राज, अंजुम चोपडा, अमिता सर्मापूनम यादाओ, तो मैताली राज आपकी करिकेटर के लाड़ी है, अच्छी के लाड़ी है अंगला कुशन है हमारे सामने भारत का पिथम कागज रहे समाचार रफद दा निउस टूडे कप सुरू हुआ था एटेईस जन्वरी 2003 को, तेरे जन्वरी 2001 को, तीन जन्वरी 2001 को नो जन्वरी 2002 को, तीन जन्वरी 2001 को तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग अंतरश्टी न्याले में नियुक्त पितम भारती है नियादिस, डॉक्टर नागेंद सींग, जीवी मावलंकर, जगदीस चंद बसू, आरके नरेन तो आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर नागेंद सींग अगर हम नागेंद के बारे में, डॉक्टर नागेंद के बारे में बात करें तो 18 मार्च 1914 में इनका जन्व हुआ था, इनकी टेथ 11 दिसंबर 1988 में हो गई थी अंतराष्टी नियाले की बात करें तो आप सभी जानते हैं, International Court of Justice की बात हो रही है इसकी स्थावना, जून कहां? जून 1945 में हुई थी, 26 जून 1945 में यह भी आप लोग याद रखा करिएगा क्या याद रखा करिएगा? याद रखा करिएगा, इसके बारे में भी, ठीक है? यूकि इनसे भी questions पूँच लेता है कई बार आपका क्या कर लेता है? पूँच लेता है कई बार questions चली अंगला question है हमारे सामने भारत की पितम महला IPS कौन थी? सरोजी नाइडू, किरनबेदी, बिमला, देभी, मदर, टेरेशा तो आप सभी जानती है कि किरनबेदी थी कौन? किरनबेदी आपका क्या रहेगा इसमें? आपका B option बिल्कुल सही रहेगा 9.1949 में इनका जनम हुआ था हमरे सामने किरनबेदी का ठीक है? चलिए एंगला question है भारत की पहली महला राजपाल कौन थी? पहली महला राजपाल की बात हो रही है किसी भी राज में आप देखिए लेकिन वो पहली सबसे पहली महला राजपाल होने चाहिए तो आप सभी जानते हैं कि सरोजनी नाइडू और इनके पारे में बात करें तो आप सभी 13 फरवरी 1889 में इनका जनम हुआ था और आप देखेंगे कि इनकी मित्यू 2 मार्ज 1949 में हो गए थी उत्तर पर इसकी महला राजपाल थी लेकिन सभी राज़ों में आप देखें तो सबसे पहले इनकी राजपाल का पद मिला था तो इसमें आप लोग याद रखेंगे सरोजनी नाइडू सरवोच नियाले में पित्थम महला नियादिस कौन थी सर्वुच नियाले में पेथम महला नियादिश की बात हो रही है उमा भारती सुसमेदा सेन एहम फातिमा बेवी और एक है आपका नाम करनम मल्ले सुरी तो आप सभी जानते हैं कि नियाय मूर्थी फातिमा बेवी इनका जनम 30 अपरेल 1927 में हुए था सर्वुच नियाले की पूर्व नियादिश थी और 1989 में स्पत पर नियुक्त होने वाली पहली भारती महला थी है और 3 अक्टूबर 1993 कोई ने राष्टी मानोदिकार आयू की सदस्य बनाया गया था इनका पूरा नाम मीरा साहिब भात्मा बेवी था तो ये भी याद रखेगा स्थी ओप्शन आपका विल्कुल सही है सुतंद भारत की पिथम गवर्ना जनरल सुतंद भारत की बात हो रही है सुतंद भारत की पिथम गवर्ना जनरल कौन थे जब आजाद हो गए उसके बाद तो इसमें आप सभी जानते लौड केनिंग, लौड माउंट वेटन लौड डपरिन या लौड लिटन तो आप सभी जानते को मालो होने ची लौड माउंट वेटन ठीक है 1947 की बात हो रही है 15 गस्त 1947 को में आजादी मिल गई थी न भारत का पिधाम पिधान मंत्री कौन बना था भारत का पिधाम पिधान मंत्री पंडिस जवाहलाल लालू लाल बहादु सास्तिरी इंद्रा गांदी मुरारजी देशाई तो आप सभी जानती है कि पंडित जवाहलाल नहरू और एक लंबी समय तक आप देखते हैं कि ये पिधान मंत्री के पतपर है इनका जनम 14 नमबर 1889 में प्रयाग राजी में हुआ था 27 मईं 1964 में नई दिल्ली में इनकी डेथ हो गई थी इंद्रा गांदी इनी की बेटी हैं इनी की बेटी थी समझ रहे हैं आपको जो आगे चलकर पिधान मंत्री बनी थी अंगला कुशन है जवालाल नहरू भारत की पिधान मंत्री कब बने थी तो आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को अंद्रिम सरकार भी बनी थी लेकिन यह भी आपको मालू होना चाहिए तो 15 अगस्त 1947 को ठीक है आजाद भी हुगा था भारत की का पिधम राष्टपती आपको बताना है भारत का पिधम राष्टपती यह भारत का पिधम राष्टपती कौन था डॉक्टर अब्धुल कलाम अजाद डॉक्टर राजिंद पिसाथ, डॉक्टर सरफली राधा क्रिशन या पसपद दनप्पा जटी तो आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर राजिंद पिसाथ लकातार दो बार आपने देखा होगा राष्टपती बने थे इनका जनम 3 दिसंबर 1884 में हुगा था और आप आप देखेंगे 28 फरवरी 1963 में इनकी डेथ हो गई थी टेक है तो ये भी आप लो याद रखिएगा अंगला है कुश्चन हमारे सामने कि भारत की पिथम महला पिधानमंत्री कौन थी भारत की पिथम महला पिधानमंत्री की बात हो रही है तो आप लोगे याद रखिएगे पिथम भारत की पिथम महला पिधान मंतरी, पी दिभापाटिल, एम फातिमा बेवी, इंदरा गांती थे, क्या, इंदरा गांती, और 1966 में पहली बार पिधान मंतरी बनी थे, तो ये भी याद रखेगा, भारत के पिथम राष्टपती, बता चुका हूँ, डॉक्टर राजिन पिसार नोबल प्रोसकार पाने वाले पिथम भारतिये कौन थे हरगोबिंद खुराना मदर टेरेसा और अमरस्यान रवेणनाट टेगोर 1913 में ठीक यह भी आप दो याद रखेगा कौन थे रवेणनाट टेगोर तो इनके वही याद रखेगा पिथम नोबल प्रोसकार विज साथ माई 1861 में हुआ था कोलकाता में 7 अगस्त 1941 में इनकी डेथ हो गई थी चलिए एंगला कुष्यन है हमारे सामने क्या है कि देख रहे कितने जल्दी बढ़ जाता है आंगे यह आपके रवेणनाट टेग और हो गए थी डी ओप्शन है इसमें भारती राष्टी कॉंग्रिस के पितम अध्यक्ष और इसमें ब्योमेश चंद बनर की प्रोसाय मेता बाल गंगा धरतिला तो ब्योमेश चंद बनर जी और आप सभी जानते है कि जो भारती राष्टी तो इसकी स्थापना 1850 में हुई थी समय रहे हैं आप लो 28 दिसंबर को तो यह भी आप लो याद रखेएगा अंगला कुशन है हमारे सामने पिथम भारतिय अंत्रिक्ष यात्री के बारे में आपको बताना है तो आप देखेंगे कि दो अप्रेल 1884 का जब बायु सेना की पाइलिट बिग कमांडर राके सर्मा ने अंत्रिक्ष दुनिया में पहला कदम रखा था सर्मा भारत के पहले अंत्रिक्ष यात्री बने थे राके सर्मा ये ओप्सन बिल्कु सही है दच्षित धरुप पर पहुचने वाले पिथम भारतिय महला ताराचेरियन और विमला देवी रीना कौसल धरम सक्तु लॉक्टर अमृता पतेल तो ये आप देखेंगे रीना कौन थी दच्षित धरुप पर पहुचने वाली पिथ पिथम भारतिय महला बताईए इनके रीना कौसल धरम सक्तु थी ठीक है तो ये भी याद रखेगा सी ओप्सन बिल्कु सही है भारतिय राष्ट में निर्मित भारत में निर्मित पिथम भारतिय फिलिम मौनी सिनेमा कौन थी राजा हरिश्चंद किसन कनईया एक और थी अठाइरे सो माकरी उन्नी सो तीरे में भारत में पिथम भारतिय फिलिम मौनी सिनेमा राजा हरिश्चंद कब निर्मित भी थी कब बनी थी अब देख रहेंगी बड़े जल्दी पहुंच जा रहा है अब अंतिम समय चल रहा है तो ये भी सोच रहेंगी बड़े जल्द खतम हो ये आप देखेंगे 1913 में अंगला कुश्चन है भारत का अंगरेजी नाम इंडिया की उत्पत्ती किस सब्दे से हुई भरत चकवर्ती या आप देखें हिंदुस्तान या सिंदु सब्दे से तो सिंदु सब्दे से ठीक है सी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा भारत नाम की उत्पत्ती का संबंध किस राजा किरफ राचीन ताल की किस पिताबी राजा से से है महराणा पिताब चंदगुप्त महर और भरत चकवर्ती असो का महर तो आप सभी जानते हैं कि भरत चकवर्ती या आप सभी जानते हैं कि पित्थम जो तेट थिकर थे अंगला question है हमारे सामने यह भारत का सबसे लंबी नदी कौन सी थी भारत की सबसे लंबी नभी जी पूँच रहा है तो देखे भारत में बहने वाली याद रखिएगा यह आप देखेंगे गंडा को सी ब्रंपुत और यह फिर आप देखें कौन सी ब्रंपुत गंगा कौन सी यह अनमसी आप सभी जानते हैं कि गंगा है क्या है गंगा है और आप देखेंगे उत्तरा खंडो तरप देश बिहार पष्चे मंगाल में बहती है और बंगला देश में समाप्त हो जाती है तो यह आप लोग जरूर याद 25-25 किलोमीटर यह मनो गं बारी नदीग की बात हो रही है तो आप सभी जानते हैं कि ब्रह्मपुत है कांसे ब्रह्मपुत है और आप देखते हैं कहां से निकलती है आप देखिए इसकी कुल लंबाई 2800 किलोमीटर है कि ने 2838 किलोमीटर यह अप देखेंगा कि भाग राद घलिशियर से निकलती है और भारत तिब्बत भारत पंगलादिश से उकर बैती है और तिब्बत की पुरंगी जिले में इस्थिद्मान सरोबर जील के निकट से होता है इसका उद्गम ठीक है ब्रहमपुत भारत की सबसे उची मीनार चार मीनार कुतम मीनार जुलता मीनार सहीद मीनार तो आप सभी जानते हैं कि कौन सी है चार मीनार कौन सी है कुतम मीनार कुतम बुद्धी ने बनवाई थी आप सभी जानते होंगे इसके बारे में इस दिल्ली में आपको देखने को मिलेगी ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखें, यूनेसको द्वारविस से धरवर के रूम में सुईके थे तो इसमें कुतों मीनार अंगला कुशन है भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बांध पूँच रहा है आपसे बताईए भाकड़ा बांध एंद्रा सागरगांः बांध हीरा कुंण बांध नार्जुन सागरवांध तो ये आप देखेंगे हीरा कुंण बांध है उडिशा में महा नदी पर बनाए गया दुनिया के सबसे लंबे बांधों में से एक है ठीक है? तो इसमें याद रखेगा आप लो महानदी पर है भारत की सबसे उची मूर्ती हर्मिंदर साहिब भारत की सबसे उची मूर्ती यह आप देखेंगे हर्मिंदर साहिब या हमपी Statue of Unity गौमते सोर तो Statue of Unity है ठीक है? यह आप लोग जरूर याद रखेगा पितम उपधान मंत्री उपधम ग्रह मंत्री बलब भाई पटेल की है एक तरसे बनाईगी है ठीक है? तो यह भी आप लोग याद रखेगे एक सो ब्यासी फेट उची है यह तो इसे भी आप लोग याद रखेगा यह आपको नर्वदा जिला गुजरात में देखने को मिलेगी भारत में पितम महला विस्विध्याला का विस्थापित हुआ था? भारत में पितम महला विस्विध्याला 1907, 1915, 1916, 1925 तो आप 5 जुलाई 1916 में और तो यह आप लोग SNDT महला विस्विध्याला था जिसका नाम स्रीमती नाथी बाई दामुदर ठाकिर से इसका पूरा नाम था महला भारत में महलाओं के लिए बनाया गया सबसे पहला विस्विध्याला था 1916 में पितम महला विस्विध्याला तो S N D T महला विस्विध्याले था भारत कर अपिता महला विस्विध्याले कहां एक कहां खुला था बताईए ये भी आप लोग ये आप देखने को मिलेगा मुंबई में ठीक है दच्छे ACI खेलों में स्वड़ पदक जीतने वाले पहली भारती महला कौन थी बताईए ये थी आप देखेंगी कमल जीत संदू ठीक है माउंट एवरेष्ट माउंट एवरेष्ट देखा है माउंट एवरेष्ट पर चड़ने वाली पहली भारती महला माउंट एवरेष्ट पर चड़ने वाली पहली भारती महला कलफुना चावला रजिया सुल्तान बचंद्री पाल सुचेता के पलाने तो ए थी कौन बचंद्री पाल माउंट एवरेश्ट पर चड़ने वाली पहली भारती महला थी 1984 में उन्होंने माउंट एवरेश्ट पताई किया था देगे तो C option रहेगा इसमें कह रहेगा C option बिल्कुल सही रहेगा इसमें चलिए अंगले question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं भारती अर्द्वेश्टा की उधारी करण का अगदूत किसे कहा जाता है भारती अर्द्वेश्टा की उधारी करण का अगदूत थो आप सभी जानते ही कि Dr. Manmohan Singh को कहा जाता है किने दॉक्टर Manmohan Singh को कि नमने में से कौन सा मानो विकाससूचकां के मैं स अमिल नहीं है मानो विकाससूचकां की बात हो रही है थो इसमें आपका क्या सामिल नहीं है भास्तवी पिति ब्यक्ति आये सामाजिक आसमंता पूर्ण साक्षर्था जीवन पित्यासा तो इसमें आप देखेंगी इसमें आपका सामाजिक आसमंता नहीं है बागी सब सामिल है और आपको बता दूँ कि जो Human Development Index होता न बिभिन ने देशों के सामाजिक आर्थी विकास की स्तरकुमापने के लिए सयुक्तराष्ट द्वारा विक्सित और संकले तांकरा इसमें सामिल की जाते हैं सयुक्तराष्ट संके बारे में जान लीजे इससे भी कुश्टन्स पूँच लेता है 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्ताफना हुई थी निवारिक में इसका हेड़कॉर्टर देखने को मिलेगा UN का तो यह भी आप लो याद रखेगा अंगला कुश्यन है कौन सा सूचकांग भारत में गरीवी की तेविता की माप के लिए सबसे उपयोगत है बहु आयामी आवामी गरीवी लिंग आसमानता मारो विकास सूचकांग या मारो गरीवी सूचकांग तो इसमें याद रखे बहु आयामी गरीवी सूचकांग नीती आयव ने देश का पहला या बहु आयामी सूचकांग जारी करती है कौन देश याद रखी कौन नीती आयू करता है अब आप कहेंगे नीती आयू के बारे में बता दीजे यह उजना आयू को पिती स्थाबित करके आया हुआ नीती आयू एक जन्मरी 2015 को तो इसके बारे में भी याद रखेगा अंगला कुछन है डवलमेंट वर्ल डवलमेंट कौन पिकासित करता है वर्ल डवलमेंट रिपोर्ट कौन पिकासित करता है तो इसके बारे में भी याद रखा करिएगा बिस बैंक आप देखेंगे कि ये विस बैंक द्वारा वर्ल डेटा डवलमेंट रेपोर्ट डेटा फोर वेटर लाइफ्स का विकासन किया जाता है तो यसी आप लोग जरूर याद रखा करिएगा विस बैंक करता है इसी ठीक है और आप कहेंगे वर्ल्ड बैंक के बारे में बता दीजे तो विस बैंक के बारे में याद रखेगा कब इसकी स्थापना हुई थी वर्ल्ड बैंक की तो आप सब जानते हैं जुलाई 1944 में वस्ञंटन डीसी में इसका मुख्याल है आपको देखने को मिलेगा वस्ञंटन डीसी में इसे जारी करती है आपको बता दूँ कि वर्ल्ड बैंक का ही एक तरह से यह इससा है ठीक है सी लगा देना इसमें अगर बस बिस बैंक का रहा है तो बिस बैंक आप लोग लगा सकते हैं और आई वी आरड है तो उसे भी लगा सकते हैं मानो विका सूचकां किस अर्थ सास्त्री की देन है केंज महबूब उल्हक एडम इसमेत अमरे सैन तो आपको बता दूँ महबूब उल्हक यह आप कहां के थे पाकिस्तान के थे तो यह भी याद रखेगा मानो विका सूचकां का आधार क्या है यह आप देखेंगे मानो विका सूचकां का आधार पूछ रहा है आपसे स्वास्त सिक्षा रोजगार जीवन इस्तर स्वास्त सिक्षा रोजगार जीवन इस्तर स्वास्त सिक्षा जीवन इस्तर तो आप देखेंगे कि आपका मानो विकास को जीवन पित्यासा सूचकांग दीग और स्वास्त जीवन सिक्षा सूचकांग ग्यान आर सूचकांग की यादार पर मापा जाता है तो इसमें आप देखेंगे क्या रहेगा आपका स्वास्त सिक्षा जी बनिस्ता डी ओप्शन गिल्कुल ठीक रहेगा तो यह भी आप लो याद रखेगा अंगला राज जिस्तरी मानो विकास रिपोर्ट जारी करना वाला पितम राज राजस्थान मददेश, उत्तर पडेश यह आपका देखें कौन है केरल तो आप सभी जानते हैं कि MP है मददेश ठीक है यह भी आप लो याद रखेगा संटर्च बिकास कारिक्रम की मानश विकास रिकरम की तरच पर भारत की पहली मानश रिकरम कंप जारी की गए थी 2001 में, अपरेल 2000 में, अपरेल 2003, अपरेल 2002 में, तो अपरेल 2002 में तो UNDP के बारे में बात कर लेते हैं, संटर्च विकास कारिक्रम इसे आप लोग United Nation Development Program कहते हैं 22 November 1965 में इसकी स्थापना हुई थी निवारिक में इसका Headquarter देखने को मिलेगा अंगला है Question बंद अर्दववस्था से आप क्या जानते हैं तो इसमें आयाद निर्याद बंद होता है आयाद बंद होता है, नियनतित फूंजी निर्याद बंद, तो आयाद निर्याद दोनों बंद होते हैं इसमें, ठीक है यह Option बिलकुल सही है मानोव सुचकांग किसने बनाया मानोव सुचकांग किसने बनाया मताइ यह EUANDP नहीं तो इसमें आप लोग याद रखेगा यह option बिल्कुल सही है भारती यह दोस्ता का कौन सा च्छेत सकल राश्टी उत्पाद में सबसे एक योगदान देता है सार्विनेक च्छेत, तितियक च्छेत, दुतियक च्छेत या फर आप देखेंगे प्राद में एक च्छेत तो आप सबी जानते ही कि इसमें आपका तितियक च्छेत सर्विस सेक्टर भी option बिल्कुल सही है क्या है? बी option बिल्कुल सही है अंगला question की तरब बढ़ते हैं? भारत में अधिकतर बेरोजगारी किस तरह गी है? भारत में अधिकतर बेरोजगारी की बात हो रही है एक चक्रिय घर्षनात्मक, सरचनात्मक और तक्निकी तो आप सभी जानते ही कि सरचनात्मक है किस तरह की सरचनात्मक? यह आप लोग जरूर याद रखेगा इससे questions पूँच लेता है क्या पूँच लेता है? पूँच लेता है कई बात questions यह आप देखें जब किसी राष्ट में बहुत तक बित्ती है और मानवीय सरचना कमजोर होने के कारण रोजगार का आभाव हो जाए तो उस बेरोजगारी को सरचनात्मक बेरोजगारी कहते है बहुत एक सरचना परीवान बिजली उत्पादा ना दी तो इसमें C आप्शन बिल्कु सही है भारत में बेरोजगारी कि आँक्रे एकत्तित प्रकासित कौन करता है तो यह आप देखेंगे उनो बित्तायो नितियायो एन एस ओ तो इसके बारे में याद रखी NSO कौन NSO ठीक है यह आप लोग जरूर याद रखेगा इनसे भी कुश्चन्स पूँच लेता है कई बार NSO National Sample Survey Office ठीक है चलिए तो इसमें DA उप्सन लगा दीना भारत में बेरोजगारी किस किस्म की पाई जाती है चक्रिय बेरोजगारी, ग्रामीड अलफ बेरोजगार सरचनात्मक बेरोजगारी इन में से सभी तो आप सभी देखते हैं कि सभी तरह की पाई जाती है ठीक है चक्रिय बेरोजगारी किया है इसके बारे में जियान लीजे जैसे बेरोजगारी जो मांग के चक्य के कारण उत्पन होती है कुछ चक्री बेरोजगारी कहते हैं आप लो एक साधारन सब्दों में ग्रामीड अल्फ रोजगार आप देखेंगे कि ग्रामीड चेतरों में एक अन्र फिकार की बेरोजगारी भी पाई जाती है जिसे आप लोग अल्फ रोजगार कहते हैं, और इसके अंतरकत उन सरम्योंकों को सामिल किया जाता है, जिनने अपनी चमता, योगता के अनुसार काम नहीं मिलता है, और था चमता से कम काम मिलता है. अंगला कुश्यान एक किरसी मिलता किस पेकार की बिरोजगारी पाई जाती है, पिधानता देखी जाती है, खुली बिरोजगारी, सरशनात्मक बिरोजगारी, आदरस बिरोजगारी, आदरस बिरोजगारी आपने देखा होगा, किसी कार को करने के लिए जितने सरमिकों की के हुए होते हैं जैसे आप देखी खेती में आपके पाश जितनी खेती है उसमें आपने देखा होगा कि क्या रहता है कि दो लोगों के लिए काम है लेकिन आपने देखा होगा फूरा परिवाल लगा रहता है उसमें तो उसी आद्रस बेरोजगारी कहते थे अंगला कुछ्छान एक किसी में बेरोजगारी का स्वरूप देखने को मिलता है तो यह आप देखेंगे किस तरह का गाशनात्मक बेरोजगारी मौसमी बेरोजगारी, सरशनात्मग बेरोजगारी तो इसमें सभी तरह का देखने को मिलेगा तो इसमें D option लगाएंगे गाशनात्मग बेरोजगारी की बात करें तो सरम की आगती सीलता, कच्चे माल की अचाना की आस्थाई रोप से दिखाई देने वाली कमी मसीनों के गड़वड़ी से काम बंद होना कारी की मौसमी प्रक्तिती रोजगार की अउसर की अन्यविग्यता से उत्पन होती है मौसमी बेरोजगारी, मौसम में आप देखते हैं एक मौसम में आती है और फिर चली जाती है और मौसमी वी रोजगारी हुए श्तिती जिसमीं साल के कुछ बिसेश्ट भाईनो में वी रोजगारी का इस्तर बढ़ने की उम्मीद होती है और केसी में क्या रहता है आपने देखा होगा जब खेती किसानी कटती है उस समय लोजगार मिल जाता है बाकी टाइम आप देखते हैं बेरोजगारी देखने को मिलती है तो यह भी आप लो या रखा करिएगा क्या रखा करिएगा या तो इससे questions भी पूछ लेता है कई वार आप से और देखे ऐसी सरचनात्मक बेरोजगारी किसे कहते हैं ऐसी बेरोजगारी जो उद्धिमयों में हो रही परिवरतन के चलते पैदा होती है उस बेरोजगारी को आप लो क्या कहते हैं सरचनात्मक बेरोजगारी उधारन के तोर पर यदि किसी उद्धिमयों में लिखा जोखा बनाने के लिए दस बेक्ति कार करें तो वहाँ पर कंप्यूटर इस्थापित कर दिया जाए तो कंप्यूटर उन बेक्तियों के स्थान ले लेते हैं तो इसी को आप का मारे सामने राष्टी ये ग्रामीद विकास सन्स्थान कहा है ये हैधराबाद पठना नईदिल्ली सिमला तो आप सभी जानते हैं कि आपका ये देखने को मिलेगा ये कहा है को है ये कहा है ये ओप्षन विल्कुल सही है निती आयो किसके सर्वेक्चन की आधार पर निर्धन्ता रेखा के नीचे लोगों का आकलन करता है यह आप देखिए केंद्री सांके की संगत्तन, विश्व बैंक, राष्टी नमूना सर्वेक्चन और भारतिर रिजर बैंक तो आप देखें ये राष्टी नमूना, सर्विक संगठन, इसमें आपका C option रहेगा, क्या रहेगा, C option, अंगला question है हमारे सामने, राष्टी इस्तरप और गरीवी का अनुमाल लगाने के लिए नीती आयो किसके सूत का प्रियूग करता है, तो आप देखेंगे PK वर्धन, BS मिनहास, डाडेकर एवंबरत, और आप देखेंगे DT लकडवाला, तो DT लकडवाला, D option आपका बिलको सही रहेगा, इसमें, ठीक है, अंगले question की तरफ बढ़ते हैं, भारत का पिताम राष्टी उद्यान कौन सा है, तो इस पर कई बार आप देखेंगे की बात कर चुके हैं, जिम कारवेट राष्टी उद्यान, नंदा देवी राष्टी उद्यान, और आप देखेंगे की राजा जी राष्टी उद्यान, पैंच राष्टी उद्यान, तो जिम कारवेट राष्टी उद्यान है, उत्राखंड में आपको देखने क तो मिलेगा ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा यह उपसा है अंगला कुशन है हमारे सामने भारत में सरपितम सांकितिक हिदायत उल्ला और आप देखें फरोग फकरोद्दीन अली अहमद जाकर हुसेन तो जाकर हुसेन थे भारत में चालू की गई पहली ट्रेंड का नाम क्या था फैरी क्वीन ठीक है तो यह भी याद रखेगा केंद्री गन्ना अनुसंधान संस्थान कटक असम क्वेंबटूर यह भी आप लोग याद रखें भारत का पहला पार्थियन सासक इस पर भी बात कर चुके हैं माउस था ठीक है फिलाजमा सोध अनुसंधान संस्थान यह आप देखेंगे कहां नई दिल्ली गांधी नगर देहरादून या गांधी नगर में ठीक है राची तो चलिए यह भ अर्थ दोस्ता है आप सभी जानते है आर्थ विकास की दिरिष्टे से भारत किन गिंती में होता है विकसेत नहीं विकसेत देशों की गिंती में होते हैं हम लोग ना अर्थ विकसेत हैं ना विकसेत हैं बीच के विकसेत हैं तो इस तरह से आपके जो भी भारत की सामन ग्या से इंडिया जीके से questions थे उन पर हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं आप लोग पढ़ते रही हैं enjoy करते रही है और कोई सवाल हो आपका सुझा हो तो अपस पर भी आप लोग बात करिएगा अंगली के लास में हम लोग वर्ड जीके विस्तो का सामान ग्यान देखेंगे उ और उनकी विस्तार से answer देखेंगे